हाँ जी, गुड आफ्टरनून वंस अगेन। क्या हाल चाल है भाई? बढ़िया, कैसे चल रही है पढ़ाई? तो स्टार्ट ही हुई है। चलिए, हाँ जी हाँ जी, क्या चलो अभी तो लीनियंट ही चल रहे होगे, पर फाउंडेशन में मैक्सिमम कितनी देर पढ़ते थे? पढ़ते ही नहीं थे, वैसे इंटर में आ गए। चलो सर ऐसे ही फाइनल में पहुंच जाएंगे, वैसे ही सीए बन जाएंगे। अच्छा, at, at a stretch maximum कितना पढ़े हुए फाउंडेशन में एक दिन में? मतलब क्लासेस अगर हम कहें, कोचिंग क्लास पांच घंटे, फाइव आवर्स, सिक्स आवर्स, इससे भी ज्यादा? अच्छा, सिक्स आवर्स मैक्सिमम था। चलो यहाँ तुम्हारा नाइन आवर्स तो कोचिंग्स का वैसे ही है। चलो बढ़िया, अच्छा है, इंटर में आगे तो मैं आधा डल जाएगी। नाइस। चलिए guys, this is CA Harsh Gupta, I am responsible for your paper two corporate and other laws. And, uh, क्योंकि आज पहला पहला दिन है तो बहुत ज्यादा पढ़ाई तो हम लोग नहीं करेंगे। uh, सुबह से बहुत ज्यादा आप लोग वैसे ही पढ़ चुके होंगे, ठीक, तो बहुत ज्यादा नहीं पढ़ेंगे। बहुत, uh, आज की क्लास बड़ी सिंपल सी क्लास रहने वाली है। एंड क्लास की स्टार्टिंग में मैं बता देता हूँ कि हमारी जो पहली पहली क्लास होती है उसमें बहुत कम काम करते हैं, सिर्फ दो ही टारगेट्स होते हैं। कौन से दो टारगेट्स होते हैं? एक तो बच्चों आज की क्लास का पहला टारगेट हमारा क्या रहने वाला है, थोड़ा सा हम जान लेंगे अपने पेपर के बारे में। तुम्हारे पेपर का पूरा नाम क्या है? कॉर्पोरेट एंड, बच्चा अगर होगा चलो कुछ भी, हम तो लॉ बोलते हैं, चलो कॉर्पोरेट एंड अदर लॉज। तो पहला टारगेट होगा थोड़ा सा अपने पेपर के बारे में जानना कि एग्जैक्टली ये कॉर्पोरेट एंड अदर लॉज है क्या। एंड दूसरा टारगेट हमारा होगा क्या जानना, लॉ, कि भाई ये लॉ क्या है, क्योंकि लॉ का पेपर थोड़ा सा इंटरेस्टिंग इस सेंस में रहता है। Good afternoon everyone, good afternoon Badal, Vidhi, Manik, आप सबके मैसेजेस आ रहे हैं, डोंट वरी लाइव स्टूडेंट्स। चल हाँ जी, तो लॉ का पेपर थोड़ा सा इंटरेस्टिंग इस सेंस में रहता है कि आपने ट्वेल्थ तक कभी भी लॉ नाम का ना वर्ड सुना नहीं होता, और जब आप ट्वेल्थ के बाद पहली बार सोचते हो कि यार हम लॉ फाइनली पढ़ने वाले हैं, तो आपकी थोड़ी सी एप्रीहेंशंस होती हैं कि लॉ एग्जैक्टली है क्या, क्यों बनता है, क्यों हम फॉलो करते हैं, ना करें तो क्या होगा। ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो आप चाहते हो यार आंसर हो। एंड जनरली आप में से कुछ लोगों के साथ हो सकता है, सबके साथ तो नहीं, जब आप फाउंडेशन लेवल पर पहली बार लॉ पढ़ते हो, आपकी लॉ की जनरल यहां से स्टार्ट हो जाती है, ऑफर, एक्सेप्टेंस, कॉन्ट्रैक्ट। और बच्चा वहां पर कहता है यार ये क्या, मैं तो सोच रहा था मेरे को लॉ बताया जाएगा क्या होता है, और यहाँ सीधा ऑफर, एक्सेप्टेंस, कॉन्ट्रैक्ट, इस पे हम आ गए हैं। तो वहां पर थोड़ा सा आपका जो इंटरेस्ट होता है ना, पहला स्टेप जो आपका गैप होता है वहीं पे रह जाता है, और उसकी वजह से लॉ पढ़ने का इंटरेस्ट इनकलकेट नहीं हो पाता। आपको कभी भी वो इंटरेस्ट डेवलप नहीं हो पाएगा जब तक आपको ये ना पता हो कि लॉ एग्जैक्टली होता क्या है, क्यों बनता है, हम क्यों पढ़ते हैं, हमारे देश में क्यों फॉलो किया जाता है, इतनी ज्यादा बड़ी अथॉरिटी लॉ को क्यों दी जाती है। तो वो थोड़े से क्वेश्चंस अनआंसर्ड रह जाते हैं। किसी के अनआंसर्ड रहे हुए क्वेश्चंस? अच्छा, सबको मिलकर पता चल गया फाउंडेशन पे या अनआंसर्ड हैं?
अच्छा देखो यहाँ पर अगर आप हैंड रेज नहीं करोगे तो मैं बताया तो मैं दो अप्रोचेस से पढ़ा सकता हूँ। पहली अप्रोच मैं ये मान के चल सकता हूँ कि आपने फाउंडेशन पे हल्का फुल्का लॉ पढ़ रखा है, आपको लॉ के बेसिक्स बिल्कुल क्लियर है और इंटर पे हमारा लॉ जहाँ से स्टार्ट होगा सीधा मैं वहीं से लाके आपको पढ़ा सकता हूँ। दूसरी अप्रोच मैं अपना सकता हूँ, मैं आपको ट्वेल्थ पास आउट स्टूडेंट मान सकता हूँ कि आपने अपनी जिंदगी में कभी लॉ नाम का शब्द सुना ही नहीं है, कभी पढ़ा ही नहीं है और ये जीवन में पहली बार है कि आप लॉ पढ़ने वाले हो। कौन सी अप्रोच फॉलो करें, पहली दूसरी? कितने बच्चे सेकंड के साथ हैं? कितने कह रहे सर फर्स्ट? कितने कह रहे सर करनी तो आपको अपनी है, हमसे पूछ रहे हो। चलो नहीं नहीं, सेकंड अप्रोच ही हम फॉलो करते हैं। आ, पूरे बैच में मेरी अप्रोच यही रहेगी कि आप पहली बार लॉ पढ़ रहे हो, जिंदगी में आपने पहली बार लॉ नाम का शब्द सुना है, उसी अप्रोच के साथ हम थोड़ा सा पढ़ाई करेंगे। एंड आगे बढ़े उससे पहले आप सबको एक हैंड आउट मिल गया होगा, अगर किसी को हैंड आउट नहीं मिला प्लीज पीछे चुपचाप जाके वो हैंड आउट कलेक्ट कर लेना, आज की क्लास में वो काम आएगा। कमिंग डाउन टू अपने live and YouTube live students, आपको भी वो हैंड आउट अभी डाउनलोड करके रखना पड़ेगा क्योंकि आज की क्लास में हम लेटर ऑन उसकी हेल्प लेंगे। तो आपको वो हैंड आउट कहाँ से मिलेगा? Uh, मेरा एक Telegram चैनल है, आप उस पर जाओगे तो वहां पर जस्ट अभी क्लास से मैंने पांच छह मिनट पहले वो हैंड आउट अपलोड किया है। तो आपको एक ऐप है Telegram नाम का, वो ऐप डाउनलोड करना रहेगा। वहां पर आप इस चैनल पे जाएंगे तो वहां से आपको वो हैंड आउट की सॉफ्ट कॉपी मिल जाएगी, वो आप बस डाउनलोड करके रखना, लेटर ऑन आज की क्लास में वो हेल्प करने वाले हैं। चलिए थैंक यू दीक्षा। चलिए तो बच्चों यही आज की क्लास के हमारे दो टारगेट्स हैं, थोड़ा सा कॉर्पोरेट एंड अदर लॉज के बारे में जानना है, देन लॉ के बारे में जानना है। तो लॉ का पेपर मैं कह रहा था इंटरेस्टिंग इस सेंस में होता है कि हमारी कुछ क्वेरीज अनआंसर्ड रह जाती है, और दूसरी दिक्कत जो लॉ में आती है वो ये आती है, बच्चा कहता है सर लॉ पढ़ भी लूंगा, इंटरप्रेट भी कर लूंगा, समझ भी लूंगा, बट जब पेपर में लिखने की बारी आती है ना, वो थोड़ी सी एक हमारा पेन पॉइंट रहता है कि लॉ को प्रेजेंट कैसे करना है। है किसी का पेन पॉइंट? दिक्कत होती है लॉ लिखने में? रहती है जी, मैक्सिमम बच्चों को रहती है दिक्कत, क्योंकि लॉ को लिखना ऑब्वियसली एक डिफरेंट आर्ट होती है, क्योंकि आप लॉ पढ़ लेते हो वो एक अलग चीज है और लॉ को प्रेजेंट करना दोनों डिफरेंट चीज है। अच्छा एक छोटा सा सवाल है, अच्छा लॉयर आप किसको मानोगे, जिसको लॉ अच्छा आता है या जो जज के आगे लॉ को अच्छे से प्रेजेंट कर पाता होगा? अगर उसे लॉ अच्छे से नहीं आता पर उसने जज के आगे बहुत अच्छे से प्रेजेंट किया, कौन जीतेगा? तो हमेशा ध्यान रखना, अच्छा लॉयर कौन होता है, जो लॉ अच्छे से जानता है या जज के आगे उसको प्रेजेंट करना अच्छे से जानता है? जो जज को जानता है, ठीक, हमेशा ये ध्यान रखना। तो जो जज को जानता है वो सबसे अच्छा लॉयर रहेगा, तो आपको भी जज को जानना रहेगा। चलो जोक्स अपार्ट, तो आज की क्लास में हम यही सारा सीखने वाले हैं। प्लीज भाई हैंड आउट फिर से मैं कह रहा हूँ, किसी ने ना लिया हो तो हैंड आउट ले लेना, एंड जितने भी हमारे लाइव स्टूडेंट्स हैं आप भी उस लिंक पर जाकर वहां से वो हैंड आउट डाउनलोड कर पाएंगे। हाँ जी विनय, आपके मैसेज दिख रहे हैं, बादल, विधि, मिथु, सबके आप मैसेजेस आ रहे हैं मेरे पास, डोंट वरी। चलिए तो आ जाते बच्चों आज की क्लास के पहले टारगेट पर। क्या था पहला टारगेट? आओ याद रखो, आप टीचर हो, हम क्यों बताएं। अरे नलायक हो, क्या था पहला टारगेट? अच्छा थोड़ा सा पेपर के बारे में जानना कि हमारा पेपर क्या है। तो जान लेते बच्चों एक बार पेपर के बारे में।
बड़ा सिंपल सा, बहुत आसान सा ये पेपर है हमारा, और मैं कहूंगा ग्रुप वन का one of the easiest paper रहेगा आपके लिए from the syllabus standpoint. बहुत ही लिमिटेड सा सिलेबस है, पढ़ना उसको याद करना काफी आसान है, तो आपका काफी ईजी ये वाला पेपर रहने वाला है। नहीं नहीं, मैं सरकाजम मेरे को यूज करना ही नहीं आता। बच्चे पूछ रहे सर सरकाजम में बोल रहे, नहीं नहीं सीरियसली बोल रहा हूँ, तो मैं विश्वास हो जाएगा। अ, थोड़े आधे घंटे के अंदर काफी विश्वास हो जाएगा, वरना तो दो तीन क्लासेस के अंदर डेफिनेटली विश्वास हो जाएगा कि सर सही कर रहे थे। हाँ जी, देखो मुश्किल क्या होता है, वैसे तो मैं थोड़ा सा चलो फिलोसफी में जल्दी से नहीं करता हूँ। मुश्किल क्या होता है? जो हमें समझ में नहीं आता वो मुश्किल है हमारे लिए। अगर आप कोई कॉम्प्लिकेटेड चीज को समझ जाओगे तो आपके लिए कभी मुश्किल ही नहीं रहेगी। और आइंस्टाइन जी ने एक बार एक बात कही थी क्या, कि आपकी किसी टॉपिक पे कितनी अच्छी ग्रिप है ये तब पता चलता है जब आप उस टॉपिक को सबसे आसानी से समझा पाओ। तो अगर आप किसी भी चीज को बहुत इजीली समझा सकते हो that means कि आपकी उस पर बहुत अच्छी ग्रिप है। तो जब तक हमें डर क्यों लगता है, क्योंकि हमें लगता है और इतना सारा सिलेबस है, इतनी सारी चीजें हैं, इतने सारे सेक्शंस हैं, कैसे याद होंगे, कैसे करेंगे। पर वही डेवलप करने के लिए तो आप यहाँ पर आए हो। तो over a period of many months आप इसी चीज की प्रैक्टिस करने वाले हो। अगर आप एक decent level of sincerity and consistency maintain करके चलोगे, वो ऑटोमेटिकली आपको डेवलप होती दिखेगी और आप रियलाइज करोगे कि हाँ ये चीजें उतनी भी टफ नहीं है जितना हम सोचते हैं। अल्टीमेटली आप मेहनत करोगे तो क्यों रिजल्ट नहीं मिलेंगे, डेफिनेटली आपको रिजल्ट मिलेंगे। और कोई सवाल हो मन में? चलिए जी, just give me a second guys. अरे अरे अरे, हाँ जी विनय, कंसिस्टेंसी is the key. बस यहाँ पर ये ध्यान रखना भाई, अब आप CA Inter लेवल पर हो, आपका ये ग्रेजुएशन लेवल नहीं है। ग्रेजुएशन वगैरह में जनरली हम होता है कि लास्ट के वन मंथ पढ़ लेंगे, पंद्रह दिन पढ़ लिया तो हमारा रिजल्ट आ जाएगा। सीए में थोड़ा सा ऐसा नहीं चलेगा, कंसिस्टेंट स्टार्टिंग से रहना, अपना एक रेगुलर पेस बनाकर रखना, कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। Yes, paper number two, corporate and other laws. Just give me a second, I'm just facing a little small technical glitch. बादल कह रहे सर ये सवाल सबसे बड़ा सवाल है, पहली क्लास में आ गया। सर बुक की ही लैंग्वेज लिखनी होती है, बताओ पेपर में आपको बुक की ही लैंग्वेज लिखनी होगी, क्या लगता है? तो आज की क्लास में तो हम थोड़ा सा लॉ के बारे में जानेंगे। जो आपका दूसरा इशू आता है कि लॉ प्रेजेंट कैसे करते हैं, उसको भी हम एड्रेस करेंगे। अब लॉ लिखने की प्रैक्टिस कैसे होगी और लॉ लिखना कैसे है, उसके लिए क्या होगा बच्चों, सबसे पहले तो आपको लॉ सीखना पड़ेगा और लॉ लिखने की प्रैक्टिस करने के लिए क्या करना पड़ेगा, लॉ लिखना पड़ेगा।
लॉ के लिए ऐसी कोई दवाई तो आती नहीं कि मैं कहूँगा बेटा सुबह शाम ये गोली खा लेना आपकी राइटिंग प्रैक्टिस हो जाएगी। नहीं, राइटिंग प्रैक्टिस के लिए तो आपको वो प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। बस वो सीधा पेपर में ना करके आप during the course of the batch वो प्रैक्टिस करोगे तो बैचेस के दौरान क्लास में मैं आपको काफी सारे आंसर्स लिखवाऊंगा, काफी सारे टेस्ट्स आपके रहेंगे, वो सब आपको टाइम टू टाइम करना है। वहां पर you have to be honest. अगर आप वो सारे टेस्ट करोगे, जितने आंसर्स मैं आपको लिखवाऊंगा वो आप लिखते चलोगे, आपकी राइटिंग प्रैक्टिस ऑटोमेटिकली डेवलप हो जाएगी। तो उसका आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। एंड क्या आंसर लिखना है, कैसे लिखना है, वो सब भी आपको बताया जाएगा। और अगर कोई आपको ये कहे कि भाई बुक की ही लैंग्वेज ए टू जी आपको ऐसे ही लिखनी है, तो जो आपको ये कह रहा होगा ना उसको आप कहना भाई तू बुक की लैंग्वेज सुना दे, तो वो चीज प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होती। अगर बुक की लैंग्वेज ए टू जी लिखनी होगी फिर तो हम रट्टा मार रहे हैं, हमारा काम रट्टा मारना नहीं है, हमें लॉ को समझना है कि लॉ बना क्यों है, why the law maker made that law. और एक बार आप वो ग्रिप बना लोगे फिर आप उसको अपनी लैंग्वेज में प्रेजेंट करके आ सकते हैं। अरे बड़े टफ टफ सवाल आ रहे हैं। बच्चा अगर सर लॉ के लिए रजिस्टर भी मेंटेन करना है क्या? बताओ जी। नहीं, आपको लॉ के लिए कोई रजिस्टर मेंटेन करने की अलग से जरूरत नहीं होगी। उसका भी रीजन मैं बता देता हूं। आपको जो बुक्स मिलेंगी, आपकी बुक्स में हर चैप्टर के एंड में आपको मिलेंगे काफी सारे ब्लैंक पेजेस, तो आपको सेपरेटली एक रजिस्टर ना बनाना पड़े, इसलिए मैंने बुक के अंदर ही आपको सफिशिएंट ब्लैंक पेजेस प्रोवाइड किए हुए हैं। जितनी भी नोटिंग करनी होगी हम बुक के अंदर ही करेंगे। उसका बेसिक पर्पस यही है हमारा कि हमारी लॉ के ऊपर जितनी भी पढ़ने लायक चीजें एक जगह कंपाइल्ड रहें। मैं नहीं चाहता कि आपकी बुक में कुछ लिखा हुआ है, फिर आपकी अलग से नोटबुक है उसमें अलग चीज लिखी हुई है, आप दोनों को मैप करके पढ़ रहे हो, बड़ा दिक्कत हो जाता है। क्योंकि थियोरी सब्जेक्ट में ना आपको जो सबसे ज्यादा हेल्प करती है वो करती है आपकी विजुअल मेमोरी। फॉर एग्जाम्पल आपके साथ पता नहीं मेरे साथ ऐसा होता था कि मैं जब पेपर लिखता था ना, कोई क्वेश्चन आया तो मेरा माइंड जाता था अरे उस बुक के इस पेज पे बात यहां लिखी हुई थी, and I used to recall it like that. तो that is called as visual memory. तो आप अगर रजिस्टर अलग से बनाओगे, आप अपनी विजुअल मेमोरी को डुप्लीकेट कर रहे हो, चीजें याद करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए उसी चीज को रियलाइज करते हुए मैंने बुक के अंदर आपको sufficient blank pages spaces provide किए हुए हैं, वहां पर आपकी सारी नोटिंग्स रहेंगी, सो डोंट वरी। अरे एक और टफ सवाल, सर बुक्स कब तक आए? यार मैं कह रहा हूँ आज क्वेश्चन आंसर सेशन ही करते हैं। बुक्स कब तक आएंगी? तो भाई जो हमारे फेस टू फेस स्टूडेंट्स हैं, आप में से कईयों को बुक्स मिल चुकी होंगी, वरना नीचे से मिल जाएंगी। जो लाइव स्टूडेंट्स हैं आपको बुक्स डिस्पैच हो जाएंगे as soon as you get registered. It generally takes a timeline of three to four days depending कि आप कितना दूर रहते हो। तो आप टाइमली अपनी बुक्स ऑर्डर जरूर कर लेना। मीनवाइल नेक्स्ट क्लास से, आज की क्लास में तो हमें शायद ही बुक की जरूरत पड़ेगी, नेक्स्ट क्लास से हमें बुक्स की जरूरत जरूर पड़ेगी, तो आपको दिक्कत ना आए तो जो हमारी बुक का चैप्टर नंबर वन होगा अगेन मैं Telegram पे ही अपलोड कर दूंगा, तो चैप्टर नंबर वन से आपका काम चल जाएगा। तो हमारी जितने भी क्लासेस के लिए चैप्टर वन चलेगा वहां से यू कैन मैनेज, इतने में आपके पास बुक्स आई जाएगी, सो डोंट वरी।
एक बार टेक्निकल टीम स्क्रीन चेक करना प्लीज, लेके आना एक बार स्क्रीन। चलो नाउ इट्स सॉर्टेड। तो जान लेते हैं बच्चों अपने पेपर के बारे में थोड़ा सा। तो this is paper number two, corporate and other laws, and as mentioned सो ही नंबर का आपका ये पेपर रहने वाला है। पेपर नंबर टू में इसको क्यों बोल रहा हूं बच्चों? बहुत बहुत टफ सवाल है। पेपर नंबर टू क्यों बोल रहा हूं मैं इसको? क्योंकि जब आप अपने पेपर लिखने जाओगे, this will be the second paper that you will be writing. तो ये आपका दूसरा पेपर होगा जो आप लिखोगे। पहला कौन सा होता है? अकाउंट्स। तीसरा कॉस्टिंग या टैक्स? पक्का पेपर फॉर टैक्स। और कितने पेपर लिखने हैं आपको इंटर लेवल पे? चलो फिर भी आप कभी भी ये चीज भूल ना जाओ, या भूलो तो मैं आपको एक सोर्स बता देता हूं, वहां पर जाकर आपको ये चीज पता चल जाएगी। आप में से कई बच्चों को ये सोर्स ऑलरेडी पता होगा, किसी को नहीं पता है तो ड्यूरिंग योर सीए जर्नी ये वेबसाइट आपको काफी हेल्प करेगी। तो आप गूगल पर लिखना आईसीएआई बोर्ड ऑफ स्टडीज, पता है सबको? तो हमारे इंस्टीट्यूट का एक बोर्ड ऑफ स्टडीज है, institute of chartered accountants India ने एक बोर्ड ऑफ स्टडीज बनाया हुआ है जो आपका पूरा सिलेबस सेट करता है, स्टडी मैट बनाता है, क्वेश्चन पेपर्स देखता है, आरटीपी एमटीपी वो सब सेट करता है। तो उन्होंने अपनी एक वेबसाइट बनाई हुई है जहां पर आपको उनका सारा के सारा रिसोर्सेज मिल जाते हैं। शायद आपने फाउंडेशन में ये वेबसाइट यूज करी होगी, नहीं करी है तो इंटर में शायद आपको हेल्प करे। तो यहां पर जैसे ही आप आएंगे, यहां पर आपको सीए कोर्स के बारे में, सिलेबस के बारे में, पास्ट पेपर्स, आरटीपी, एमटीपी ये सब मिलते हैं। यहां पर आप चले जाना स्टडी मैट के टैब पर। यहां पर तीनों लेवल आपके आ रहे हैं, इंटरमीडिएट, फाइनल एंड फाउंडेशन। अभी हमें इंटर लेवल पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको आपके पेपर्स के बारे में पता चल जाएगा, और आपको जो इंस्टीट्यूट से hard copy of the study mat receive होता है उसकी सॉफ्ट कॉपी भी यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल रहती है, यू कैन एक्सेस दैट. तो अगर आपको कोई study mat by chance access करने की जरूरत लग रही है, यहाँ से आप एक्सेस कर पाएंगे। यहाँ पर आपके सारे पेपर्स भी मेंशन रहते हैं। तो ये सब चीजें पता होंगी आपको, फिर भी पहली क्लास है तो मैं प्रिज्यूमिंग आपको नहीं पता, मैं एक बार फिर से ब्रशअप करता हूँ। तो ये बच्चों आपके CA Inter लेवल पर आठ पेपर रहने वाले हैं। पहला ऑब्वियसली अकाउंट्स, दूसरा कॉर्पोरेट एंड अदर लॉज, तीसरा आपका आ जाएगा कॉस्टिंग, चौथा आपका आ जाता है टैक्सेशन जिसमें डीटी आईडीटी दोनों रहते हैं, फिर आपका advance accounting, auditing, EIS and SM and FM and eco. तो ये आपके इंटर लेवल पर आठ पेपर है। लाइकवाइज फाइनल लेवल पर भी आपके आठ पेपर होते हैं, बट जब तक आप फाइनल में पहुंचोगे पूरी पूरी उम्मीद है वो घटके कितने हो जाएंगे, छह, क्योंकि अभी सीए का एक नया सिलेबस आने की उम्मीद है। सर क्या वो सिलेबस हमारे लिए इंटर लेवल पर एप्लीकेबल होगा? नो, ठीक, वो इंटर लेवल पर आपके लिए एप्लीकेबल नहीं होगा, तो आपको तो यही वाला सिलेबस पढ़ना है। पर हाँ, जैसे ही आप इंटर क्लियर करके फाइनल में पहुंचोगे, पूरे पूरे चांसेस है कि आप फाइनल में अंडर द न्यू सिलेबस आओगे। तो उस मामले में तुम काफी लकी हो कि सीए फाइनल लेवल पर तुम्हें सिर्फ छह ही पेपर क्रैक करने पड़ेंगे सीए बनने के लिए, तो that will be an advantage. तो ये आपके आठ पेपर हैं, आठों पेपर एक साथ लिखने हैं, कोई ऑप्शन है आपके पास? क्या किया इंस्टीट्यूट ने, आठों पेपर को दो ग्रुप्स में डिवाइड किया हुआ है, group one and group two. Group one में चार पेपर, ग्रुप टू में चार पेपर। ऑप्शन क्या रहता है आपके पास, आप चाहो तो एक एक ग्रुप दे सकते हो, चाहे तो दोनों दे सकते हो। तो सर दोनों क्यों दे?
अगर एक एक दे सकते हो तो क्यों बेकार की टेंशन ले। चलो तो जी एक तो आपको पता होगा हमारे इंस्टीट्यूट सीए इंटर लेवल पर ऑल इंडिया 50 रैंक्स निकालता है, दैट इज सीए का वो एग्जाम उस अटेम्प्ट में अक्रॉस द इंडिया जितने भी हजारों बच्चों ने लिखा है उनमें से टॉप 50 बच्चों की एक रैंक निकाली जाती है। तो अगर आपको अपने नाम के आगे वो रैंक चाहिए तो आपको दोनों ग्रुप्स का प्रेशर झेलना पड़ेगा। और एक और छोटा सा एडवांटेज रहता है क्या, तो जो आपके ये पेपर्स है, फॉर एग्जाम्पल चार पेपर ग्रुप वन में आ रहे हैं, पासिंग के लिए कितने चाहिए इंडिविजुअली? चलो इंडिविजुअली हर पेपर में पासिंग के लिए कितना चाहिए होता है, जैसे हम लॉ का पेपर लिखेंगे तो कितने आने चाहिए 40। तो इंडिविजुअली तो आपको हर पेपर में 40 स्कोर करना पड़ेगा। और अगर आपने ग्रुप वन का पेपर लिखा तो चारों पेपर में आपका एग्रीगेट कितना होना चाहिए 50%, दैट इज 200 का, सॉरी 400 का आधा करेंगे तो कितना हो गया 200। तो इंडिविजुअली हर सब्जेक्ट में आपके 40 40 40 से ऊपर आने चाहिए, पर चारों के एग्रीगेट मिला के कम से कम इतने बनने चाहिए कि आपका 50 टप जाए। फॉर एग्जाम्पल दो सब्जेक्ट में 40 आ गए, दो में 60 आ गए, एग्रीगेट 50 बन गया, पास हो गए। तो वो एक एडवांटेज आपको रहता है। तो ग्रुप्स में इस तरीके से आपके पास एडवांटेज होता है। और आप दोनों ग्रुप साथ देते हो, लेट सपोज बच्चों आपके हर आठों के आठों पेपर में 40 40 40 40 आ गए, पर ग्रुप वन में आपके आने चाहिए थे 200, रह गए 190, और ग्रुप टू में आप कितना स्कोर कर जाते हो 210। तो आपके दोनों ग्रुप पास मान लिए जाते हैं। इसको हम कहते हैं सेट ऑफ का बेनिफिट। तो वहां पर जो एग्रीगेट 50 देखा जाएगा, आपका दोनों ग्रुप का कंबाइंड देखा जाएगा अगर आपने दोनों ग्रुप्स कंबाइंड दिए। तो मेरे पास में एक दो स्टूडेंट्स रहे हैं जो इस मामले में लकी थे कि एक ग्रुप में वैसे फेल हो रहे थे क्योंकि एग्रीगेट नहीं बना, पर क्योंकि दोनों ग्रुप साथ दिए थे तो कंबाइंड उनकी एवरेज आ गई और उस वजह से वो फिर सेल थ्रू हो पाए। तो ये एक एडवांटेज रहता है दोनों ग्रुप साथ देने का। बाकी तो ड्यूरिंग द बैच मैं आपको गाइड करता रहूंगा कि सिंगल के लिए जाना चाहिए, बोथ के लिए, वी कैन डिस्कस दैट. पर हाँ, ये आपका सीए इंटर का पूरा सिलेबस रहने वाला है और इसमें हमारा ऑब्वियसली हमारा टारगेट होगा paper two corporate and other law, जो वैसे आपका पेपर नंबर टू है, पर सीए में जो थियरी पेपर आप लिखोगे it is the first theory paper जो आप सीए इंटर में फेस करते हो। तो ये हमारे इंटर के सिलेबस की बात है। सिलेबस के रिगार्डिंग किसी को कोई डाउट हो, वरना फिर हम अपने पर्टिकुलर सब्जेक्ट पर आ जाते हैं। किसी के मन में कोई सवाल हो पूछ लो भाई। चलिए आ जाते फिर अपने सब्जेक्ट पर, that is corporate and other laws. <clears throat> चलिए तो बच्चों ये है आपका paper two corporate and other laws hundred marks का, और हमारे इंस्टीट्यूट ने इस पेपर को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया हुआ है। पहला तो आपका आ जाता है कॉर्पोरेट लॉ। कॉर्पोरेट लॉ आपके पेपर में कितने मार्क्स की वेटेज कैरी करेगा? 60 मार्क्स। दूसरा क्या आ जाता होगा? अदर लॉज, वो कितने मार्क्स की वेटेज रखता होगा? 40। तो इस तरीके से आपका पेपर बाइफर्केटेड है। Corporate law will be carrying a weightage of 60 marks, other law will be carrying a weightage of 40 marks. किस कुछ लिखने की वैसे जरूरत नहीं है, ये सब आपको बुक्स में लिखा हुआ मिलेगा, तो अभी आप सिर्फ सुन सकते हो, किसी को लिखने की ऐसा जरूरत नहीं है। अब कॉर्पोरेट लॉ 60 मार्क्स का है, अदर लॉ 40 मार्क्स का है। सर क्या हमारे पेपर में ऐसे दो बाइफर्केशन होगी कि part A corporate law, part B other law? तो the answer is no. Paper में ऐसा कोई बाइफर्केशन नहीं आएगा। पेपर में फॉर एग्जांपल आपका जो क्वेश्चन नंबर वन आएगा, उस क्वेश्चन नंबर वन में तीन पार्ट्स कॉर्पोरेट लॉ के होंगे, दो पार्ट्स अदर लॉ के होंगे। तो पेपर इस तरीके से बाइफर्केटेड नहीं होगा दो पार्ट्स में। सिलेबस बाइफर्केटेड है, पेपर की वेटेज बाइफर्केटेड होगी, पर क्वेश्चंस के अंदर कॉर्पोरेट लॉ के भी क्वेश्चन होंगे और अदर लॉ के भी क्वेश्चन होंगे, वो आप ध्यान रखिएगा। तो पेपर में ऐसा पार्ट ए पार्ट बी नहीं आएगा। तो पार्ट वन आपका कॉर्पोरेट लॉ का रहता है सिक्सटी मार्क्स एंड then हम पढ़ेंगे अदर लॉस फोर्टी मार्क्स। तो ये हमारा बच्चों सीए इंटर का सिलेबस है। अब इसमें से अगर हम कॉर्पोरेट लॉ की बात करें तो बच्चों कॉर्पोरेट लॉ हम किस लॉ को बोलते हैं? बस कंपनी लॉ, या कोई और कानून है हमारे देश में जिसे कॉर्पोरेट लॉ बोला जा सकता हो, या सिर्फ कंपनी लॉ ही है? एलएलपी एक्ट, एलएलपी एक्ट को कॉर्पोरेट लॉ बोल सकते हैं? सर एलएलपी क्या बॉडी कॉर्पोरेट है? तो क्या वो भी कहा जा सकता है कॉर्पोरेट लॉ? कहने को कह सकते हो उस क्राइटेरिया से। और कोई कानून? एक दो बच्चे नाम ले रहे थे, सही बोल रहे थे, बहुत अच्छे। किसने बोला आपने? सेबी एक्ट। तो हमारे देश में बच्चों एक कानून है securities and exchange board of India act, जिसको हम सेबी एक्ट बोलते हैं। तो जो सेबी एक्ट है वो भी कॉर्पोरेट्स दैट इज कंपनीज के लिए ही कहीं ना कहीं बनाया गया है। सेबी एक्ट में लिखा गया होता है कि सेबी क्या होगा, सेबी में कौन कौन होंगे, सेबी की क्या पावर्स है, उसकी क्या जिम्मेवारी है, कैसे वो पेनल्टी लगाए, वो सब चीजें मेंशन है। पर वो भी एक टाइप का कॉर्पोरेट लॉ है। लाइकवाइज एक और एक्ट है SCRA act, securities contract regulation act. Likewise depositories act है। लाइकवाइज एक बच्चा और नाम ले रहा था पीछे, एलआईसी एक्ट है, आरबीआई एक्ट है। तो ये सब कुछ एग्जांपल्स है कॉर्पोरेट लॉस के। तो कॉर्पोरेट लॉ बहुत सारे हैं हमारे देश में, पर हमारा इंस्टीट्यूट बड़ा दयावान है। जैसा मैं कह रहा हूं बच्चों, हमारे इंटर लेवल पर इंस्टीट्यूट ने आपका काम इतना ज्यादा आसान कर रखा है, सिलेबस इतना ज्यादा आसान है कि मैं क्या बताऊं। और इसलिए इंस्टीट्यूट ने क्या कहा, आपको कितने कॉर्पोरेट लॉ पढ़ने CA Inter लेवल पर? सिर्फ एक, and that is companies act 2013। तो this is the only corporate law in your syllabus. अब सर अगर कंपनीज एक्ट की बात करें, किसी बच्चों को अगर आइडिया हो कंपनीज एक्ट में टोटल कितने सेक्शंस हैं? 470, 470, सब ये मानते हैं 470। चलो तो इस स्टेटमेंट को मैं थोड़ा सा मॉडिफाई करके बोलता हूं। कंपनीज एक्ट का लास्ट सेक्शन नंबर क्या है? 470। पर कंपनीज एक्ट में टोटल सेक्शन 470 नहीं है। ये किस वजह से मैं कह रहा हूं, इसका भी एक लॉजिक है, नेक्स्ट क्लास तक आपको लॉजिक मिल जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा। तो कोई पूछे तो ठीक है, लेमैन के टर्म्स में आप कह सकते हो 470 सेक्शन है, पर हमेशा ध्यान रखना लास्ट सेक्शन नंबर 470 जरूर है। टोटल सेक्शन अगर आप काउंट करोगे एक एक करके वो 470 नहीं है, वो वेरी करते हैं। तो इसलिए कंपनीज एक्ट का लास्ट सेक्शन नंबर 470 है, चलो कह देते हैं 470 सेक्शन है, तो 60 नंबर के लिए 470 सेक्शन पढ़ लोगे? नहीं। तो मैं कह रहा हूं हमारा इंस्टीट्यूट क्या है, बहुत दयावान है। तो कह रहे हैं जी हमारे अभी बच्चे फाउंडेशन क्लियर करके आए हैं, क्यों उन्हें 470 सेक्शन पढ़ाएं? तो आपको CA Inter लेवल पर सिर्फ कितने सेक्शन पढ़ने हैं जी? लगभग 150, तो 148। तो 148 सेक्शंस हैं जो आपको पढ़ने रहेंगे और इससे आपको 60 मार्क्स पेपर में मिल जाएंगे। पास होने के लिए कितना चाहिए लॉ में? 40। तो 60 तो जी यहीं पे आपके आ रहे हैं अगर आप कंपनी लॉ अच्छे से पढ़ जाते हो, और कंपनी लॉ में भी सिर्फ 150 सेक्शन पढ़ जाते हो, it will help you to score 60। और सर वैसे 40 आने चाहिए, पर एग्रीगेट के लिए हमारे टोटल 50 बनने चाहिए। पर अगर किसी सब्जेक्ट में आप बाई चांस 60 ले आते हो, उसको क्या कहते हैं बच्चों?
उसे मानते एग्जाम्प्ट। फॉर एग्जाम्पल आपने ग्रुप वन का पेपर दिया, आपका अकाउंट्स में पचास आ गया, आपका लॉ में सत्तर आ गया, आपका कॉस्टिंग में लेट्स सपोज सिक्सटी फाइव आ गया, बाई चांस टैक्स में रह गए थर्टी नाइन, तो क्या आपका ग्रुप पास माना जाएगा? नहीं जी, क्योंकि हर सब्जेक्ट में चालीस से ऊपर आने चाहिए थे। पर क्योंकि आपने दो सब्जेक्ट में इतना एग्जाम्पलरी स्कोर किया, for example law and costing जहां आपने सिक्सटी एंड अबव स्कोर किया है, तो अगली बार जब आप पेपर देने जाओगे ये दो पेपर से आप एग्जाम्प्ट हो जाओगे, तो आपका ग्रुप तो पास नहीं माना जाएगा, पर अगर आप किसी सब्जेक्ट में एक्सेप्शनल स्कोर कर देते हो तो उस केस में ध्यान रखना वो पेपर आपके लिए हो जाता है एग्जाम्प्ट। एग्जम्पशन दैट इज वो एक्सेप्शनल स्कोर करने की लिमिट है सिक्सटी, तो साठ नंबर पे आप एग्जाम्प्ट हो जाते हो। पर वो लिमिट बच्चों इंस्टीट्यूट के लिए है। आज डे वन है तो मैं पहले एक बात क्लैरिफाई कर दूं, अगर आप मेरी तरफ से कहोगे कि आपका एक्सेप्शनल स्कोर क्या होगा, तो एक तो है बच्चों ड्रीम स्कोर, कि मैं चाहता हूं कि मेरे बच्चों के नाइंटी एंड अबव आए, that is a big dream for me कि हाँ जी स्टूडेंट इतना स्कोर करे, तो वो एक ड्रीम नंबर है। ऑब्वियसली लॉ जैसे सब्जेक्ट में नाइंटी स्कोर करना या एक्सपेक्ट करना थोड़ा सा अनरीजनेबल है, but still that is a dream number. Exceptional की अगर मैं बात करूं, एक्सेप्शनल मुझे चाहिए एट्टी एंड अबव, तो एक्सेप्शनल स्कोर तो मैं तब मानूंगा जब आपके एट्टी एंड अबव आएंगे, और पास में बहुत बच्चों के आए हुए हैं, तो एट्टी एंड अबव काफी बच्चों ने स्कोर किया हुआ है, तो वो अचीवेबल है, वो काफी बच्चों ने अचीव किया। पर हाँ नाइंटी टपा दोगे तो वो तो और भी बढ़िया हो जाएगा। और किसी भी हद में आपको जो मिनिमम अपने लिए लिमिट सेट करनी है, साठ से नीचे तो जाना ही नहीं है। That is the minimum number या मिनिमम क्राइटेरिया जो आपको पेपर में लाना ही लाना है। तो ध्यान रखना, dream number will be ninety and above, exceptional will be eighty and above, और मिनिमम अगर सेट क्राइटेरिया करना है चालीस तो भूल के भी नहीं करना है, मिनिमम आपके लिए साठ का क्राइटेरिया होगा जी, साठ तो हमें चाहिए ही चाहिए। तो बस जैसे मैं पढ़ाता जाऊं, पढ़ते जाना, रिवाइज करते जाना चीजें, वो डेफिनेटली आपका अचीव हो जाएगा। तो ये बच्चों आपका पहला लॉ है कॉर्पोरेट लॉ के अंदर कंपनीज एक्ट, जो आपको पढ़ना रहेगा सेक्शन वन फोर्टी एट तक। विनय कह रहे सर सब सेक्शन एंड रूल्स भी हैं, तो नलायक सेक्शन है तो सेक्शन के अंदर जो हिस्से होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? तो क्या इंस्टीट्यूट बस तुम्हें हेडिंग पढ़ाएगा, पूरा सेक्शन ही पढ़ना पड़ेगा? ना पूरा सेक्शन पढ़ोगे, कैसे कैसे सवाल है। चलिए, एंड क्या सर रूल्स भी हैं? तो विनय जानेंगे रूल्स क्या होते हैं उसके बाद भी। अच्छा मिथु कह रहे सर अब के बार अस्सी पार, ठीक है मिथु, ऑल द बेस्ट। चलिए, तो ये बच्चों में कंपनीज एक्ट में पढ़ना रहेगा सिक्सटी मार्क्स के लिए, and one forty eight section that is. And companies act तो थोड़ा बहुत फाउंडेशन में भी पढ़ा होगा, था कुछ, क्या क्या था, मीनिंग क्या था, कैरेक्टरिस्टिक्स, अच्छा इनकॉर्पोरेशन वगैरह भी था, अच्छा सलमान वर्सेस सलमान भी होगा, अच्छा था वो भी था, Lee versus Lee farming, section seven incorporation, अच्छा section eight company not for profit company, अच्छा ये सब थे। क्या बात है यार, मतलब डेढ़ सौ में से तुमने लगभग मैं कहूंगा तो आठ दस सेक्शन तो पढ़ रखे होंगे। अच्छा आठ दस के करीब पढ़ रखे हैं, बहुत जबरदस्त। चलिए आठ दस तुमने पढ़ रखे हैं, डेढ़ सौ में से चार पांच सेक्शन इंस्टीट्यूट ने तुम्हारे सिलेबस से उड़ा रखे हैं, तो मोटा मोटा अपना काम कितना सवा सौ सेक्शन का रहेगा बस, ठीक है। और क्या।
ज्यादा थोड़ी ना, क्योंकि बाकी के सेक्शन भी पढ़ने हैं। अरे 148 के बाद भी कंपनी लॉ होगा, 470 तक है, तो वो पढ़ने होंगे या वो नहीं पढ़ने? पढ़ने डेफिनेटली। कहाँ पढ़ोगे? फाइनल्स में। तो आप सीए फाइनल में पढ़ोगे, तो उसके हिसाब से तो 150 सेक्शन बहुत ठीक है। मतलब 60 नंबर के लिए मैं लिटरली कह रहा हूँ ये 150 सेक्शन बहुत आसान है, ये आपके मैनेज हो जाएंगे। और एक और डाउट जो तुम्हारे मन में कभी-कभी आ जाएगा, क्या सर सेक्शन नंबर भी हमें याद करने हैं? क्या हमें याद करने चाहिए? सर चाहिए क्या होता है, करने हैं नहीं है, बताओ आपको क्या लगता है सेक्शन नंबर आपके लिए लॉ को याद करना टफ बनाते हैं या आसान बनाते हैं? अगर मैं 150 सेक्शन पैराग्राफ फॉर्म में, पैराग्राफ फॉर्म में लिख के तुम्हें दे दूं उनको बेटा ये पढ़ना है एक स्टोरी की तरह, पढ़ लोगे? या जब वो बाइफर्केटेड होगा टुकड़ों में तब आसानी से पढ़ पाओगे? तब आसानी से पढ़ पाओगे। तो section make things easier for you and being a chartered accountant, आप जब सेक्शन नंबर की टर्म्स में बात करते हो वो ज्यादा प्रोफेशनल लगता है और आपकी ग्रिप भी वहां पर शो होती है और ट्रस्ट मी लॉ को याद करना आपके लिए बहुत आसान हो जाता है। तो ट्रस्ट मी अगर आप बैच में जैसे जैसे मैं रिवीजन कराऊंगा होमवर्क दूंगा, अगर वो करते चलोगे 150 में से ज्यादा नहीं सवा सौ सेक्शन तो आपके टिप्स पे डेफिनेटली हो ही जाएंगे। मतलब सेक्शन नंबर के साथ आप बोलोगे, बाकी के जो 15-20 बच गए वो आपकी मेहनत, अगर थोड़े से और एक्स्ट्रा एफर्ट डालोगे सारे के सारे भी आपके टिप्स पर हो जाएंगे। बट कुछ ना करते भी बस ढंग से रिवीजन करते चलना, सवा सौ सेक्शन तो डेफिनेटली आपको टिप्स पर हो जाएंगे। तो उसके लिए बिल्कुल टेंशन मत लेना। तो इट इज अ प्रोसेस, ये समय के साथ ऑटोमेटिकली आपके माइंड में फिट होता जाएगा, तो उसके लिए आपको अलग से बहुत कुछ नहीं करना। तो ये बच्चों हमारा पार्ट ए रहने वाला है, companies act up to section 148, and then आ जाता है अगला portion that is other laws 40 number का। तो अदर लॉस का पोर्शन आएगा जो 40 मार्क्स आपको दिलाएगा। और अदर लॉस में बच्चों सबसे पहला टॉपिक जो आपको पढ़ना रहेगा, काफी फेवरेट है तुम्हारा, चलिए द इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, ठीक। तो तुम्हारा जो सबसे फेवरेट टॉपिक फाउंडेशन में आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, और जनरली आपकी लॉ की जर्नी इसी कानून के साथ स्टार्ट होती है, तो ये आपका इंटर लेवल पे भी है। सर फाउंडेशन में था तो इंटर में दोबारा, गुड। तो फाउंडेशन में आपने सेक्शन 75 तक जनरल कॉन्ट्रैक्ट्स जिन्हें हम बोलते हैं वो पढ़े थे। इंटर लेवल पर आपके आएंगे स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स। अगर हम कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की बात करें, इसमें तीन टाइप के स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, indemnity and guarantee, bailment and pledge and agency. तो ये तीन स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स हैं जो आपके इंटर लेवल पर रखे गए हैं, तो ये आपको पढ़ने रहेंगे। सर ये तो बता दो, फाउंडेशन में जो पढ़ के आए थे वो भी याद रखना पड़ेगा क्या, या बस यही पढ़ना है? वो तो याद होगा ही ना सारा, दोबारा क्या याद करना, याद रहता ही अपने को या नहीं? चलो इस मामले में मैं क्या कह रहा हूं बार बार, हमारा इंस्टीट्यूट बहुत दयावान है। तो हमारे इंस्टीट्यूट ने कहा जी कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में आपको बस इंटर लेवल पर ये तीन ही टॉपिक्स पढ़ने रहेंगे। पुराना जो आप फाउंडेशन में पढ़ के आए हो वो इंटर लेवल पर आपके पेपर में आज तक तो कभी जज किया नहीं गया, और इंस्टीट्यूट यही कहता है मैं जज करूंगा नहीं। बाकी जी इंस्टीट्यूट की मर्जी, कभी मन बन जाए सवाल जबरदस्ती डाल दे तो बात अलग है, वरना आज तक ना कभी हुआ है। और इंस्टीट्यूट भी यही कहता है कि जो फाउंडेशन में आप सेक्शंस पढ़ के आए हो उन्हें मैं इंटर लेवल पर जज नहीं करूंगा। तो उनकी एक वर्किंग नॉलेज आपको होनी चाहिए, ठीक है, पर आपको अलग से वो सारे सेक्शंस प्रोविजन याद रखने की जरूरत नहीं रहेगी। तो पहला टॉपिक जो आपको अदर लॉज में पढ़ना है that is Indian contract act, और इसकी काफी अच्छी जानकारी भी आपको रहती है।
दूसरा टॉपिक जो आप अदर लॉज में पढ़ते हो बच्चों कौन सा आ जाता है? नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट। अगेन एक प्री इंडिपेंडेंस का कानून है, 1882 का ये कानून है। तो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट, इसकी भी बहुत एक बेसिक नॉलेज आपको रहती है। सर हमें नॉलेज कहां पे थी? गुड। तो आपने इलेवन ट्वेल्थ में या मे बी फाउंडेशन में कुछ टर्म सुनी होंगी, promissory note, bills of exchange, cheque, सुना हुआ है कुछ? तो this act is all about that कि जी प्रोमिसरी नोट क्या होता है, बिल ऑफ एक्सचेंज क्या होता है, चेक क्या होते हैं, उनके कायदे कानून क्या है, आज किसी का चेक बाउंस हो जाए तो क्या होगा, एटसेट्रा एटसेट्रा। वैसे पता है चेक बाउंस होने पे क्या हो सकता है? फॉर एग्जाम्पल आप हमें फीस पे करने के लिए कई बार चेक देते हो? अरे देते हो, लगता है कुछ बच्चे चेक से पेमेंट करते होंगे। हाँ डिमांड ड्राफ्ट है, पर अगर चेक से हमने पेमेंट एक्सेप्ट करी तो क्या चेक कभी कभी बाउंस हो जाता है? अगर चेक बाउंस हो जाए तो, तो बच्चों ज्यादा नहीं तुम्हें दो साल के लिए जेल जाना पड़ सकता है। ये लिखा हुआ है कानून के अंदर कि किसी का भी अगर चेक बाउंस करता है तो double the amount of cheque आप पर फाइन लगेगा। फॉर एग्जांपल चेक अगर एक लाख का था तो दो लाख तक का फाइन आप पर लग सकता है। दो साल के लिए आपको जेल जाना पड़ सकता है। ऑब्वियसली उसके भी कायदे कानून कुछ प्रोसीजर कंडीशंस हैं, पर अगर वो कंडीशंस प्रोसीजर मीट हो जाए तो उस केस में ये रिगरस कॉन्सिक्वेंसेस आपको फेस करने पड़ेंगे। और जेल में बैठे बैठे हम क्या सोच रहे होंगे, फिर चेक ही तो बाउंस हुआ था, उसके लिए दो साल जेल में डाल दिया। तो जी कानून है, मानना पड़ेगा, कानून से आप एस्केप नहीं कर सकते। तो चीज कानून में लिख दी गई है तो वो आपको फॉलो करनी पड़ेगी। तो इसी चीज के लिए आप एडवाइस करते हैं कि जी इस टाइप के नॉन कंप्लायंसेस ना हो, वरना पता चलेगा दो साल में जेल में बैठे। तो इस टाइप की कुछ बातें आएंगी हमारी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट में, इसकी भी एक बेसिक नॉलेज आपको रहती है। तीसरा टॉपिक जो आपको अदर लॉज में पढ़ना रहेगा दैट विल बी आपका जनरल क्लॉजेस एक्ट। ये शायद एक नया कानून है जिसका नाम आप में से हो सकता है काफी बच्चों ने पहले ना सुना हो। किसी ने सुना हुआ था पहले? चलो कुछ बहुत ही लिमिटेड, एक दो बच्चों ने नाम सुना हुआ है। तो एक कानून है बच्चों हमारे देश में जनरल क्लॉजेस एक्ट 1897, अगेन अ प्री इंडिपेंडेंस का ये कानून है। तो जनरल क्लॉजेस एक्ट शॉर्ट में इसको हम कह देते हैं जीसीए, जनरल क्लॉजेस एक्ट। क्या लगता है ये कानून क्या करता होगा? गुड, इन्होंने कहा जी ये कानून ना इंटरप्रेट करना बताता होगा। किसको इंटरप्रेट करना? दूसरे कानूनों को। ठीक, तो ये कानून क्या करता है? ये कानून हमें दूसरे कानूनों की इंटरप्रिटेशन करने में मदद करता है, क्योंकि नाम में क्या लिखा है? जनरल क्लॉजेस, कुछ जनरल बातें जो वैसे बड़ी कॉमन है, हमारे कॉमन सेंस की है, फिर भी कोर्ट्स में डिबेट ना उठ जाए इसलिए लॉ मेकर ने उन बातों को इस कानून में लिख डाला। सर समझ नहीं आ रहा, कोई एग्जाम्पल? चलो एक एग्जाम्पल लेते हैं छोटा सा। तो हमारा एक टॉपिक है बच्चों कंपनीज एक्ट, तो वहां पर हम कंपनी के बारे में पढ़ेंगे। लेट सपोज कंपनीज एक्ट के किसी सेक्शन में यह बात लिखी हुई है कि a share holder is a member of a company and He is entitled to voting rights. कि जो शेयर होल्डर होगा उसे कंपनी का मेंबर माना जाएगा और उसके पास कंपनी के अंदर वोटिंग राइट्स होंगे। तो लेट्स सपोज बच्चों आज मैंने कंपनी इनकॉर्पोरेट करी और अपने क्लास में बैठे सारे बच्चों को अपनी कंपनी के शेयर्स दे दिए, तो क्या आप सब मेरी कंपनी के मेंबर बन गए? अरे बहुत बड़ा सवाल है, बताओ मेंबर बन गए? बिल्कुल बन गए, आप सबको शेयर मिले तो आप मेंबर बन गए। क्या आप सबके पास वोटिंग राइट भी होगा? यस। तो आज अगर मुझे कंपनी में कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेने हैं, क्या वो डिसीजन लेने से पहले मुझे आप सबसे पूछना चाहिए? डेफिनेटली पूछना चाहिए। तो अगर मैं कंपनी में कुछ बड़े-बड़े डिसीजन लेना चाह रहा हूं, मैं डेफिनेटली आपसे पूछूंगा। आप सबसे पूछूंगा कैसे? आप सबकी क्या बुलाऊंगा? एक meeting. Just for knowledge, share holders की जो मीटिंग आती है उसको हम क्या नाम दे देते हैं? जनरल मीटिंग। ठीक, उसे हम क्या बोलते हैं? जनरल मीटिंग। एनुअल मत लगाना, सिर्फ क्या बोलेंगे? जनरल मीटिंग। तो it is a general meeting. तो मैंने आप सबकी एक जनरल मीटिंग बुलाई और आप सब उस मीटिंग में प्रेजेंट हो और मैंने कहा बच्चों आज हमें अपनी कंपनी के लिए कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना है, मैं चाहता हूं जी हमारी कंपनी को उठाकर वाइंड अप कर दिया जाए, तो क्या मुझे आप सबसे पूछना चाहिए? डेफिनेटली। मैंने कहा जी कृपया सारे बच्चे इस डिसीजन पर वोट डालें कि क्या हमें अपनी company let's say IGP private limited को वाइंड अप करना चाहिए या नहीं। कितने बच्चे फेवर में हैं? बच्चा कह रहा है सिलेबस हो जाए। <laughs> कितने बच्चे अगेंस्ट में हैं? अरे कोई नहीं देख रहा, बताओ। चलो तो ये आप सबने वोटिंग करी। अब जैसे ही आप सबने वोटिंग करी, एक भाई गुस्से में उठा और कह रहे ये लड़कियां वोट कैसे डाल रही हैं? क्या लड़कियों आप ऑफेंड हो गए? भाई कह रहे लड़कियां वोट कैसे डाल रही हैं? तो लड़कियां कह रही क्या बात कर रहे हैं भाई, हम भी शेयर होल्डर है, हम भी मेंबर है, हमारे पास भी वोटिंग राइट है। भाई ने कहा नहीं नहीं नहीं, आपने लॉ ढंग से पढ़ा ही नहीं। लॉ में क्या लिखा है? A share holder is a member of a company and, and he is entitled to voting right. तो भाई ने आप सबके आगे एक पॉइंट रखा कि देखो लड़कियों, आपके पास शेयर है, आप भी कंपनी के मेंबर हो, पर लॉ मेकर ने ना वोटिंग का अधिकार सिर्फ मैस्कुलिन जेंडर को दिया है, फेमिनिन को नहीं। तो जो वोट डालने का राइट लॉ मेकर दे रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ मैस्कुलिन जेंडर को दे रहे हैं। तो आप लोग अपनी सफाई में क्या कहना चाहेंगे? <laughs> हमें क्या कहना है सर, ये क्या? हाँ जी, क्या कहना चाहोगे नालायकों? भाई ने कोर्ट में ये बात जज साहब के आगे कह दी है, तुम जज साहब को कैसे कन्विंस करोगे? अच्छा, कौन से लॉ में? अरे ठीक है, पूछ रहा हूं मैं, पढ़ाओ बाई चांस, इन्होंने इतना भी बताया वो भी बहुत अच्छी बात है। हाँ अच्छा थर्टीन, चलो हाँ जी चलो। तो उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा सर हमारे देश में ना एक कानून है और उस कानून का नाम है जनरल क्लॉजेस एक्ट। आप उस कानून के सेक्शन तेरह में जाकर अगर पढ़ोगे ना तो वहां पर एक बात लिखी हुई है कि अगर आप कोई दूसरा कानून पढ़ रहे हो और उस दूसरे कानून में अगर कोई बात मैस्कुलिन जेंडर के टर्म्स में लिखी है, क्योंकि हमारे majority of the acts masculine gender को ही ध्यान में रख के बनाए जाते हैं। बचपन में बुक पढ़ते होगे ना, लगता होगा यहाँ पर हर जगह ही ही क्यों लिखा है, शी क्यों नहीं आता कहीं भी। तो क्योंकि हमारा सारा लॉ, कायदे, कानून एक मैस्कुलिन जेंडर को ध्यान में रख के बनाए जाते थे, तो इसलिए ये इंटरप्रिटेशन वाइज दिक्कत ना आए तो लॉ मेकर ने कानून बना दिया जीसीए और उसमें क्या लिख दिया कि कोई दूसरा कानून पढ़ते वक्त अगर वहां पर वर्ड मैस्कुलिन जेंडर का आपको इस्तेमाल मिलता है तो उसके अंदर आप फेमिनिन को मान लेना इंक्लूडेड। तो इवन दो कंपनीज एक्ट बनाने वाले ने यहां पर लिखा ही जरूर है, पर इसमें शी भी इंक्लूडेड माना जाएगा, और वो बात हमने जीसीए में लिख डाली ताकि ये इंटरप्रिटेशन जब हम इनकम टैक्स में करें, जीएसटी में करें, कहीं भी हमें दिक्कत ना आए, हर एक्ट के अंदर ही विल इंक्लूड शी। तो इस टाइप की कुछ जनरल जनरल बातें जनरल क्लॉजेज एक्ट करेगा, इसलिए उसका नाम है जीसीए। तो ये बच्चों हमारा अदर लॉज में तीसरा टॉपिक रहेगा जो हम पढ़ने वाले हैं। तो अदर लॉज का पहला टॉपिक हमारा क्या था? इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, दूसरा आ गया था नेगोशिएबल, तीसरा आपका आ गया GCA, and the last topic of your CA inter का syllabus that is termed as interpretation of statutes. तो सर ये कौन सा कानून है? तो बच्चों ये एक ऐसा टॉपिक है आपके सिलेबस में जो कोई एक्ट नहीं है, इसमें बस आप सीखोगे एक्ट को इंटरप्रेट करना। यहां पर आपको कानून को इंटरप्रेट करना सिखाया जाता है, इंटरप्रिटेशन की कुछ टर्म्स या कुछ मीनिंग्स। तो ये कोई कानून नहीं है, यहां पर हम कुछ जनरल बातें पढ़ते हैं कि जब कोई एक्ट हम इंटरप्रेट कर रहे हैं तो वहां पर कुछ रूल्स हम अप्लाई करें, कुछ रूल्स ऑफ इंटरप्रिटेशन रहे, तो वो रूल्स हम यहां पढ़ने को सीखते हैं। तो ये कोई कानून नहीं है, मैं फिर से बता दूं, बस कानून को इंटरप्रेट करने का जरिया है। और ये वाला टॉपिक बच्चों स्पेसिफिकली हम अपने सिलेबस के सबसे लास्ट में पढ़ते हैं। क्यों? क्योंकि पूरे सिलेबस में हमारा फोकस इस चीज पर होगा कानून को इंटरप्रेट करना सीखना। क्योंकि एक बार अगर हम इंटरप्रिटेशन सीख जाएंगे तो जब आप इस चैप्टर पर सिलेबस के एंड में पहुंचोगे, इस चैप्टर की आधी से ज्यादा बातें आपको पहले से ही आती होंगी, आपको ये सब तो हमने पूरे सिलेबस में किया। तो इसलिए ये एक ऐसा टॉपिक है जो अलग से नहीं पढ़ाया जा सकता, इसको बस एक्सपीरियंस एंड प्रैक्टिस किया जा सकता है। तो पूरे बैच में हम इंटरप्रिटेशन करेंगे, ये टॉपिक ऑटोमेटिकली कवर हो जाएगा। तो बताओ ये छोटा सा सिलेबस है हमारा सौ नंबर का। तो this is your syllabus for CA inter law. तो कॉर्पोरेट लॉ 60 मार्क्स का, जहां पर आप कंपनीज एक्ट पढ़ेंगे, अदर लॉ 40 नंबर का, जहां पर आपको ये चार टॉपिक्स पढ़ने हैं। सिलेबस में किसी की कोई क्यूरियोसिटी या क्वेश्चन हो तो पूछ लो सिलेबस वाइज। चलो, तो बहुत आसान ये सिलेबस है, actually I am meaning it, बहुत इजी आपका ये पेपर रहने वाला है। तो लॉ का paper is going to be very very smooth. आते हैं बच्चों अगली बात पर कि सर ये पेपर तो 100 नंबर का है, 60-40 में डिवाइड पढ़ लेंगे, पेपर में टेस्ट कैसे होगा? पेपर में सारा पेपर हमें सब्जेक्टिव लिखना है? नहीं जी, हमारा इंस्टीट्यूट बहुत दयावान है बच्चों। आपका सिलेबस तो है 100 नंबर का, पर इंस्टीट्यूट क्या कह रहा है बच्चों, आपका काम आसान बनाने के लिए इस 100 में से सिर्फ आपका जो सब्जेक्टिव पेपर आएगा, जहां पर आपको सब्जेक्टिव आंसर्स लिखने होंगे, वो सिर्फ कितने का होगा? 70 नंबर का। तो सर बाकी 30, अरे नालायक हूं, ऑब्वियसली एमसीक्यू। तो हमारे इंस्टीट्यूट ने एक बहुत अच्छी बात क्या करी, उन्होंने आपका जो 100 मार्क्स का लॉ का पेपर है उसमें से 70% पेपर सब्जेक्टिव रखा है, 30% पेपर एमसीक्यू रखा है। और सर जब हम एमसीक्यूज के आंसर देंगे, क्या हमें अपने आंसर का रीजन या लॉजिक देना पड़ेगा? नहीं जी, क्योंकि वो 30 नंबर का पेपर जो आप लिख के आओगे उसके लिए आपको मिलती है ओएमआर शीट। गलती से भी वहां पर रीजनिंग लिख मत आना।
एक वो रिजेक्ट हो जाएगी शीट। वहां तो आपको बस सर्कल फिल करने होंगे, तो वहां पर आपको एक क्वेश्चन दिया जाएगा, चार ऑप्शन होंगे, सर्कल फिल करिए, पॉइंट मिल गया। तो जिन बच्चों को ये फियर होता है कि सर लॉ के आंसर्स कैसे लिखें, अगर आप एमसीक्यू में तीस बटा तीस स्कोर कर गए, या लेट सपोज एमसीक्यू में तीस में से पच्चीस स्कोर कर गए, तो बाकी के सत्तर में से कितना स्कोर करना होगा? और ये थोड़ा टफ है, कैलकुलेटर निकाल लो, नालायक हो। तीस में से पच्चीस आया तो पास होने के लिए सत्तर में से कितना चाहिए? पंद्रह। कितने बच्चे कह रहे पंद्रह? क्या हो गया, टफ क्वेश्चन है क्या? सही में टफ बना दिया तुमने। एमसीक्यू में तुम्हारे तीस में से पच्चीस आ गए, तो लॉ के पेपर में पास होने के लिए सत्तर में से कितने नंबर चाहिए? कितने बच्चे कह रहे पंद्रह। बच्चा अभी भी कॉन्फिडेंट नहीं है, मतलब लिटरली लाइव वालों यहाँ पर फिफ्टी परसेंट बच्चों की भी हैंड रेज नहीं है, बोल सब पंद्रह आ रहे हैं। जब मैं कह रहा हूँ हैंड रेज करो तो पता नहीं कुछ, अच्छा बच्चे ज्यादा लॉजिक में चले गए। ओहो बच्चे कैसे, मैं आपकी बात पकड़ी है, आपने साठ कहा था ना, साठ हमें लाने हैं, तो हमने माइंड में साठ फिट कर लिया, चलो बहुत अच्छे। तो लिटरली स्पीकिंग पंद्रह चाहिए, क्योंकि ओवरऑल आपको चालीस स्कोर करना है, तो सत्तर में से पास होने के लिए अगर चालीस भी एम कर रहे हो, क्या पंद्रह आ जाएंगे? इतना तो जी स्कोर कर ही लोगे। तो इसलिए मैं अगेन कह रहा हूं, लॉ के पेपर में पास होने का रिस्क बिल्कुल भूल जाओ, वो रिस्क कहीं भी नहीं है। ऑब्वियसली अगर आप डिसेंटली पढ़ाई करते हो तो minimum target other way round आप सिक्सटी लेकर चलिए, अचीवेबल है, बहुत इजीली अचीवेबल है। और ये एमसीक्यू आने के बाद लॉ में बच्चों के अस्सी पिचासी इतने भी आने लगे हैं, ठीक। तो बहुत बच्चे जिन्होंने एटी एंड अबव स्कोर किया हुआ है, तो दैट टारगेट इज अचीवेबल, ठीक। हाईएस्ट अगर मैं कहूं तो शायद स्टूडेंट के एटी नाइन गए थे, आज से शायद एक डेढ़ साल पहले एक स्टूडेंट ने एटी नाइन तो स्कोर किया था, तो वो नाइनटी एंड अबव का ड्रीम नंबर वो एक नंबर से वहां रह गया था। तो आपके पास वो अपॉर्चुनिटी है, आप चाहो तो नाइनटी एंड अबव भी स्कोर कर सकते हो। तो सौ नंबर का पेपर है बच्चों, तीस मार्क्स का एमसीक्यू आएगा और सत्तर नंबर का सब्जेक्टिव। अब बहुत टफ सवाल पूछने जा रहा हूं, ध्यान से आंसर करना। सब्जेक्टिव पेपर बच्चों सत्तर नंबर का है, तो सब्जेक्टिव पेपर में कंपनी लॉ का पोर्शन कितने नंबर का आता होगा? ये सब बड़ा टफ, आईएएस के पेपर में आया था सवाल, बताओ। सब्जेक्टिव पेपर सत्तर नंबर का है तो सत्तर नंबर में से कंपनी लॉ का पोर्शन कितने नंबर का होगा? ऑब्वियसली जी फोर्टी टू का। ठीक, तो आपका कंपनी लॉ का जो रफ वेटेज रहेगा फोर्टी टू मार्क्स का रहेगा, अदर लॉ का ऑब्वियसली आपका वेटेज ट्वेंटी एट मार्क्स का हो जाएगा। And same is the case with MCQ paper, company law में अट्ठारह नंबर का, अदर लॉ में बारह नंबर का। तो सिंपल सा मैथ्स है, ठीक। आपका सत्तर का सिक्सटी परसेंट कंपनी लॉ है, सत्तर का तीस परसेंट अदर लॉ है, तीस का सिक्सटी परसेंट आपका कंपनी लॉ है एंड तीस का फोर्टी परसेंट आपका अदर लॉ। तो ये बाइफर्केशन आपका रहने वाले, ये सब चीजें आपकी बुक में रहेंगे, तो आपको अलग से लिखने की कहीं भी कोई जरूरत नहीं है। तो चलिए, ये बच्चों हमारा पेपर रहने वाला है। और एमसीक्यूज के लिए कुछ इंपॉर्टेंट बातें, क्या एमसीक्यू में रीजनिंग देनी है? नहीं, सिर्फ सर्कल फिल करके आने हैं। सर तीस में से पच्चीस अच्छे से आते हैं, पांच नहीं आते तो क्या करूं?
तुक्का लगाऊं या ना लगाऊं? लगा देना। क्यों कि जी हमारा इंस्टीट्यूट और इससे ज्यादा क्या ही दयावान होगा बच्चों बताओ। कोई नेगेटिव मार्किंग तक नहीं रखी। इंस्टीट्यूट कह रहा है आंसर कर आओ, कोई नहीं, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो आपका जो एमसीक्यू बेस्ड पेपर है कोई नेगेटिव मार्किंग आपकी नहीं रहेगी, कोई रीजनिंग आपको देने की जरूरत नहीं है। वहां पर आपके कुछ केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यूज आ सकते हैं। Sir what is case study based MCQ? तो बच्चों एक तो एमसीक्यू होता है छोटा सा, तीन चार लाइन का क्वेश्चन है, आपको ऑप्शन दे दिए, टिक करके आओगे। कुछ एमसीक्यूज में आपको एक थोड़ी सी तीन चार पैराग्राफ की स्टोरी देगा और उस पर बेस्ड दो तीन क्वेश्चंस बनाकर दे देगा। तो उसे हम कह देते हैं केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यू, कि एक ही केस स्टडी में से दो तीन चार सवाल निकल करके आ रहे हैं। तो दोनों टाइप के एमसीक्यूज रहते हैं। जनरली आपके पेपर में जो एमसीक्यू आता है या तो एक नंबर वाला आता है या दो नंबर वाला आता है। तो वन या टू मार्क्स के एमसीक्यू आपको पेपर में देखने को मिलेंगे। और एक चीज का और खास ध्यान रखना, पेपर में आपको जो ओएमआर शीट मिलेगी उसमें आपको जो सर्कल फिल करना है किस चीज से करना है, पेंसिल से। गलती से भी वहां पर पेन का इस्तेमाल ना करें। कई बार होता है, मतलब ऑलमोस्ट हर अटेम्प्ट में मेरे साथ ये होता है कि अटेम्प्ट के बाद एक और बच्चे का तो मैसेज आता है, सर मैंने गलती से ना पेन से फिल कर दी है, कोई दिक्कत तो नहीं है? तो उस समय तो मैं कहता हूँ बेटा कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैं कहूंगा दिक्कत है तो वो टेंशन में आ जाएगा, पर दिक्कत हो सकती है, तो क्यों बेकार में पंगे लेने, अपना पेंसिल से आप अपनी ओएमआर शीट फिल करना। एंड लास्टली एक बात का और ध्यान रखना, जब आप पेपर लिखने जाओगे आपको एक तो सब्जेक्टिव का क्वेश्चन पेपर मिलेगा, एक ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन पेपर मिलेगा, एक सब्जेक्टिव की आंसर शीट मिलेगी और एक ऑब्जेक्टिव की आंसर शीट मिलेगी। तो क्या सब्जेक्टिव की आंसर शीट आप एग्जामिनर को सबमिट करेंगे? अरे सब्जेक्टिव की आंसर शीट न लाएगा, सबका आंसर नहीं आ रहा मैं इस चीज में। सब्जेक्टिव की आंसर शीट क्या एग्जामिनर को सबमिट करोगे? ऑब्जेक्टिव की करोगे? और साथ ही साथ ना ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन पेपर भी सबमिट कर देना। गलती से जो एमसीक्यू वाला क्वेश्चन पेपर है वो आप बाहर नहीं ला सकते, सब्जेक्टिव वाला आप ला सकते हैं, पर जो एमसीक्यू वाला क्वेश्चन पेपर होता है वो आपको अपने साथ बाहर लाना अलाउड नहीं है। वो एग्जामिनर आपको एग्जाम में बताएगा भी, बाकी आप ध्यान रखना कि वो एमसीक्यू वाला क्वेश्चन पेपर आपको बाहर लाना अलाउड नहीं होता, क्योंकि पास्ट में <laughs> मेरे एक दो नलायकों ने ये काम किया हुआ है। तो हमारे पास कुछ ऐसे पास्ट के अटेम्प्ट्स हैं जहां के हम, जिसके एमसीक्यू क्वेश्चंस भी हमारे पास अवेलेबल है, क्योंकि एक दो बच्चे गलती से वो एमसीक्यू का क्वेश्चन पेपर ले आए थे, तो उस केस में आपका पेपर रद्द हो सकता है बच्चों। तो ध्यान रखना एमसीक्यू का क्वेश्चन पेपर आप नहीं ला सकते, आप जो ला पाएंगे बाहर सिर्फ और सिर्फ सब्जेक्टिव वाला question paper you can carry. तो ये बच्चों हमारा सिलेबस है हंड्रेड मार्क्स का, इस तरीके से बाइफर्केटेड था, और पेपर में सेवेंटी टू थर्टी इस रेशियो में आपका पेपर जज किया जाएगा। और ये टारगेट हम अचीव कर पाए उसके लिए बच्चों हमारे टूल्स क्या रहने वाले हैं? तो बच्चों हमारे टूल्स रहेंगे चार। सबसे पहला तो आपको मिलेगी एक volume one, volume one of corporate law. इसके बाद आपको मिलेगी वॉल्यूम टू, बहुत टफ है गेस करना, इसमें क्या आता होगा, अदर लॉ। तो वॉल्यूम वन में आपको पूरा कंपनी लॉ मिलेगा, वॉल्यूम टू में आपको पूरा अदर लॉ कवर्ड मिलेगा, एंड इसके बाद आपको एक तीसरी बुक कौन सी मिल जाएगी, एमसीक्यूज की, एमसीक्यू बुकलेट, जहां पर आपकी एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करवाई जाएगी, क्योंकि आपके पेपर में तीस नंबर के क्योंकि एमसीक्यूज हैं तो वहां पर आपको एमसीक्यू के क्वेश्चंस मिलेंगे सबके, company as well as other law. तो सर जो सब्जेक्टिव क्वेश्चंस है उनका क्या?
तो बच्चों आपके जितने भी सब्जेक्टिव क्वेश्चंस है ना वो आपकी मेन बुक के अंदर ही कवर्ड है, ठीक। तो all that is part of your main book. और एक और सवाल जो बैच में बहुत ज्यादा पूछा जाएगा, 110% पूछा जाएगा, आज बता रहा हूं उसके बाद भी पूछा जाएगा कि सर क्या हमें इंस्टीट्यूट का स्टडी मैट करना है? बादल कह रहे सर तो ओएमआर आंसर शीट में ही होता है ना। हाँ जी बादल, हाँ जी, क्या इंस्टीट्यूट का स्टडी मैट आपको अलग से करना है? बता दो, बता दो, मैं ऐसे बुरा नहीं मानूंगा, मन में तो बता दो। नहीं चलिए, तो जी मेरी बड़ी सिंपल सी सोच है कि अगर मेरे से कोचिंग लेने के बाद तुम्हें इंस्टीट्यूट का स्टडी मैट अलग से पढ़ना पड़े, कोई कंटेंट अलग से पढ़ना पड़े, फिर कोचिंग का फायदा ही क्या है, ठीक। तो ध्यान रखना वो स्टडी मैट मैंने पढ़ा हुआ है, इंस्टीट्यूट के सारे पास्ट एग्जामिनेशन क्वेश्चन मैंने पढ़े हुए हैं, स्टडी मैट के सारे क्वेश्चन मैंने पढ़े हुए हैं, आरटीपी एमटीपी सारी मैंने पढ़ी हुई है, और उन सबको कंपाइल करके इस बुक के अंदर डाला हुआ है। और इसके अंदर आपको कुछ ना कुछ चीजें स्टडी मैट से इक्का दुक्का फालतू ही मिलेंगी, कम नहीं मिलेंगी, तो इसलिए आपको अलग से स्टडी मैट बिल्कुल भी रेफर करने की जरूरत नहीं है। अपनी आ, मतलब शौक के लिए करना चाह रहे हो कर लो, but it makes no sense कि आप अलग से वहां पर एफर्ट डालें। आपके जो वो एफर्ट है बेटर है आप अदर सब्जेक्ट्स पर डिवोट करो। तो इतना कॉन्फिडेंस मेरे पर रखना कि आपका सारा कंटेंट इस बुक के अंदर कवर्ड मिलेगा, क्योंकि शुरू में तो आपको लगता है ये भी कर लूं, ये भी कर लूं, ये भी कर लूं। जब पेपर से पंद्रह दिन रह जाते हैं, दस दिन रह जाते हैं, पांच दिन रह जाते हैं और पता है कल पेपर लिखना है, तो तुम्हारी संभाल में शायद यही बुक नहीं आएगी। तो इसलिए स्टार्टिंग में तो आप सोच ले तो सब कर लूंगा, पर अलग से कोई फायदा नहीं, क्योंकि वो सारी बातें ऑलरेडी कवर्ड है। कवर नहीं होती तो मैं कहता पढ़ लो, पर क्योंकि वो सब चीजें ऑलरेडी कवर्ड है, अलग से आपको इंस्टीट्यूट का कोई भी कंटेंट रेफर करने की जरूरत नहीं है। इक्का दुक्का चीजें होंगी, जैसे जो मई बाईस का पेपर आया था उसके क्वेश्चंस मैं कहूंगा हम अलग से प्रैक्टिस करेंगे, वो इस बुक में कवर्ड नहीं है, ठीक, क्योंकि बुक पहले बन गई थी। तो कुछ एक दो ऐसे आरटीपी एमटीपी या क्वेश्चन पेपर इक्का दुक्का होंगे जो हम अलग से कवर करते हुए चलेंगे, तो आपको अलग से कोई मेहनत नहीं करनी, आपको जो बस करना है जैसा जैसे हम क्लास में पढ़ते जाएं उसे रिवाइज करते चलना, टेस्ट देते चलना, आपका काम इतना है। तो ये बच्चों हमारे टूल्स रहने वाले हैं। पर सर आप कह रहे थे चार टूल्स हैं, तो बच्चा एक चौथा और आखिरी टूल आपको मिलेगा, and that is going to be our compact book, जिसमें आपका ये जो पहली दो बुक्स का जितना भी कंटेंट है या सिलेबस आपका जितना भी CA Inter Law का है वो अराउंड 50 पेजेस में समराइज्ड है। तो ये जो कॉम्पैक्ट बुक है इसमें आपका CA Inter Law का entire the complete syllabus has been summarised in 50 pages, ताकि एग्जाम के टाइम पर जब आपके पास बहुत लिमिटेड टाइम रह जाता है और आप फटाफट चीजों को ब्रशअप करना चाहो तो ये बुक आपकी उस चीज में हेल्प करेगी। तो यहाँ पर काफी चीजें समराइज्ड वे में आपके लिए लिखी गई हैं, सारा कंटेंट है but obviously in a summary में ना, तो ये आपको लास्ट मोमेंट पर हेल्प करेगा। पर लास्ट मोमेंट का ये मत, मतलब सोचना कि लास्ट मोमेंट पर ही पढ़ूंगा, बैच के साथ साथ थोड़ा रेफर करते हुए चलना ताकि बुक की हैबिट डल जाए, एंड में आके एकदम से बुक नहीं ना लगने लगे। तो ये चार बच्चों हमारे टूल्स रहने वाले हैं। तो ये चार किताबें आपको मिली होंगी या मिल भी जाएंगी, मैं दिखा भी दूं अगर मेरे पास हो। चलो तो हाँ, बस ये ये छोटी सी, ये छोटा सा सिलेबस है। ये वॉल्यूम वन आपका आ गया, दिख रही है सबको? चलो पतली से ये वॉल्यूम टू आ गया, लो भाई ये आपकी एमसी की बुकलेट आ गई, ये कॉम्पैक्ट आ गई, बस और क्या।
कोई सवाल क्या हो गया? ये तो पतली पतली बुक्स हैं, बहुत छोटा सिलेबस है तुम्हारा। विश्वास आप तो आ गया होगा भाई, इतना तो कर लोगे यार सौ नंबर के लिए CA Inter लेवल पर। चलो, तो दिस इज आवर सिलेबस। तो ये बच्चों हमारा सिलेबस रहने वाला है। तो आज की क्लास का हमारा पहला टारगेट तो यहां पर समाप्त होता है। कोई सवाल किसी के मन में हो पूछ लीजिए। हाँ जी, कोई सवाल वालो? हाँ जी, क्या बोलो बोलो, कोई नहीं। बहुत बढ़िया सर। बच्चा कह रहा सर कितने टारगेट है आज के? और क्लास की स्टार्टिंग में सबसे पहली बात मलाइक क्या बताई थी? यही बताई थी कितने टारगेट है, कितने थे? दो। पहला अचीव हो गया और दूसरा और अचीव हो जाएगा फिर आज की छुट्टी। देखो बिल्कुल मैं अपने ऐसे शब्दों पे बिल्कुल टिका रहूंगा। एक पत्थर की लकीर है, मैंने कहा दो टारगेट्स हैं, दो, तो तुम भी टिके रहना जब तक दूसरा टारगेट अचीव नहीं होता, तुम लोग भी नहीं जाओगे। ठीक, वो कितनी देर का तो वो तो तुम पे डिपेंड करता है ना, कितनी जल्दी चीजों को समझते हो, कितने क्वेश्चन आंसर आते हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा, तो वो तो आप लोगों पे भी काफी डिपेंड करता है। बादल कह रहे सर ऑनलाइन वालों के भी टेस्ट होंगे। यस, मैं एक चीज बता दूं, जो मेरे सामने फेस टू फेस बच्चे बैठे हैं, या जो बच्चा लाइव एट होम पढ़ रहा है, या जो बच्चा बाद में Google Drive PEN DRIVE से वाली क्लास देख रहा है, आप सब मेरे लिए बराबर हो। ठीक, तो ऐसा नहीं है कि मेरे लिए फेस टू फेस वाले ही सिर्फ स्टूडेंट्स हैं, यही स्पेशल है, तो मेरे लिए सब बराबर है, सबको साथ लेकर चलना वो मेरी जिम्मेवारी है, दैट इज माई रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो वो कैसे लेकर चलना है, कैसे आपके टेस्ट होंगे, तो वो सारी चीजें या सारी हेडेक मेरी है और वो प्लान्ड है, तो डोंट वरी, आप बस चलते चलो, हर किसी का ध्यान में रखूंगा। ऐसा नहीं होगा कि लाइव वाला नेग्लेक्ट हो गया, बाद में जीडीपीडी वाले हैं वो नेग्लेक्ट हो गए, तो इसलिए आप बिल्कुल भी टेंशन मत लेना। और क्योंकि जीडीपीडी स्टूडेंट्स की स्पेसिफिकली बात आई है, तो हमारे Google Drive PEN DRIVE students है, आज ही की क्लास में आप एक छोटा सा काम और कर लीजिए। आपकी स्क्रीन पर मैं एक नंबर लिख रहा हूं, वो नोट कर लीजिए, eight one three double zero two four three seven five. तो जो आपको बुक्स दिखाई है उसके ऑथर का ये नंबर है, कोई भी दिक्कत हो तो आप व्हाट्सएप पर अपने डाउट्स पूछ सकते हो। चलिए ठीक, तो ये एक व्हाट्सएप नंबर है। जो face to face and live students है, आपसे मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी कि आपके जो भी डाउट्स हो वो आप क्लास में ही पूछिएगा, व्हाट्सएप पर नहीं। ठीक, तो क्योंकि आपके पास क्लास के स्टार्टिंग में भी टाइम होगा, क्लास के एंड पर आप मुझे आधा घंटा, एक घंटा, दो घंटे भी रोक लेना, I will sit here and resolve the doubts. तो आप अपने डाउट्स प्रेफरेबली क्लास के अंदर रिजॉल्व करना, क्लास के बाहर अलग से व्हाट्सएप पर मत करना, क्योंकि मेरे लिए चीजों को हैंडल करना काफी टफ हो जाता है, क्योंकि मेरे पास डेली की कई बार पचास सौ क्वेरीज भी आ जाती है जो मेरे को अलग से आंसर करनी होती है, वो सारी जीडीपीडी स्टूडेंट्स की आती है। तो आपका क्वेरी अगर आप व्हाट्सएप पर पूछोगे मेरा काम भी टफ होगा और उतना प्रॉम्प्ट आंसर आपको नहीं मिल पाएगा, क्योंकि आंसर करने में हमें कभी एक दो घंटे का टाइम या कई बार एक एक दिन का टाइम भी लग जाता है, तो you will have to wait for that. तो बेटर है जितना बैच चल रहा है, बैच के दौरान आप फेस टू फेस ही डाउट्स पूछना, बैच के एंड में ऑब्वियसली आपके पास व्हाट्सएप का जरिया रहने वाला है, उस पर आप डाउट पूछ पाओगे। मोहम्मद हुसैन जी कह रहे हैं सर क्लास के बाद कैसे डाउट पूछ सकते हैं? तो जैसे तुमने ये मैसेज भेजा है, तो जैसे मैसेज भेजा है वैसे डाउट लिख के भेज देना भाई। तो आप ये डाउट टाइप कर देना Mohammad, I address the doubt, don't worry. तो आप यहाँ पे टाइप करके ही ऑब्वियसली आप डाउट भेज पाएंगे। डाउट बहुत कॉम्प्लेक्स होगा या मेरे को लग रहा है वहां पर हमें कॉल अरेंज करने की जरूरत है, तो वो कॉल भी हम अरेंज करेंगे, over the call we can discuss. चलिए।
बहुत टफ सवाल पूछ रहे हैं यूट्यूब के बच्चे, क्लास कैसे चलेगी? उसके फीस दोगे ना चल जाएगी। <laughs> तो वो सब के आंसर आपको मेरी टीम दे देगी भाई, डोंट वरी, आपके पास नंबर होंगे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। ओह लव फ्रॉम दुबई, चलिए थैंक यू शिवार्थ। और कोई डाउट तुम्हारे मन में रह गया हो तो भाई पूछ लो। चले फिर दूसरे टारगेट पर आ जाए, थोड़ा सा ऐसे बातचीत करनी है दो तीन मिनट की। मैं ऐसे कहता हूँ ना, बातचीत करो तो तुम मेरे से बात करके ऐसे शांत रहकर एक छोटा सा ब्रीदर अपने लिए कमा सकते हो कि चलो यार थोड़ी देर अब शांत हुए, दिमाग अप्लाई नहीं करना, वरना फिर मैं पढ़ाने लग जाऊंगा। बताओ फिर, करो बात करो मेरे से, मेरे से, ये थोड़ी ना अपने लग गए और सर खड़े हैं, ना ना, बातें करने का मतलब मेरे से करनी पड़ेंगी। सॉरी बताइए। हाँ जी, तो बियर रखा हुआ इन्होंने आपको, पर्सनल असिस्टेंट है क्या? ये कहना चाहती है, मैं बताऊंगा सर। बस हो गई बातें खत्म, चलें फिर आगे। चलो बहुत बढ़िया बातें करी तुमने, मजा आ गया। हरमीत कह रहा सर चलो ना नेक्स्ट टारगेट पर चलो जल्दी से, खत्म होगी क्लास, फिर बच्चा पूरा एक्साइटेड, चलो चले बच्चों। तो आज की क्लास का फिर दूसरे टारगेट पर हम आ जाते हैं, और दूसरा टारगेट हमारा क्या था, थोड़ा सा लॉ के बारे में जानना, ताकि वो जो हमारा फाउंडेशन में अगर गैप रहा हो, नहीं है तो बहुत अच्छे, रहा हो तो वो यहां पर फिल हो जाए। तो बच्चों अगर हम लॉ की बात करें तो सबसे पहला सवाल, और अब जेन्युइन वाला सवाल जिसका आपको पूरी सिंसेरिटी से आंसर करना, अगर मैं आपसे पूछूं, हमारे देश में अगर मैं लीगल पर्सपेक्टिव से या लॉ के पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूं, अगर मैं आपसे कहूं कि जी हमारे देश में सबसे बड़ी अथॉरिटी किस चीज की है, तो आप क्या बोलोगे कि जी हमारे देश में इससे बढ़कर कुछ भी नहीं है, everyone is answerable to this, हर किसी का सर इनके आगे आके झुक जाता है, तो क्या आंसर देना चाहेंगे? मिथु डोंट वरी, आपको सारे सवालों के जवाब मिलेंगे। एग्जाम में कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, जनरली आपके जो क्वेश्चन रहते हैं दो तीन चार पांच, कभी कभी छह नंबर के आ जाते हैं। बहुत इंस्टीट्यूट का मन हो तो आठ का बनाता है, वरना जनरली दो तीन चार पांच छह। डोंट वरी, हम पेपर पैटर्न सब डिस्कस करेंगे बाद में, उससे आपको आइडिया लगेगा। चलिए सवाल ये था, सबसे बड़ी अथॉरिटी हमारे देश में किसकी है? विधि ने एक आंसर लिख के भेजा है, वो कह रही है सर हमारे देश में सबसे बड़ी अथॉरिटी है supreme court, supreme court of India. Supreme court से बढ़कर कुछ भी नहीं है। सबसे पहली बात, अगर मैं सुप्रीम कोर्ट बोलूं तो सुप्रीम कोर्ट का एक और नाम रहता है, किसी को अगर आइडिया हो? बोलो बोलो, सही बोल रहा था, बहुत अच्छे, एपेक्स कोर्ट। एपेक्स का मतलब होता है टॉप नॉच, सुप्रीम मोस्ट। तो उन्होंने कहा जी इंडिया में सबसे बड़ी अथॉरिटी है सुप्रीम कोर्ट की। कितने बच्चे विधि के साथ या सुप्रीम कोर्ट के साथ जाना चाहेंगे? हाँ जी, सबसे बड़ी अथॉरिटी सुप्रीम कोर्ट की है, इनसे बढ़कर कुछ भी नहीं हो सकता। चलिए आई वुड से पांच छह बच्चे। चलो दूसरा आंसर जो आ रहा है वो आ रहा है सर सबसे बड़ी अथॉरिटी जो है वो है हमारी देश की पार्लियामेंट की।
दैट इज़ हमारे देश की संसद। संसद से बढ़कर सर कुछ भी नहीं है। कितने बच्चे जी पार्लियामेंट के साथ जाना चाहेंगे? हाँ जी, सबसे बड़ी अथॉरिटी हमारे देश में पार्लियामेंट की रहती होगी। अच्छा चलो वही आठ दस बच्चे। एक और आंसर आया, सर हमारे देश में सबसे बड़ी अथॉरिटी है गवर्नमेंट की। सरकार से बढ़कर जी हमारे देश में क्या होगा? सरकार का जो मन आती करती है, तो सबसे बड़ी अथॉरिटी तो सरकार की है जी। कितने बच्चे जी गवर्नमेंट के साथ हैं? भाई ने तीनों में हाथ रेस किया क्या? तुमने तीनों में किया ना? हाँ नलायक, ये दोगला है <laughs> पता नहीं अभी किसके साथ है। और क्या, चलिए जी, गवर्नमेंट के साथ कौन कौन है? कोई भी नहीं है सरकार के साथ। मोदी जी के साथ, सरकार कह रहे तो मोदी जी, तो मैंने नहीं लगा मोदी जी की अथॉरिटी सबसे बड़ी हमारे देश में, the prime minister of India Amit Shah, कोई अमित शाह के साथ हो? अच्छा, राहुल गांधी के साथ है बच्चा। अच्छा चलो, बच्चा मुकेश अंबानी पे आ गया, वाह, मजाक मजाक में कितनी डीप बातें करते जा रहे हो तो मैं। चलो तो जी कोई भी गवर्नमेंट या आ, मोदी जी के साथ नहीं है। मोदी जी बोल देता हो तो चलो उसमें मुकेश अंबानी और अमित शाह दोनों काउंट कर रहे हैं, तो किसी को भी नहीं लग रहा? नहीं। तो जिन बच्चों ने अगले सवाल पे तो बाद में जाएँगे कि बच्चे पार्लियामेंट के साथ कितने के थे कि पार्लियामेंट की अथॉरिटी सबसे बड़ी, तो क्या पार्लियामेंट और गवर्नमेंट एक ही नहीं है? डिफरेंस इनमें क्या? कौन बताना चाहेगा? कुछ कुछ ठीक है, चलो ठीक है, नॉट अप टू the mark पर ठीक है, आपने डिफरेंस बेसिक ठीक बताया। तो जी एक चीज का और ध्यान रखना, क्या पार्लियामेंट और गवर्नमेंट सेम है या इनमें कुछ डिफरेंस है? डिफरेंस रहता है। क्या डिफरेंस रहता है आज ही की क्लास में हम सीख लेंगे, पर ये दोनों टर्म्स अलग है। तो ये तीन हमने टर्म्स लिखी, इसके अलावा अच्छा हरमीत कह रहे सर मैं आम आदमी पार्टी के साथ हूं, चलो कोई नहीं जी, अभी आम आदमी पार्टी के पीछे तो सरकार लगी हुई है हमारी, चलो, क्योंकि हमारे देश में आपको पता है कुछ अथॉरिटीज है सीबीआई और ईडी के नाम की, वो डायरेक्ट किसके कंट्रोल में आती है? गवर्नमेंट के। मतलब उसमें जितने भी ऑफिसर्स वगैरह होते हैं, those are appointed by the central government. Officer को अपॉइंट करना, हटाना सब सरकार के हाथ में होता है। तो एक डिबेट भी उठी हुई है कि हाँ उनका शायद मिसयूज हो रहा है, चलो एनीवेज उस पर बाद में जाएँगे। तो एक और जवाब जो आया, सर सबसे बड़ी अथॉरिटी तो इसी की होगी, लॉ की, कॉन्स्टिट्यूशन पे बाद में, लॉ की जी। कितने बच्चे कह रहे सर कानून की अथॉरिटी सबसे बड़ी, law is the highest authority in our nation. चलो इसमें मैं कहूंगा ऑलमोस्ट दस पंद्रह या बीस परसेंट ऑफ द क्लास जा रही है कि जी कानून की अथॉरिटी सबसे बड़ी। एक और आंसर आया हुआ है पार्थ का कि सर हमारे देश में जो सबसे बड़ी अथॉरिटी वो तो है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की, इनसे बढ़कर तो जी कोई नहीं। कौन है प्रेसिडेंट?
चलो गुड गुड गुड, मैं एक्सपेक्ट कर रहा था रामनाथ कोविंद जी ना बोल दे आप। चलिए एनीवेज, एक आध बच्चा कभी कभी अब्दुल कलाम आज भी बोल देता है फ्लो फ्लो में। चलिए, तो obviously Draupadi Murmu ji, she is the current president. Almost एक महीना ही आज के दिन उन्हें हो गया है प्रेसिडेंट की तरह इलेक्ट हुए, and she is the youngest president of India, second women president of India, और इंडिपेंडेंट इंडिया में जन्म लेने वाली पहली प्रेसिडेंट है। तो काफी फैक्ट्स है उनके बारे में। तो इंडिपेंडेंट इंडिया में she is the first president जो इंडिपेंडेंट इंडिया में बॉर्न हुई थी, and that is why she is the youngest president as well. और इनकी अथॉरिटी के बिना तो बच्चों क्या हमारे देश में कानून बन सकता है? अपने बचपन में शायद कुछ पढ़ा होगा कि कानून अगर बनाना है तो बिल पर लास्ट में किसी के साइन चाहिए होते हैं। किसके? प्रेसिडेंट के। तो जी इनके साइन के बिना तो कानून भी नहीं बनता। And president is the first person या first citizen of our country. बताइए जी कितने बच्चे कह रहे हैं सर प्रेसिडेंट की अथॉरिटी ऑब्वियसली सबसे बड़ी? नहीं, चलो एक लास्ट और आंसर जो सबका आ रहा है, कितने बच्चे कह रहे हैं जी संविधान, that is the constitution of India, संविधान की अथॉरिटी सबसे बड़ी, संविधान से बढ़कर जी हमारे देश में कुछ भी नहीं है। कितने बच्चे इस आंसर के साथ हैं? तो I would say almost 50-60% of the class, the live students में भी almost I would say 50-60% students ने कहा, यूट्यूब पे भी काफी बच्चे कॉन्स्टिट्यूशन के साथ हैं। चलिए, तो कई बच्चों ने कहा जी संविधान। तो बच्चों अगर हम लीगल स्ट्रक्चर की बात करें और मैं आपसे पूछता हूं कि जी किसकी अथॉरिटी सबसे बड़ी, तो क्या सुप्रीम कोर्ट की अथॉरिटी हमारे देश में सबसे बड़ी है? The answer is no. क्या पार्लियामेंट की? The answer is no. क्या गवर्नमेंट की? The answer is no. क्या कानून की? The answer is no. And क्या प्रेसिडेंट की? Obviously the answer is no. तो आप में से मेजोरिटी बच्चों का आंसर ठीक है जी कि हमारे देश में अगर मैं कहूं सबसे बड़ी अथॉरिटी अगर किसी की है तो वो किसकी है? हमारे देश के संविधान की। संविधान से बढ़कर जी हमारे देश में कुछ भी नहीं है, नथिंग। क्योंकि हमारे देश में पार्लियामेंट होगी, हमारे देश में प्रेसिडेंट होंगे, हमारे देश में कानून होगा, हमारे देश में सुप्रीम कोर्ट होगा। ये सारी बातें लिखी कहां पर हुई हैं? संविधान। Each and every of these authority and person gets their authority from the constitution itself. ये सारी बातें हमारे संविधान में लिखी हुई है कि हमारा देश चलेगा कैसे, कौन कौन सी अथॉरिटीज हमारे देश में होगी। तो संविधान से बढ़कर जी हमारे देश में कुछ भी नहीं है। संविधान के आगे हर किसी का सर झुक जाएगा, संविधान से बढ़कर कुछ भी नहीं है। तो ध्यान रखना भाई, संविधान की अथॉरिटी हमेशा सबसे बड़ी रहती है। फिर एक और सवाल उठता है, संविधान बनाया किसने, और जिसने बनाया क्या उसकी अथॉरिटी संविधान से भी बड़ी? मैं कह रहा हूं संविधान की अथॉरिटी सबसे बड़ी, तो जिसने इसको बनाया उसकी अथॉरिटी तो उससे भी बड़ी होनी चाहिए ना, नहीं? तो जी जो संविधान बना रहा है, ऐसा तो नहीं है कि श्री कृष्ण जी धरती पर आए थे और कहा था लो इंडिया आपका कॉन्स्टिट्यूशन ये है, भगवान ने तो नहीं बना रखा, बनाया तो इंसानों ने ही है। तो हम कह तो रहे हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन की अथॉरिटी सबसे बड़ी, पर कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने वाले की अथॉरिटी तो उससे भी बड़ी होनी चाहिए। तो अगर मैं आपसे सवाल पूछूं जी संविधान बनाया किसने, तो किसने? हाँ भाई बताओ किसने? हाँ बताओ।
चलिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने, बी आर अंबेडकर जी ने, वेरी नाइस। हाँ जी, कितने बच्चे कह रहे सर बी आर अंबेडकर जी ने, डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने, उन्होंने हमारे देश का संविधान बनाया है, उन्होंने लिखा है। चलो कितने बच्चे कह रहे सर बी आर अंबेडकर जी ने वो संविधान लिखा, ऑब्वियसली उन्होंने हमारे देश का कॉन्स्टिट्यूशन लिखा था जी, बी आर अंबेडकर जी ने, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो उन्होंने हमारे देश का संविधान लिखा था और उन्होंने हमारे देश का संविधान लिखकर रेडी किस दिन कर दिया था? अच्छा चलो, हमारे देश में संविधान लागू कब से हुआ? कब से? 26 जनवरी 1950। कितने बच्चे कह रहे सर इस दिन हमारे देश का संविधान बना था या लागू हुआ था? सॉरी, लागू हुआ था। कितने बच्चे इसके साथ हैं? चलिए ऑब्वियसली यही वो दिन है जिस दिन हमारे देश में संविधान को लागू किया गया था। और इस दिन को हम कैसे सेलिब्रेट करते हैं? एज रिपब्लिक डे, क्योंकि इस दिन हमारा इंडिया बन गया था रिपब्लिक ऑफ इंडिया। तो दिस वाज द डे जब हमारा देश रिपब्लिक ऑफ इंडिया कहलाने लगा था और इसी दिन हमारा संविधान लागू हुआ था और इसको हम एक नेशनल हॉलिडे की तरह भी सेलिब्रेट करते हैं। तो इस दिन संविधान लागू हुआ था। तो आप देख पा रहे हैं संविधान का लागू होना कितना बड़ा इवेंट है कि इसके लिए हमने पूरे देश में नेशनल हॉलिडे भी रखा हुआ है। और इस दिन पूरी दुनिया में हम अपना शक्ति प्रदर्शन करते हैं कि हमारे देश का कल्चरल डाइवर्सिटी कितनी है, क्या पावर है आर्मी की, तो वो पूरी परेड भी निकाली जाती है। तो वो सब शो किया जाता है कि हाउ पावरफुल इंडिया इज। तो कॉन्स्टिट्यूशन जी लागू इस दिन हुआ था, बस बनकर थोड़ा सा पहले तैयार हो गया था। और कब तैयार हो गया था? 26 नवंबर 1949। तो बनकर इस दिन रेडी हो गया था, पर लागू 26 जनवरी 1950 से किया गया था। तो इस दिन टेक्निकली संविधान फोर्स में आया था। और जैसा आपने कहा, ये लिखने में सबसे बड़ा योगदान किसका रहा था? डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी का। तो क्या उनकी अथॉरिटी संविधान से भी बड़ी है? आंसर इज नो, क्योंकि जी बी आर अंबेडकर जी ने अपनी मर्जी से संविधान लिखा था या किसी ने उनको लिखने की अथॉरिटी दी होगी? किसी ने ऑथराइज किया होगा ना कि चलिए जी हम आपको अपॉइंट कर रहे हैं कि आप हमारे देश का संविधान लिखिए, तो उनको ये अथॉरिटी दी गई होगी। तो जिसने वो अथॉरिटी बी आर अंबेडकर जी को दी, क्या उसकी अथॉरिटी सबसे बड़ी होनी चाहिए? The answer is yes. और बच्चों बी आर अंबेडकर जी को वो अथॉरिटी किसने दी? हम सबने, हम सबने, that is the public of India. तो अगर आपसे कोई ये कहे जी संविधान से बढ़कर अगर हमारे देश में कुछ है तो हमारे देश की जनता है, क्योंकि हमारे देश की जनता ने ही हमारे देश का संविधान लिखा है। और ये बात इन्होंने बहुत अच्छे से आंसर करी, एक बार जोरदार तालियां हो जाए। आज तक किसी बैच में इस सवाल का जवाब नहीं आया था, फर्स्ट टाइम। और उन्होंने लॉजिक भी इतना अच्छा दिया कि हमारे संविधान में कुछ प्रियम्बल है, ठीक, प्रियम्बल जो हमारे संविधान का ऑब्जेक्टिव बताता है, वहां पर भी ये बात लिखी हुई है कि we the people of India, हमने मिलकर हमारे देश का संविधान बनाया है। तो हमारे देश में सबसे बड़ी अथॉरिटी जी हम सबकी है, क्योंकि हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री में रहते हैं, तो हमारे द्वारा ही ये देश चलता है, तो हमने ही संविधान लिखा। तो हम, हमने कब संविधान लिख दिया?
हैं? हमसे कौन पूछने आया था संविधान में क्या लिखना है? पूछा तुमसे किसी ने? तो बताओ तुमने कैसे संविधान लिखा? तो जी हमने कैसे संविधान लिखा, या हमारे देश की जनता हमारे देश का संविधान कैसे लिखती है, उसके लिए आपको इंडिया का पॉलिटिकल सिस्टम थोड़ा सा समझना होगा। तो मैं उस टॉपिक पर आपको लेकर जाने वाला हूं। और बच्चों अब जिस टॉपिक की शुरुआत हो रही है इसको स्टार्टिंग से बड़ा अटेंटिवली समझना, वरना आगे की बातें आपके लिए टफ होती जाएगी। तो शुरू से फोकस रखोगे तो things will be very easy. तो जी हमारे देश की जनता ने हमारे देश का संविधान कैसे लिखा समझते हैं। तो लेट्स सपोज बच्चों ये हमारा भारत देश है, और कृपया कोई मेरी ड्राइंग को ऑफेंसिव ना माने, ना ही मजाक उड़ाए, ठीक है। चलो ये हमारा भारत देश है जी। आज हमें अपने भारत देश के अंदर एक संविधान लागू करना है और हमने कहा ये संविधान क्या होगा, दैट इज हमारे देश में कौन कौन सी अथॉरिटीज होगी, क्या क्या चीजें संविधान में लिखनी है, ये सब हम अपने भारत देश की ही जनता से पूछेंगे, अपने सवा सौ करोड़ लोगों से ये बात पूछेंगे कि संविधान में क्या लिखा होना चाहिए। अब बच्चों क्या एक एक इंसान के पास जाकर उसका ओपिनियन लेना इज दैट प्रैक्टिकली पॉसिबल? सवा सौ करोड़ की आबादी है जी, हर इंसान के पास जाएंगे तो जितने मुंह उतने ओपिनियन है, पॉसिबल नहीं है, संविधान कभी बन ही नहीं पाएगा। तो उन्होंने इस चीज का शॉर्टकट कैसे निकाला? उन्होंने भारत को डिवाइड किया छोटे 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 टुकड़ों में। तो उन्होंने पूरे भारत के छोटे छोटे हिस्से किए, छोटे छोटे टुकड़े किए, इस तरीके से देश को छोटे छोटे टुकड़ों में किया गया डिवाइड। और यहां पर बच्चों हर टुकड़े में जितने भी लोग थे, हर टुकड़े में जितने भी लोग थे, उन्हें कहा गया कि आप सब मिलकर अपना एक रिप्रेजेंटेटिव करिए इलेक्ट। तो सबसे पहली बात, हमने अपने देश के छोटे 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 टुकड़े किए और ऐसे कितने टुकड़े हमने अपने देश के किए बच्चों, लगभग आप मान लेना साढ़े पांच सौ, ठीक, राउंड ऑफ में बोल रहा हूं, वैसे 545 है टू बी प्रिसाइज, पर आप मान लेना साढ़े पांच सौ। तो हमने अपने देश के ऐसे साढ़े पांच सौ टुकड़े किए, हर टुकड़े को हमने एक नाम दिया जिसको हम कहते हैं सीट। तो हर टुकड़े को हमने बोला सीट, और उस टुकड़े में जितने भी लोग थे उन लोगों से कहा कि आप अपना एक रिप्रेजेंटेटिव करिए इलेक्ट, और जो बात ये रिप्रेजेंटेटिव बोलेगा हम क्या मानेंगे, ये बात उस टुकड़े के सारे लोगों ने बोली है। तो ये सब लोग मिलके अपना एक रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट करते हैं और जो भी बात ये रिप्रेजेंटेटिव आगे रखता है हम मानते हैं कि रिप्रेजेंटेटिव अपनी सीट के सारे लोगों को रिप्रेजेंट कर रहा है। और इस तरीके से ये लोग इस रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं और इस रिप्रेजेंटेटिव को बच्चों हम नाम क्या दे देते हैं, किसी का आइडिया क्या बोलते हैं? एमपी, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। तो हर टुकड़े के लोग अपना एक रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट करते हैं जिसको हम बोलते हैं एमपी, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। और जी अगर ये रिप्रेजेंटेटिव इन लोगों को अच्छे से प्रेजेंट ना करे, इनकी बातों को आगे अच्छे से पेश ना करे, देश चलाने में अच्छे से सहयोग ना करे, तो क्या ये टुकड़े के लोग इस एमपी को चेंज भी कर सकते हैं?
अरे क्या कर सकते हैं? क्या एमपी चेंज होता होगा? यस, पर कितने सालों बाद यह मौका आपको मिलता है? पांच साल बाद। तो जी हर पांच साल पे इलेक्शंस होंगे, इन लोगों को मौका दिया जाएगा कि आप अपना जो वो रिप्रेजेंटेटिव है उसे चेंज कर सकते हैं। तो हर पांच साल पे वो मौका आपको मिलता है। तो बच्चों इस तरीके से इन लोगों ने एमपी का गठन किया और इस तरीके से बच्चों हमारे देश में लगभग साढ़े पांच सौ एमपीज किए गए इलेक्ट। और ये साढ़े पांच सौ वो लोग हैं जो पूरे देश की जनता को एक तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और इन साढ़े पांच सौ एमपीज को बच्चों कलेक्टिवली हमने क्या बोला? हमारे देश की, हमारे देश की लोकसभा, हमारे देश की लोकसभा, लोकसभा या इसको हम कह सकते हैं हाउस ऑफ पीपल, क्योंकि यहां पर जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनको अपॉइंट किसने किया है? हमारे देश के लोगों ने, पीपल ने, या हमारे देश के लोगों ने। That is why it is termed as Lok Sabha या हाउस ऑफ पीपल। तो इस तरीके से साढ़े पांच सौ एमपीज इलेक्ट किए गए और हमारे देश में लोकसभा का गठन किया गया। तो ये लोकसभा में जितने भी एमपीज बैठे बच्चों, हम सबको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हम सबकी आवाज ये लोग हैं हमारे देश में, हमारी सारी बातें ये लोग उठाते हैं। पर अगर आपको एक चीज और बताओ, लोकसभा जैसे शायद एक और सभा है हमारे देश में, राज्यसभा। राज्यसभा को इंग्लिश में क्या कह देते हैं? काउंसिल ऑफ स्टेट्स। इसे क्या कह देते हैं? काउंसिल ऑफ स्टेट्स। बाकी एक और नाम है, लोकसभा को हम लोअर हाउस भी कह देते हैं, राज्यसभा को अपर हाउस भी बोल देते हैं, ठीक, वो भी आ जाता है। वैसे इसको बोला जाता है council of states, that is Rajya Sabha. तो एक तो बच्चों हमारे देश में है लोकसभा, दूसरी है हमारे देश में राज्यसभा। राज्यसभा में भी कुछ लोग अपॉइंटेड रहते हैं, यस, जो राज्यसभा में भी लोग अपॉइंटेड होते हैं बच्चों, उनको भी हम क्या बोलते हैं? उनको भी हम बोलते हैं एमपीज। ध्यान रखना, वो भी क्या कहलाते हैं? Member of parliament. Even they are called MP. और लगभग राज्यसभा में अगर मैं सीट्स की बात करूं, लगभग कितनी सीट्स हैं? ढाई सौ। ठीक, लगभग ढाई सौ सीट्स यहां पर आपको देखने को मिलती हैं। तो 250 सीट्स के अराउंड सीट्स आपको राज्यसभा में देखने को मिल जाती हैं। तो जो एक सवाल छोटा सा उठते हुए उठते हैं, sir, what is the difference between Lok Sabha and Rajya Sabha? इस तरीके से दो हाउस बने हुए हैं, तो लोकसभा और राज्यसभा में आपके हिसाब से क्या अंतर है? House of people and council of states. कोई बताना चाहेगा? हैंड रेज करके, हैंड रेज करके कौन बताना चाहेगा? माइक देना फटाफट, इधर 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 दो, दो पहले ले लो जी माइक एक बार, हैंड रेज कर दो। यस विधि, तभी मैंने अप्रोक्सीमेट आपको कहा था। हाँ जी,
Sir, the members of parliament are elected by the general public, while the members of Rajya
members of Lok Sabha are elected by the general public.
while the members of Rajya Sabha are elected by the uh, state government.
इन्होंने कहा जी member of Lok Sabha are elected by the public and members of Rajya Sabha are appointed by the state government. कितने बच्चे इनके आंसर के साथ हैं?
आप कुछ और ऐड करना चाहोगे? चलो माइक थोड़ा सा पास रखना प्लीज।
मेंबर्स ऑफ सर लोकसभा के जो मेंबर्स हैं वो हम डायरेक्टली अपॉइंट अपॉइंट करते हैं, बट राज्यसभा के मेंबर्स हैं वो स्टेट को जब हम इलेक्ट करते हैं वहाँ से।
हाँ, वही उन्होंने कहा ऑलमोस्ट। हाँ जी, तो ये कह रहे जी लोकसभा में मेंबर डायरेक्टली पब्लिक चुनती है, that is why it is house of people. पर राज्यसभा में जो एमपी है वो स्टेट द्वारा चुन के आता है, that is why it is council of states. कितने बच्चे इस आंसर के साथ हैं? तो नालायक को सभी इस आंसर के साथ रहे बिकॉज यही आंसर ठीक है। एक बार जोरदार ताली हो जाए, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। तो that is the basic difference between Lok Sabha and Rajya Sabha. Lok Sabha में बच्चों जो एमपीज होते हैं उनको हमारे देश की जनता डायरेक्टली चुनती है, हर पाँच साल में चुनाव होते हैं। पर जो राज्यसभा के एमपीज हैं उनको हम डायरेक्टली नहीं चुनते, इनडायरेक्टली तो चुनते हैं पर डायरेक्टली हमारे द्वारा चुनाव नहीं होता। तो सर उनका चुनाव होता कैसे है? तो बच्चों जब हमारा देश बनाया गया, हमारे देश में जो पॉलिटिकल सिस्टम लागू किया गया वो किया गया फेडरल सिस्टम। फेडरल सिस्टम का मतलब कि हमारा देश जी एक सरकार द्वारा अकेले नहीं चलाया जाएगा, हमारा देश चलाया जाएगा दो सरकारों द्वारा। एक सरकार जो सेंटर लेवल पर होती है, जिसे आप आपके देश की पार्लियामेंट कहकर लेट से रेफर कर सकते हो, पर सेंटर लेवल पर तो पार्लियामेंट है, पर आपको हर स्टेट लेवल पर क्या देखने को मिलती है बच्चों? स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली, जिसको आप उस स्टेट की विधानसभा भी बोल सकते हो। तो इसको हम कहते हैं फेडरल गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर, कि हमारा देश जो चलेगा इन दोनों द्वारा चलेगा। सेंट्रल लेवल पर पार्लियामेंट अपना काम करेगी, पर हर स्टेट लेवल पर भी आपको सरकारें देखने को मिलेंगी जिन्हें हम स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली बोलती हैं। और बच्चों ये जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली होगी इसमें भी क्या लोगों के रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट होते होंगे? यस, इधर भी इलेक्ट होते हैं। इनका इलेक्शन क्या जनता डायरेक्टली करती है? यस, इनका इलेक्शन हम डायरेक्टली करते हैं। और इन मेंबर्स को हम क्या बोलते होंगे? MLA, member of legislative assembly. तो that is a state legislative assembly, और उनके मेंबर को हम एमएलए बोलते हैं और उनका इलेक्शन हम करते हैं। तो बच्चों जब आप 18 के हो जाओगे, सारे बच्चे 18 के हैं? कोई हो 18 से नीचे? एक आध तो निकल जाता है, कोई भी नहीं? हाँ कह रहा हूँ एक दो कुछ बच्चे निकल जाते हैं। चलो अभी तो काफी सारे राइट्स है आप लोगों के पास। <laughs> चलो हाँ माइनर ही है ना, अभी तो बहुत सारे अधिकार है इनके पास, बच के रहना आप सब माइनर वालों से। चलिए एनीवेज, तो बच्चों जो आप 18 के जैसे ही हो जाते हो तो आप वोटिंग डालने का अधिकार एक्वायर करते हो हमारे देश में। तो जब आपको वोट डालने का अधिकार मिलता है, अगर आपको पता हो आपको दो बार वो अधिकार मिलता है। एक तो जब सेंटर के इलेक्शन होता है तब आप वोट डालते हो, पर कभी-कभी स्टेट के भी इलेक्शन होते हैं। जैसे आपने देश में प्रधानमंत्री जी को चुना तो वो सेंटर के इलेक्शन थे या स्टेट के इलेक्शन थे? पर जब आपने दिल्ली में केजरीवाल जी को चुना वो सेंटर के इलेक्शन थे, दिल्ली गवर्नमेंट के स्टेट इलेक्शन थे, स्टेट इलेक्शन। तो आप एमपी भी चुनते हो, जब आप एमपी चुनते हो तो आप लोकसभा वाला चुनते हो, और आप एमएलए भी चुनते हो, जब आप एमएलए चुनते हो तो आप जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है वहाँ उसको कर रहे हो इलेक्ट। तो ध्यान रखना हमारे देश में powers are divided between the centre as well as state, तो उनके बीच में पावर्स रहती हैं बाइफर्केटेड। एमएलए हमारे द्वारा पब्लिक द्वारा डायरेक्टली इलेक्ट होते हैं, लोकसभा के एमपी हमारे द्वारा डायरेक्टली इलेक्ट होते हैं, पर ये जो राज्यसभा के एमपी हैं बच्चों, ये कहां से चुन के आते हैं? ये चुन के आते हैं इन स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली से। तो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन है, जो राज्यसभा है उसमें हर स्टेट को कुछ सीट्स अलोकेट की हुई हैं, उन सीट्स पर जो एमपी आता है वो उस स्टेट द्वारा चुनकर आता है। तो बच्चों क्या आज के दिन हमारे देश की लोकसभा में किस पार्टी का राज चलता है? लोकसभा में अगर मैं राज कहूं, जी ये पार्टी राज करती है, इसकी मेजोरिटी तो किसकी है? बीजेपी। क्योंकि उन साढ़े पांच सौ सीटों पर बीजेपी ने, कांग्रेस ने और दूसरी पार्टीज ने अपने कैंडिडेट खड़े किए थे और हमारे देश की मेजोरिटी जनता ने कहा हमें बीजेपी वाले कैंडिडेट्स पसंद है तो हम उनको एमपी की तरह इलेक्ट कर रहे हैं। तो वहां पर बीजेपी की चलती है लोकसभा में, पूरा दबदबा बीजेपी का है। और बच्चों अगर बीजेपी को राज्यसभा में भी दबदबा बनाना है तो उन्हें क्या करना पड़ेगा? उन्हें क्या करना पड़ेगा? उन्हें धीरे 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 हर स्टेट के इलेक्शन जीतने पड़ेंगे। जैसे जैसे वो स्टेट्स के इलेक्शन जीतते जाएंगे और उनके पास स्टेट्स में मेजोरिटी आना स्टार्ट हो जाएगी, क्या वो राज्यसभा में भी फिर अपने एमपीज इलेक्ट करके भेज पाएंगे? The answer is yes. तो उनको राज्यसभा की मेजोरिटी एक्वायर करने के लिए ग्रेजुअली स्टेट्स इलेक्शन जीतना जरूरी है। जैसे जैसे जीतते जाएंगे राज्यसभा में उनके एमपीज आते जाएंगे। राज्यसभा में पांच साल में वोटिंग नहीं होती, वहां रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट होते हैं हर छह छह साल में, one third one third one third, इस तरीके से एमपीज रोटेट होते हैं। तो वहां का प्रोसीजर टोटली डिफरेंट है। पर इनडायरेक्टली अगर मैं कहूं तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये सारे लोग किसके द्वारा इलेक्ट किए जा रहे हैं? पब्लिक के द्वारा। तो that is why ji public का वोट बैंक इतना इंपॉर्टेंट है और इस तरीके से हमने अपने देश को डेमोक्रेटिक कंट्री की तरह चलाया है। तो ध्यान रखना, स्टेट लेवल पर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली हमारे द्वारा चुनी जाती है, सेंट्रल लेवल पर लोकसभा हमारे द्वारा डायरेक्टली इलेक्ट होती है और राज्यसभा स्टेट द्वारा हम इनडायरेक्टली भेजते हैं। तो पूरे देश में जो एमपी एमएलए हैं बच्चों, ये हमारे द्वारा अपॉइंट होते हैं और ये हमारी आवाज है। ये देश कैसे चला रहे, ये एक तरीके से हमारे कहने के हिसाब से देश चला रहे और इसके लिए हम सब इन एमपीज एमएलए को बहुत सारे परक्विजिट्स देते हैं। परक्विजिट्स एज इन बहुत अच्छी खासी सैलरी इनको मिलती है। लोकसभा राज्यसभा की कैंटीन में जितना सस्ता खाना मिलता है पूरे देश में आपको कहीं नहीं मिल सकता इतना लेविश फूड। वहां पे पांच रुपए दस रुपए के अंदर आपको पूरी थाली मिल जाती है। तो बहुत सारे बेनिफिट्स आप देते हैं, तो बहुत बेसिक में बेनिफिट्स आपको बता रहा हूं। आपको नौकर चाकर मिलेगा। हमारे देश में आप सिर्फ एक दिन के लिए, एक दिन के लिए एमपी एमएलए बन जाओ, सिर्फ one one day, only one day, आपकी लाइफ टाइम के लिए पेंशन बन जाएगी। आपको सिर्फ एक दिन एमपी बन के बेशक अगले दिन छोड़ देना, आपकी लाइफ टाइम की पेंशन बन जाएगी। तो ये सब बेनिफिट्स हम इन लोगों को देते हैं और इनसे एक्सपेक्ट करते हैं कि ये सब लोग हमारा देश अच्छे से चलाएंगे। तो दिस इज आवर एक्सपेक्टेशन. तो जब वो मीट नहीं होती, obviously as the people of India we are hurt, और इसलिए हम बार बार चेंज लाने की सोचते रहते हैं। तो ये एमपी हमारे कहे अनुसार देश को चलाते हैं और हमसे इस चीज के लिए पैसा भी लेते हैं। तो जी आज हमारे देश में जितना खर्चा होता है, क्या मोदी जी अपनी जेब से कर रहे हैं, पब्लिक के पैसे से कर रहे हैं? पब्लिक। पब्लिक से पैसा कैसा आता है? टैक्स के थ्रू। जी आज आप इस क्लास में बैठ के पढ़ना चाहते हो, इसके लिए भी आपको पहले सरकार को पैसा देना है, वरना आप ये क्लास नहीं ले सकते। कौन सा पैसा देना है सर? जीएसटी।
सरकार कह रही है जी आपको अगर ये वाली प्रोफेशनल सर्विसेज चाहिए ना कोचिंग की, you will have to pay GST. आपकी टोटल फीस का 18 टका सरकार लेके जाएगी, 18%, 18% will go to the government, और वो इस चीज का पैसा ले रहे हैं कि आप बस ये वाली सर्विसेज ले पाओ, दैट इज। तो आपको यहां पर जीएसटी पे करना पड़ता है, इनकम टैक्स पे करना पड़ता है। तो हमारा ये सारा पैसा बस जीएसटी आप सरकार को पे कर रहे हो, आपको फील क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि इनडायरेक्ट टैक्स है, लग तुम पे रहा है पर पे कौन कर रहा है तुम्हारे बिहाफ पर? हम सरकार के बिहाफ पर आईजीपी जमा कराती है। That is why it is indirect tax, कि आपके ऊपर इसका बर्डन तो है पर आपको ये फील नहीं हो रहा क्योंकि आपने जमा नहीं कराया। पर जैसे ही सीए बन के तुम कमाई करने लगोगे और जब तुम्हें इनकम टैक्स भरना पड़ेगा वो तुम्हें पक्का फील होगा, क्योंकि वो तुम कमाओगे और तुम्हारी जेब से ही जा रहा है, देन यू विल रियलाइज कि हाँ जी टैक्स कितना जाता है सरकार के पास। बहुत एक अच्छा टैक्स बैंक गवर्नमेंट के पास रहता है। हर मंथ सरकार कम से कम 1 लाख करोड़ से ऊपर का रेवेन्यू सिर्फ जीएसटी से लाती है। तो tax is one of the source. क्या और किसी तरीके से भी सरकार के पास पैसा आता है हमसे? और कैसे? फाइन एंड पेनल्टी जी, चल, चलान कर दो उससे आ जाएगा। फाइन पेनल्टी का पैसा है, ये सारे आप लॉस को तोड़ते हो, इनमें जो का, का, कायदे कानून है वो है। आज ईडी जितने भी लोगों के एसेट जब्त करती है कि ईडी ने 500 करोड़ की प्रॉपर्टी जब्त कर ली, वो पैसा ईडी का है, गवर्नमेंट के फंड में जाता है, गवर्नमेंट के पास जाता है। स्टैंप ड्यूटी आप पे करते हो घर खरीदने बेचने में, वो पैसा सरकार के पास जाता है। तो जी सरकार के पास आपसे पैसा निकलवाने के बहुत सोर्सेज है, सुबह से उठ तक शाम तक। अभी तो आप अर्निंग नहीं कर रहे हो तब भी आप सरकार को इतना टैक्स दे देते हो जिसका आपको अंदाजा भी नहीं होता। एक बहुत जगहों पर आप गवर्नमेंट को पैसा देते हो तो गवर्नमेंट के पास सोर्सेज ऑफ मनी बहुत है। और भी कोई पैसा है? पेट्रोल भराते हो, स्कूटी में भरवाए कभी? तो जब पेट्रोल भराओगे उसका भी पैसा सरकार के पास जाता है, एक्साइज तो जाएगी जाएगी। अपार्ट फ्रॉम दैट, जब वो कंपनी भारत पेट्रोलियम या इंडियन ऑयल आपके पेट्रोल पे प्रॉफिट कमाएगी, उसमें सबसे बड़ी शेयर होल्डर कौन है? सरकार, सरकारी कंपनी है जी। तो टैक्स का पैसा अलग देते हो, वो कंपनी जब प्रॉफिट कमा रही है वो सारा प्रॉफिट सरकार का अलग है, उस पर डिविडेंड बाद में जाएगा। तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली आप बहुत पैसा सरकार को देते हो विच यू नेवर रियलाइज, आपको नहीं पता चलता। आपको फील जनरली सिर्फ इनकम टैक्स होता है, पर आपकी जेब से बहुत पैसा आज के दिन भी गवर्नमेंट को जा रहा है, उसी से हमारा देश चलता है, वहीं से वो पैसा लाते हैं। तो बच्चों ये सारा पैसा अगर सरकार कलेक्ट करे और बाद में पता चले जी विजय माल्या लेकर उड़ गया, दर्द होगा? दुख तो होएगा जी। हमने अपनी मेहनत का पैसा सरकार को दिया था और एक्सपेक्ट किया था पैसा अच्छे से यूटिलाइज किया जाएगा, तब वो टैक्स पेयर की सवाल उठते हैं कि जी आपने टैक्स के पैसे का क्या किया। Anyways that is not our topic, let's come back to the topic. तो दिस इज हाउ बच्चों हमारे देश का पॉलिटिकल सिस्टम चलता है। स्टेट लेवल पर होती है स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, जैसे दिल्ली में है, यूपी में है, हरियाणा में, हरियाणा में खट्टर साहब है, यूपी में योगी जी हैं, यहां पर केजरीवाल जी हैं। हर स्टेट की अपनी अलग अलग सरकार है और सेंट्रल लेवल पे हमारी रहती है ये लोकसभा एंड राज्यसभा। तो बच्चों स्टेट लेवल पर तो हम बोलते थे स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, और सेंट्रल लेवल पर आपकी आ रही है लोकसभा, सेंट्रल लेवल पर आपकी आ रही है राज्यसभा, और इसी के अंदर आप एक और पर्सन को अगर ऐड कर दें that is the president of India. तो इन तीनों को मिलाकर हम हमारे देश की क्या बोलते हैं? पार्लियामेंट।
संसद। तो अगर आपसे कोई ये पूछे कि जी पार्लियामेंट में कौन कौन आता है, तो पार्लियामेंट में आती है आपकी Lok Sabha, Rajya Sabha plus the president of India, इन तीनों को मिलाकर हमारे देश की पार्लियामेंट बोला जाता है। तो सेंटर में पार्लियामेंट सारा काम करती है, स्टेट में स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली सारा काम करती है। तो इस तरीके से बच्चों हमने अपने देश की पार्लियामेंट का गठन किया था। उस पार्लियामेंट में बनाई गई थी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। उस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के हेड बनाया गया था डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी को, और तब जाकर उन्होंने हमारे देश का संविधान लिखा। सर एक छोटा सा डाउट, इंटरेस्टिंग है, बड़ा ध्यान से सुनना। हमने पार्लियामेंट बनाई, फिर पार्लियामेंट ने बी आर अंबेडकर जी को अपॉइंट किया, तब क्या बना? तो संविधान से पहले पार्लियामेंट कहां से आई? सवाल समझ में आया? हमने पार्लियामेंट बनाई, पार्लियामेंट ने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने बी आर अंबेडकर जी को अपॉइंट किया और फिर उन्होंने संविधान लिखकर हमारे देश में लागू किया। तो संविधान के अंदर ही लिखा हुआ है पार्लियामेंट होगी, तो ये वाली पार्लियामेंट कहां से आई? कितने बच्चों को सवाल समझ में आया? किसी को सवाल ना समझ में आया तो मैं सवाल रिपीट करूं। सवाल आ गया सबको समझ में? चलो चलो, सवाल ये है जी, मैंने कहा कि हमारे देश में कॉन्स्टिट्यूशन बनाया किसने? कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन बनाया डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने। उनको ये अथॉरिटी मिली कैसे? क्योंकि उन्हें कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का हेड बनाया गया। ये जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी ये कहां से गठित हुई? पार्लियामेंट के द्वारा। और बच्चों हमारे देश में पार्लियामेंट होगी ये बात लिखी कहां हुई है? तो सवाल ये फिर ये पार्लियामेंट कहां से आ गई? वेरी गुड, अंग्रेजों ने। तो बच्चों जब हमारे देश में अंग्रेज थे, ब्रिटिशर्स थे, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन से पहले हमारे देश में एक एक्ट पास किया था जिसे हम कहते थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, और उस एक्ट के तहत हमारे देश में पार्लियामेंट का गठन पहले ही हो चुका था और हमारे देश में इलेक्शंस पहले से ही उसी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के साथ होने स्टार्ट हो गए थे। तो कॉन्स्टिट्यूशन से पहले भी हमारे देश में पार्लियामेंट थी और वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट द्वारा हमारा देश चला करता था। पर जैसे ही उस पार्लियामेंट ने संविधान पास करा दिया तो 26 जनवरी 1950 को कॉन्स्टिट्यूशन हमारे देश में लागू हो गया और वो जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 था वो हमारे देश में हो गया रिपील या खत्म। तो वो कानून चला गया, फिर उसका काम पूरा हो गया था। आज के दिन हमारा देश चलता है संविधान के हिसाब से। तो दिस इज हाउ हम हमारे देश का संविधान चलाते हैं। तो यहां तक किसी को कोई भी डाउट हो तो प्लीज गो अहेड एंड आस्क, पर दिस इज हाउ हम सबने मिलकर हमारे देश का संविधान बनाया हुआ है। और सर क्या हमारे देश का संविधान जो बना था तब से अब तक वैसा ही है, संविधान भी चेंज हो जाता है? तो ध्यान रखना संविधान को भी आप ऑल्टर कर सकते हो, उसका भी प्रोसीजर होता है। ऐसा नहीं है कि कॉन्स्टिट्यूशन बन गया तो एज इट इज है, नहीं, over a period of time आप बदल सकते हो। फॉर एग्जांपल आप सीखोगे जब हमारे देश में जीएसटी आया था तब कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने की जरूरत पड़ी थी, क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जीएसटी लगाने की ऐसी पावर नहीं थी, तो तब संविधान बदला गया था, कुछ आर्टिकल्स यहां पर इंसर्ट किए गए थे। तो इस तरीके से बच्चों संविधान बना और हमने पार्लियामेंट का गठन किया और अल्टीमेटली उन्होंने बनाया संविधान। और बच्चों पार्लियामेंट में कौन कौन आता है प्लीज लास्ट टाइम बता दीजिए। लोकसभा और राज्यसभा और प्रेसिडेंट। पर जी पार्लियामेंट जैसी ही एक और टर्म होती है जिसको हम क्या बोलते हैं? गवर्नमेंट। अब अगर मैं आपसे सवाल पूछूं what is the difference between parliament and government, तो कौन बच्चा मुझे बता पाएगा?
ओपोजिशन बता पाएगी, वो तो खत्म होती जा रही है, <laughs> वो कैसे बताएगी? हाँ जी, कौन बताना चाहेगा पार्लियामेंट और गवर्नमेंट? एक ही बच्चे जवाब देगी क्या सारे? हाँ जी, भाई का खून खोला, माइक दो फटाफट। ऐसा कैसा होगा, मैं जवाब दूँगा। रुको रुको भाई, माइक आने दो भाई। हाँ जी, विधि कह रही सर बोरोड कॉन्स्टिट्यूशन है। ऑब्वियसली विधि, इतने साल अंग्रेजों ने हम पर राज किया तो हमारा सिस्टम उनसे इंस्पायर्ड तो होना ही था। किस भाई को गाने सुनने हैं? भाई कह रहा था, भाई गाने सुना दियो माइक। हाँ पीछे कोई कह रहा था ना आपको?
सर पार्लियामेंट में ओपोजिशन पार्टीज भी होती हैं एंड गवर्नमेंट में रूलिंग पार्टी होती है।
चलो, तो उन्होंने कहा सर जो पार्लियामेंट होती है ना, पार्लियामेंट आपने कहा लोकसभा राज्यसभा, लेट्स सपोज लोकसभा की साढ़े पांच सौ सीट है, तो यहाँ पर ये जो साढ़े पांच सौ सीट्स हैं इनमें कुछ लोग बीजेपी के होंगे, कुछ लोग कांग्रेस के होंगे, कुछ लोग हो सकते हैं आम आदमी पार्टी के, किसी और पार्टी के रहे। तो यहाँ पर आपको रूलिंग पार्टी भी देखने को मिलती है और यहाँ पर आपको ऑपोजिशन पार्टी भी देखने को मिलती है। अगर आपने कभी पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स देखी हो तो वहाँ पर सिर्फ मोदी जी बैठे होते हैं, सोनिया गांधी राहुल गांधी भी होते हैं। अरे होते हैं नहीं होते? होते हैं, उन्हें हम कहते हैं ऑपोजिशन, क्योंकि मैक्सिमम सीट्स पर तो बीजेपी वाले लोग जीत गए, पर कुछ सीट्स ऐसी थी जहाँ पर कांग्रेस जीती, कुछ सीट ऐसी थी जहाँ पर कोई दूसरी पार्टी जीती। तो जो पार्लियामेंट होती है उसमें रूलिंग पार्टी भी होती है और उसमें ऑपोजिशन पार्टी भी। अब यहाँ पर आपके लिए एक सवाल, ये जो साढ़े पांच सौ सीट है, लेट सपोज इसमें तीन सौ सीट पर बीजेपी जीत गई, तो अब सरकार किसकी होगी? बीजेपी की। क्या बीजेपी के ये तीन सौ के तीन सौ एमपीज को हम सरकार बोलेंगे? साढ़े पांच सौ में से तीन सौ एमपी, पार्लियामेंट का सिनेरियो सोचना, वहाँ पर बीजेपी के बैठे हैं, तो क्या उन तीन सौ एमपीज को हम गवर्नमेंट बोलेंगे? अगर आपसे पूछ लीजिए गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट आप किसको बोलते हो, तो क्या उन तीन सौ एमपीज को गवर्नमेंट बोला जाएगा या किसी और को? और अगर किसी और को तो किसको? माइक आपके पास ही है माइक? अक्षय भैया माइक फटाफट हैंड रेज कर लेना भाई, माइक जिसको चाहिए प्लीज। आप आंसर दे रहे हो, माइक लो ना यार। फिर
सर उसमें कैबिनेट भी होता है, कैबिनेट ऑफ मिनिस्टर्स।
किसमें कैबिनेट ऑफ मिनिस्टर्स होता है?
सर मतलब गवर्नमेंट में कैबिनेट ऑफ मिनिस्टर्स भी होगा और मतलब नॉर्मली जो रूलिंग पार्टी के बाकी मेंबर्स होंगे उनको हम गवर्नमेंट में नहीं गिनेंगे जब तक वो कैबिनेट में नहीं होंगे।
ऑपोजिशन क्या रूलिंग? अच्छा, रूलिंग के पार्टी के जो बाकी एमपीज हैं उनको आप काउंटिंग करो। बहुत अच्छा है, ताली हो जाए एक बार। वेरी वेल सेड, नाइस। तो इन्होंने क्या कहा सर, गवर्नमेंट के अंदर ना आपके ये तीन सौ के तीन सौ एमपीज नहीं आएँगे, ये तीन सौ के तीन सौ एमपी हैं किसके? बीजेपी के। पर इन तीन सौ के तीन सौ एमपीज को हम हमारे देश की सरकार नहीं बोलते। सरकार किसे बोला जाएगा? तो बच्चों हमारे देश को अब हम चलाए कैसे? पार्लियामेंट तो बन गई, पार्लियामेंट में बीजेपी के मेजोरिटी लोग आ गए, कांग्रेस के भी है, पर अब हमारा देश चले कैसे? तो हमारे देश को चलाने के लिए बच्चों एक मीटिंग बुलाई गई और ये कहा गया जी देश को अच्छे से चलाने के लिए, जैसे हम घर अच्छे से चलाते हैं तो घर चलाने के लिए हमारा फोकस किस चीज पे होता है कि जी हमारे ग्रोसरीज कैसे आएंगी, बिजली का बिल कितना होगा, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो हम अलग अलग फंक्शनल डिपार्टमेंट में अपने घर की चीजों को बाइफरकेट करते हैं। लाइकवाइज कंपनी कैसे चलाएं, तो कंपनी को फंक्शनल डिपार्टमेंट में बांटा जाता है कि जी एक परचेज डिपार्टमेंट होगा, एक एचआर डिपार्टमेंट होगा, एक आईटी डिपार्टमेंट होगा, एक मार्केटिंग डिपार्टमेंट होगा, और ये सारे लोग मिल करके कंपनी को चलाएंगे। लाइकवाइज हमारे देश को अच्छे से चलाने के लिए, इंडिया को अच्छे से चलाने के लिए इंडिया का बाइफर्केशन किया गया अलग अलग डिपार्टमेंट्स में कि अगर हमें इंडिया को अच्छे से चलाना है तो इंडिया में हमें किस किस चीज के ऊपर अच्छे से फोकस रखना चाहिए। क्या बच्चों हमें अपने देश का डिफेंस अच्छे से मजबूत करना चाहिए? डेफिनेटली, वरना आए दिन पता चलेगा पाकिस्तान या दूसरी नेबरिंग कंट्रीज हम पर अटैक कर रही है, तो हमारा डिफेंस मजबूत होना बड़ा जरूरी है। और देश को अच्छे से चलाने के लिए किस चीज पर आपके हिसाब से स्पेशल फोकस होना चाहिए? क्या फाइनेंस पे होना चाहिए? यस जी, कि हमारे देश में पैसा कहां से आएगा, उस पैसे को कहां खर्चना है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इससे देश का चलना डिपेंड करेगा। और किस चीज पे बच्चों? एक्सटर्नल अफेयर्स, कि जी हमारे देश के बाकी देशों के साथ संबंध कैसे रहेंगे, हमारा देश यूएसए से कैसे ट्रीटमेंट करेगा, पाकिस्तान के साथ कोई धंधा करना है या नहीं करना है, किस कंट्री के साथ हमें इन्वॉल्व होना है, रशिया से ऑयल खरीदे या ना खरीदे, तो एक्सटर्नल अफेयर्स हमें अपने देश का स्ट्रांग रखना बड़ा जरूरी है। पता चला रशिया से ऑयल खरीदा, यूएस से बुरा मान गया, यूएसए से कोई ट्रांजेक्शन करी, यूके बुरा मान गया, तो सबके साथ हमें अपने एक्सटर्नल रिलेशन स्ट्रांग रखने बड़े जरूरी है। तो वो एक्सटर्नल अफेयर्स का हमने डिपार्टमेंट में नेट नेट, इस तरीके से हमने अपने देश के बहुत सारे फंक्शनल डिपार्टमेंट्स का किया गठन, और हमने अपने देश के फंक्शनल डिपार्टमेंट्स इस तरीके से बनाए, और ये डिपार्टमेंट सारे के सारे जो थे इनको एक नाम दिया गया, क्या? मिनिस्ट्री। इसे क्या बोला गया? Ministry. Ministry of defence, ministry of finance, ministry of external affairs, ministry of home affairs. तो इस तरीके से अलग अलग फंक्शनल डिपार्टमेंट बनाए गए, और हर डिपार्टमेंट में बच्चों टॉप नॉच, या उस डिपार्टमेंट को क्या बोला गया? मिनिस्ट्री। और इस डिपार्टमेंट में बच्चों टॉप नॉच कौन होता है? फॉर एग्जाम्पल अगर मिनिस्टर या मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की मैं बात करूं तो इस मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को अच्छे से चलाने के लिए यहां पर हेड अपॉइंट किया गया किसको? मिनिस्टर को, जिसको हम क्या कह देते हैं? फाइनेंस मिनिस्टर। तो बच्चों ये फंक्शनल डिपार्टमेंट अच्छे से चलें, इसके लिए इन डिपार्टमेंट्स में हर डिपार्टमेंट का एक एक मिनिस्टर अपॉइंट किया गया। For example minister of finance की अगर हम बात करें तो कौन है? निर्मला सीतारमन जी। अगर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की बात करें कौन है जी? अमित शाह जी। ठीक, तो इस तरीके से अलग अलग मिनिस्टर किए गए नियुक्त। और बच्चों ये जो सारे मिनिस्टर्स हैं जैसे निर्मला सीतारमन जी, अमित शाह, ये सारे मिनिस्टर चुन के कहां से आते होंगे? कहां से आते होंगे? उन 300 एमपीज में से। तो जैसे ही बीजेपी इलेक्शन जीती और पार्लियामेंट में उनके 300 लोग बैठे हैं, अब एमपीज के बीच में इंटरनल एक टसल स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि अब हर एमपी नेता बनना चाहेगा और हर एमपी चाहेगा कि जी वो मिनिस्टर बने और मंत्री पद की शपथ ले। दैट इज जो मंत्री पद की शपथ होती है वो हर किसी को नहीं मिलती, हर नेता लीगल सेंस में मिनिस्टर नहीं होता। तो यहां पर जो एमपी बैठा है उसे मिनिस्टर बनने के लिए बीजेपी के अंदर इंटरनली स्ट्रगल करना पड़ेगा ताकि उसे कोई मिनिस्ट्री मिल पाए और वो मिनिस्टर कहला पाए। तो हमने इस तरीके से देश के फंक्शनल डिपार्टमेंट्स बनाए।
हर डिपार्टमेंट में एक मिनिस्टर अपॉइंट किया और वो उस मिनिस्ट्री का हेड होगा और ये सारे मिनिस्टर्स अपना काम अच्छे से कर रहे हैं या नहीं, तो इन सब मिनिस्टर्स पर नजर रखने के लिए हमने अपने देश में एक और मिनिस्टर कर दिया अपॉइंट, जिसको हम क्या बोलते हैं? Prime minister. And that is why prime minister is such a big post in our country, क्योंकि हमारे देश को चलाने के लिए जो इतने सारे मिनिस्ट्रीज बनी, उन मिनिस्ट्रीज में जो हेड मिनिस्टर है उसके ऊपर आते हैं प्राइम मिनिस्टर, और हर मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को होता है answerable. And that is why PM is such a big post. And who is the prime minister of India, बता दो। नालायक को सबका आंसर इसमें भी नहीं आ रहा है, हद हो गई। Who is the prime minister of India? Shri Narendra Modi ji. तो he is the prime minister of India और सारे मिनिस्टर्स उनके सुपरविजन में रहते हैं और दैट इज वाई इतनी बड़ी पोस्ट है। और बच्चों इन सारे मिनिस्टर्स को हम क्या कह देते हैं हमारे देश की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, या जैसा भाई ने कहा इसको शॉर्ट में हम क्या भी बोल देते हैं, कैबिनेट। तो इसको आप कैबिनेट बोल सकते हो या आप कह सकते हो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। और इसमें फिर से अगर मैं प्रेसिडेंट को क्लब कर दूं तो ये कैबिनेट या प्रेसिडेंट मिल करके क्या कहलाते हैं हमारे देश की सेंट्रल गवर्नमेंट। तो this is the meaning of the term government. तो हमेशा ध्यान रखना, पार्लियामेंट में कौन कौन आता है? लोकसभा, राज्यसभा एंड प्रेसिडेंट। फिर पार्लियामेंट में जो रूलिंग पार्टी होती है वो अपनी एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बनाती है और अपने रिप्रेजेंटेटिव उस पर इलेक्ट करती है। तो ये जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बना, इनको कलेक्टिवली हम क्या कहते हैं? हमारे देश की सरकार। तो ये हमारे देश की टेक्निकली सेंट्रल गवर्नमेंट या गवर्नमेंट कहलाती है। This is how government works. और जस्ट फॉर नॉलेज एक बात बता दूं, इन मिनिस्ट्रीज में बच्चों टॉप पर कौन होता है? उस मिनिस्ट्री का रिस्पेक्टिव मिनिस्टर। तो अगर आपको इस मिनिस्ट्री के टॉप पर पहुंचना है तो आपको क्या करना पड़ेगा? इलेक्शन लड़ना पड़ेगा। ठीक, बीजेपी का पार्ट बनो, किसी पार्टी का पार्ट बनो, इलेक्शन लड़ो और कैबिनेट में पहुंचो, तब जाके आप मंत्री बन सकते हो। पर बच्चों इस मिनिस्ट्री में एक और पर्सन टॉप पर होता है जिसको हम क्या कहते हैं? उस मिनिस्ट्री का सेक्रेटरी। और ये जो सेक्रेटरी वाली पोस्ट होती है ना, ये वाली पोस्ट बच्चों इलेक्शन से नहीं आती। ये अगर आपको बनना है तो आपको यूपीएससी के एग्जाम्स क्लियर करना है, जिनको हम ब्यूरोक्रेट्स बोलते हैं हमारे देश में। आपको अगर सेक्रेटरी लेवल पर किसी मिनिस्ट्री में पहुंचना है तो वहां पर आप अपने कैलिबर पर पहुंच सकते हो। आपको यूपी सॉरी यूपीएससी के एग्जाम क्लियर करने पड़ेंगे, गवर्नमेंट आपको मिनिस्ट्रीज में अलोकेट करेगी और धीरे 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 प्रमोट होकर आप उस मिनिस्ट्री के सेक्रेटरी बन सकते हो। और बच्चों क्या ये मिनिस्टर हो सकता है पांच साल के बाद बदल जाए? क्या हो सकता है पांच साल के बाद बदल जाए? पर क्या ये सेक्रेटरी पांच साल के बाद बदलेगा? नहीं जी, वहां आप अपने कैलिबर से पहुंचो, वो परमानेंट है। एक तो हर मिनिस्ट्री में नेता टॉप पर होता है और ब्यूरोक्रेसी की अगर हम बात करें तो सेक्रेटरी टॉप पर होता है। तो वहां सेक्रेटरी की पोजीशन आ जाती है जो आईएएस यूपीएससी के द्वारा आता है, बाकी आपका नेता रहता है। पर ये council of minister plus president को हम कहते हैं हमारे देश की सेंट्रल गवर्नमेंट। तो हमेशा ध्यान रखना, लास्ट टाइम अगर आप रिपीट करो, पार्लियामेंट में बच्चों कौन कौन आता है? सबका आंसर आना चाहिए, कौन कौन आता है? लोकसभा, राज्यसभा एंड प्रेसिडेंट। लोकसभा में सिर्फ रूलिंग पार्टी होती है, ऑपोजिशन पार्टी भी होती है, दोनों होती हैं। तो लोकसभा में जो रूलिंग पार्टी है, क्या उसके सारे के सारे एमपीज को हम सरकार बोलेंगे? नहीं जी। तो अगर हम सरकार कहेंगे जी सेंट्रल गवर्नमेंट में कौन कौन आता है, तो आप क्या कहोगे, कौन आएगा? Council of ministers plus प्रेसिडेंट। तो यहाँ पे आ जाएंगे जी हमारे council of ministers plus president. तो this is our country works. And बच्चों अगर मैं आपसे एक सवाल और पूछूं कि हमारे देश में जो कानून है, कानून कौन बनाता है, पार्लियामेंट या गवर्नमेंट? अगर किसी कानून की बात करी जाए तो who is the legislative organ of our country? तो बच्चों कानून कौन बनाता है? मे बी वैसे तो आप सबने आंसर किया बहुत अच्छे, ये शायद आप स्ट्रेट अवे आंसर ना कर पाते, पर कानून बनता कैसे ये आप सबको पता है। क्योंकि आज अगर हमारे देश में हमें कोई भी एक्ट बनाना है तो वो एक्ट सीधा बनता है, पहले कुछ और बनता है। पहले क्या बनता है? एक बिल बनता है। उस बिल को हम कहां से पास कराते हैं और फाइनली किसके साइन कराते हैं, और वो क्या बन जाएगा? तो एक्ट बनाया किसने? पार्लियामेंट ने, लोकसभा ने साइन किया, राज्यसभा ने अप्रूव दिया और प्रेसिडेंट के साइन हुए। तो आप ये चीज बचपन से सीखते आ रहे हो, तो ध्यान रखना कभी भी अगर आपसे कोई ये पूछ ले कि हमारे देश में कानून कौन बनाता है, तो कानून बनाने वाला ऑर्गन है parliament. That is parliament is the legislative organ of our country. इन्होंने सारे कानून, जितने भी कानून हमारे देश में है, पार्लियामेंट द्वारा बनते हैं, तो पार्लियामेंट ने वो कानून बनाए हैं, तो that is the legislative organ. और बच्चों एक और ऑर्गन है जो हमारे देश में कानून बना सकता है पार्लियामेंट के साथ, क्योंकि जो पार्लियामेंट कानून बनाती है वो तो किसके लिए बनाती है? पूरे भारत के लिए। पर क्या किसी स्टेट के लिए ऐसा हो सकता है कि स्टेट का कानून कुछ अलग हो? यस, वो कौन बनाती होगी? State legislative assembly. तो पूरे इंडिया के लिए कानून बनाना है तो पार्लियामेंट आप बनाना, किसी स्टेट के लिए कानून बनाना है तो स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली बना देगी। तो बच्चों सवाल उठता है फिर ये गवर्नमेंट क्या करती है, मोदी जी क्या करते हैं, ये सारे मंत्री क्या करते हैं? उस कानून को चलाते हैं। पार्लियामेंट ने उन्हें जो कानून बनाकर दिया, फॉर एग्जांपल पार्लियामेंट ने इनकम टैक्स एक्ट पास कर दिया और कहा लो सरकार हमने आपको इनकम टैक्स बनाकर दे दिया, अब उस कानून के द्वारा टैक्स कलेक्ट करना यह काम अब सरकार का है कि हर इंसान अच्छे से टैक्स पे कर रहा हो, नहीं कर रहा हो तो उसके अगेंस्ट पेनल्टी प्रोसिक्यूशन लॉन्च करना, यह सारा काम अब गवर्नमेंट करेगी। नेट नेट गवर्नमेंट हमारे देश में क्या कहलाती है? एग्जीक्यूटिव ऑर्गन। तो ध्यान रखना, parliament is the one that makes law and government is the one that executes law. तो पार्लियामेंट को हम बोलते हैं लेजिस्लेटिव ऑर्गन, गवर्नमेंट को हम बोलते हैं एग्जीक्यूटिव ऑर्गन। स्टेट लेवल पर बच्चों पार्लियामेंट का रिप्लेसमेंट कौन होता है? स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली। और गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट अगर मैं कहूं तो स्टेट गवर्नमेंट में कौन आते हैं? तो जैसे सेंटर में मंत्री होते हैं और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होता है, लाइकवाइज स्टेट में भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होता है। तो स्टेट में भी क्या आ जाएगा आपका? Council of minister plus president की जगह बस आ जाते हैं गवर्नर। तो पैरेलल वही सिस्टम फॉलो होता है। तो ध्यान रखना, parliament is the legislative organ, government is the executive organ. और बच्चों हमारा जो पूरा लीगल एंड पॉलिटिकल सिस्टम है वो तीन पिलर्स पर टिका हुआ है।
एक तो है लेजिस्लेटिव, जो कानून बनाती है, लेजिस्लेटिव ऑर्गन है कौन? पार्लियामेंट। एक जो उस कानून को एग्जीक्यूट करती है, ये कौन है? गवर्नमेंट। और बच्चों तीसरा और आखिरी पिलर जिस पे हमारा पूरा सिस्टम टिका हुआ है is the one that interprets law. तो parliament was the one which made the law, government is the one which is executing the law. पर उस कानून को एनफोर्स करने या इंटरप्रेट करने में अगर कभी भी दिक्कत आ जाए तो ये तीसरा ऑर्गन हमारी हेल्प करता है, कौन? जुडिशरी, आप कह सकते हो हमारे देश के कोर्ट्स, जिसमें आपके supreme court, high court, session court, etcetera etcetera, ये सारे कोर्ट्स अपना रोल प्ले करते हैं। और ये तीन चीजें हैं बच्चों जिसपे हमारे पूरे के पूरे देश का एक लीगल सिस्टम टिका हुआ है। That is how law is made and followed in our country. तो ध्यान रखना, कोई भी कानून पढ़ने से पहले आपको ये जानना बड़ा जरूरी होता है कि लॉ बनता क्यों है। तो इन सबको बच्चों ये कानून बनाने की और चलाने की अथॉरिटी मिलती कहां से है? ये सारी बातें कहां लिखी होगी कि ये कानून बनाएंगे? संविधान। और संविधान बनाया किसने है? हम सबने इनडायरेक्टली। तो आज अगर आप रेड लाइट जंप कर जाओ तो आप पुलिस वाले को क्या ये कह सकते हो मैं तो 2000 का चालान पे नहीं कर रहा, डेमोक्रेटिक कंट्री है, to the people, for the people, by the people, तो मैं नहीं पे करता, डेमोक्रेटिक कंट्री है ना। तो क्या कह पाओगे? नहीं। पुलिस वाला क्या कहेगा? अरे डेमोक्रेटिक है पर तुमने ही तो कानून बनवाया है, तुम्ही ने तो कहा है कि हमारे देश में अगर कोई रेड लाइट जंप करेगा तो जी 2000 का फाइन चाहिए, तो ये कानून आप लोगों ने बना रखा है, तो मैं, मेरे हाथ बंधे हुए क्योंकि मेरे को तो आप ही ने कहा है कि ये चालान कट करो, क्योंकि हमें एक सोसाइटी को अच्छे से चलाने के लिए लॉ बनाना जरूरी होता है। फॉर एग्जाम्पल बच्चों, आप सब यहां पर फीस पे कर दो और सारी फीस आने के बाद मैं कहूं बेटा मैं तो कोचिंग नहीं दे रहा, कर लो क्या करोगे? तो क्या करोगे? केस करोगे। केस फाइल करने की अथॉरिटी कहां से मिलेगी? कॉन्ट्रैक्ट एक्ट। अगर हमारे देश में एक कानून होता ही नहीं तो क्या आप अपना पैसा वसूल कर पाते? सीधे सीधे तरीके से तो नहीं, बाकी तुम्हारा भरोसा नहीं है, सीधे सीधे तरीके से तो नहीं कर पाते। तो इसलिए एक सोसाइटी को या कंट्री को अच्छे से चलाने के लिए कानून जरूरी है, क्योंकि हर कोई ऑनेस्ट नहीं होता। आपको हमेशा कुछ ना कुछ ऐसे एलिमेंट्स मिलेंगे जहां पर कोई ना कोई केओस क्रिएट हो सकते हैं। That is why we need law. और इस तरीके से हमने संविधान द्वारा अपनी पार्लियामेंट को कानून बनाने की, सरकार को कानून चलाने की और जुडिशरी को कानून इंटरप्रेट करने की पावर दे रखी है। ठक्कर, सॉरी हर्षल, आपका जो सवाल है सर, मैंने एक और वर्ड सुना हुआ है ऑर्डिनेंस, वो क्या होता है? डोंट वरी, जब टाइम आएगा मैं आपको बताऊंगा, अभी ऑर्डिनेंस का समय नहीं आया, जस्ट फॉर नॉलेज बस इतना मान लेना। ऑर्डिनेंस एक ऐसा जरिया है कि जब पार्लियामेंट कई बार सेशन में नहीं होती, फॉर एग्जांपल पार्लियामेंट सेशन में काम करती है, तब इमरजेंसी बेसिस पर अगर हमें कोई कानून बनाना पड़ता है तब हम ऑर्डिनेंस पास कर लेते हैं। बाकी जब पॉइंट आएगा डिटेल में मैं आपको बताऊंगा, अभी नहीं। चलिए, तो ये बच्चों हमारे तीन ऑर्गन है जिसपे हमारा पूरा पॉलिटिकल सिस्टम टिका हुआ है। And just to understand it better, एक छोटी सी वीडियो भी है, देखना चाहोगे? नहीं? जैसे तुम्हारी श्रद्धा, बताओ। बच्चा क्या दिखाओ।
तीन वीडियो हैं, उसमें हम कुछ स्किप भी कर सकते हैं। एक वीडियो में तो आपको ये जितनी बातें मैंने बताई है सारी बातें रिपीट हो जाएंगी कि पॉलिटिकल सिस्टम क्या है। फिर दो वीडियोस में आपको पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स देखने को मिलेगी, एक जिसमें राहुल गांधी जी कुछ कह रहे हैं और उस पर फिर मोदी जी ने कुछ रिएक्शन दिया। पहले कौन सी देखनी है? पहले राहुल गांधी, बिग बड़े फैन है बच्चे क्लास में। चलो चलो, तो पहले तुम राहुल गांधी जी की,
आपके अंदर मेरे लिए नफरत है,
तो जैसा मैंने कहा बच्चों, ये आप जो वीडियो देख रहे हो पार्लियामेंट की वीडियो है, this is the video of the parliament. तो पार्लियामेंट में आपकी रूलिंग पार्टी भी है, ऑपोजिशन पार्टी भी है, नेट नेट जिस जिस सीट पर कोई जीत के आएगा वो सब आते हैं। तो यहां पर आपको हर टाइप के एमपीज देखने को मिलेंगे, रूलिंग पार्टी वाले दैट इज मोदी जी भी यहां पर हैं और ऑपोजिशन पार्टी वाले भी राहुल गांधी जी भी यहां पर हैं। तो सारे पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं और सारे कायदे कानून पार्लियामेंट द्वारा बनते हैं, तो हर कायदे कानून में ऑपोजिशन का भी से रहेगा, तो इनका भी अपना रोल रहता है। एनीवेज सुन लो क्या कह रहे हैं।
आपके
और ये वीडियो 2019 में जब इलेक्शंस हुए थे सेंटर के, उससे पहले की वीडियो है। अब अगले इलेक्शन कब होंगे सेंटर के? मतलब तुम्हें मोदी जी को दोबारा लाना या नहीं लाना कब डिसाइड करोगे? 2024। तो आप सब भी तब तक होपफुली वोट डालने लायक हो जाओगे। तो 2024 में आपके वो इलेक्शंस होंगे, आप चाहो तो अपने एरिया के एमपीज को बदल सकते हो, तो आपको जो पार्टी अच्छी लगे आप अपने एरिया के उस एमपी को वोट डाल पाओगे। एनीवेज,
अंदर मेरे लिए गुस्सा है, आपके लिए मैं पप्पू हूं, आपके लिए, आपके लिए मैं अलग अलग गाली दे सकते हो, मगर मेरे अंदर आपके खिलाफ इतना सा भी गुस्सा, इतना सा भी क्रोध, इतनी सी भी नफरत नहीं है। मैं कांग्रेस हूं और ये सब कांग्रेस है, और कांग्रेस ने और इस भावना ने इस देश को बनाया है। इस बात को आप कभी मत भूलिए। और ये भावना आप सबके अंदर है और इस भावना को मैं आप सबके अंदर से निकालूंगा, एक एक करके मैं आपके अंदर से, आपके अंदर जो प्यार है उसको निकालूंगा और आप सबको कांग्रेस में बदलूंगा। धन्यवाद, नमस्कार।
Yes, Nirmala ji. No, this is not, no, this is not necessary. No. Nirmala ji.
तो this is how our parliament looks. इन सबको किसने अपॉइंट करके भेजा हुआ है? हमें नहीं तो भेजा है, और कौन भेजेगा? तो हम सबने इनको भेजा हुआ है। तो ये राहुल गांधी जी की स्पीच थी पार्लियामेंट में। ये स्पीच जब हुई उसके बाद लगभग 15-20 मिनट का ब्रेक हुआ था, फिर मोदी जी ने इसके ऊपर अपना रिएक्शन दिया। सुनना चाहोगे? मतलब वाई मोदी जी को इतना जबरदस्त नेता क्यों कहा जाता है? आप इस स्पीच से समझ जाओगे कि उन्होंने कितनी विटीनेस से इसको डिफेंड किया और क्या बोला, सुनते हैं।
मोदी हटाओ। और आप और मैं हैरान हूं आज सुबह तो, मैं तो हैरान हूं आज सुबह भी कि अभी तो चर्चा प्रारंभ हुई थी, मतदान नहीं हुआ था, जय पराजय का फैसला नहीं हुआ था, फिर भी जिनको यहाँ पहुंचने की उत्साह है, उठो उठो उठो। न यहाँ कोई उठा सकता है न बिठा सकता है। सवा सौ करोड़ देशवासी बिठा सकते हैं, सवा सौ करोड़ देशवासी उठा सकते हैं।
तो ये मोदी जी का रिएक्शन है। और भी कुछ देखना चाहोगे? कुछ एमपीज देखना चाहोगे इलेक्टेड है हमारे द्वारा? चलो एक और छोटी सी वीडियो देख लें। ये कुछ एमपीज हैं जो हमारे द्वारा डायरेक्टली डायरेक्टली इलेक्टेड है।
असली बात समझिए, डांटिए मत लोगों को,
नाराज मत हुआ करिए और वो भी चेयर से।
ढीला ढकर काम मत करिए।
मैं मैं कह लूं अपनी बात madam please. I after I am not I am not I am not after I finish you can say.
Please, please, please.
How do you prove it? How do you disprove it? आप आंकड़े देंगे, हम आंकड़े देंगे।
इनको आप जानते होंगे, किरण खेर जी, ठीक, देखा होगा आपने इंडियाज गॉट टैलेंट पे या किसी मूवी वगैरह में देखा होगा। किसकी वाइफ है? अनुपम खेर जी की वाइफ है, ठीक है। तो ये भी एमपी है। कई बार एमपी कुछ पार्टीज फेमस फेसेस को एमपीज की तरह इलेक्ट कर देती है, वरना लोकसभा और राज्यसभा में ना कुछ सीट्स प्रेसिडेंट के लिए बुकड होती हैं कि आप कल्चर आर्ट के कुछ लोगों को वहां पर डायरेक्टली इलेक्ट कर सकते हो। तो प्रेसिडेंट द्वारा नॉमिनेट होकर भी कुछ लोग एमपी बन सकते हैं, तो कुछ सीट्स प्रेसिडेंट के लिए बुकड होती है। तो ये भी एक एमपी रही थी जी आपके, पढ़ लो, सुन लो क्या कहते
परसेप्शन ऐसा बना दीजिए जिससे लोगों को लगे हाँ बड़ी बहुत इंटॉलरेंस है।
Please, please.
गुस्सा नहीं करते।
Food grain production end year 265 million tons, 285 million tons.
हैं। If I am not wrong, budget का टाइम है जब बजट स्पीच पढ़ रही थी निर्मला जी।
Services real GVA growth, services sector.
करके मैं आपके अंदर से आपके अंदर जो प्यार है उसको निकालूंगा और आप सबको कांग्रेस में बदलूंगा।
चलो तो देख लो।
धन्यवाद, नमस्कार।
Yes, Nirmala ji. No, this is not necessary.
For this, I especially thank my leader, late Sri Srimati Sonia Gandhi ji, sorry, Indira Gandhi ji.
लोग कह रहे हैं ये जो उर-, पटेल है इसका क्या नाम है? उर्जित। अजीब अजीब नाम है, यानी पुराने अच्छे नाम से उनको सबका।
वो उचित।
आरबीआई गवर्नर
अरे बैठिए, मैं अभी आपको कुछ और पढ़ने के लिए दूँगी, आपको उछलने का काफी मौका मिलेगा।
नहीं, नाराज मत हो जाइए।
नहीं, नहीं, मैं आपसे कहना चाहता हूँ।
हाँ ठीक है, मगर समाप्त करिए।
मेरी सुनिए, नहीं गलत बात, मैं जाना चाहता हूँ।
वो- ये, ये नाराजगी की क्या बात है? बोलिए बोलिए बोलिए।
कई नेता थे, वे जेल में थे, भिखारी बन गया, बहुत बड़ा हमला हुआ है। दूसरे देखिए, मैं जो आनंद शर्मा जी ने बात कही।
राहुल जी का बर्थडे आज है, राहुल जी का बर्थडे आज है, कल है क्या? राहुल जी को भी मतलब वो हमारे मित्र है और आप जैसा एक अनुभवी आदमी है, आप ज्यादा हंसते नहीं है, लेकिन आप ज्यादा हंसते नहीं है, लेकिन मैं आपको हंसाऊंगा।
No member of the family ever faced any threat from.
Please shut up. Please,
What?
Please, I, I, no, no, sit down, sit down, sit down, sit down.
Subramanian Swamy ji, I will continue
चलो जी, और इन सबको इलेक्ट किसने किया हुआ है फिर से? हमने भेजा, तो हमने ये रिप्रेजेंटेटिव अपने लिए चुन रखे हैं। तो these are all our representatives, ये हमें इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। पार्लियामेंट में जी पैसे भी फेंके गए हैं कई बार, पार्लियामेंट में आपको बहुत बहुत चीजें होती दिखेंगी। तो ये हमारे देश की संसद कहलाती है और ये हमारे देश को इस तरीके से चला रहे हैं। तो जितना भी हमने अभी तक पढ़ा है उसको समराइज करने के लिए एक छोटी सी वीडियो है, वो भी आप देख लीजिए, जिससे आपको पूरा सिस्टम फिर एक बार ब्रशअप हो जाएगा।
हम में से कई लोगों को इलेक्शन के बेसिक चीजों की, जो कि एक वोटर को पता होनी चाहिए, उनकी पूरी जानकारी नहीं है। आज हम इन्हीं चीजों को डिस्कस करेंगे जो कि एक एलिजिबल वोटर को वोट देने से पहले जरूर पता होनी चाहिए। जैसे जिस इलेक्शन में हम वोट देने जा रहे हैं उसका प्रोसेस क्या है। इलेक्शन प्रोसेस को जानने से पहले हम बेसिकली समझ लेते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के स्ट्रक्चर के बारे में। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन यानी भारत का संविधान फेडरल सिस्टम को फॉलो करता है। फेडरल सिस्टम के अकॉर्डिंग इंडिया में दो टाइप की गवर्नमेंट होती है, central government and state government. पहले बात करते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की। इंडियन पार्लियामेंट मतलब भारतीय संसद। Parliament of India is supreme legislative body of Republic of India. मतलब parliament of India two houses से मिलकर बनता है, Rajya Sabha upper house and Lok Sabha lower house. Parliament अपने इन दो हाउसेज की मदद से लॉ यानी कानून बनाता है और लॉज पार्लियामेंट से पास होने के बाद प्रेसिडेंट के द्वारा उसको पूरे देश में लागू कर दिया जाता है। According to the constitution of India, Rajya Sabha में मैक्सिमम 250 मेंबर्स हो सकते हैं
President change हो गए, वो ध्यान रखना बस। वीडियो थोड़ी सी पुरानी है। President now is Draupadi Murmu ji, वो ध्यान रखना बस।
And current laws and provision के हिसाब से इसमें 245 मेंबर्स हैं एंड वहीं लोकसभा में मैक्सिमम 552 मेंबर्स हो सकते हैं एंड करंटली इसमें 545 सीट्स हैं। तो ये सारे मेंबर्स संसद भवन यानी द हाउस ऑफ पार्लियामेंट जो कि दिल्ली में है उसमें मीटिंग करते हैं एंड लॉज से रिलेटेड डिस्कशन करते हैं। ये मीटिंग्स प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के अंडर होती है, जिनके पास इस मीटिंग को बुलाने और रद्द करने के राइट्स होते हैं। तो ये हमने समझा कि बेसिकली पार्लियामेंट होती क्या है, बट हमारा मेन फोकस है कि ये जो पार्लियामेंट मेंबर्स है इनका चुनाव कैसे होता है। तो इस टॉपिक से हम आ जाते हैं हमारे मेन टॉपिक पर, types of elections in India. तो बेसिकली थ्री टाइप्स के इलेक्शंस होते हैं, जनरल इलेक्शंस यानी Lok Sabha elections, Rajya Sabha elections and state assembly elections.
लोकसभा इलेक्शंस की बात करें तो इसके इलेक्शंस हर पाँच साल में होते हैं एंड इसके मेंबर्स को डायरेक्टली वोटिंग करके भारत के लोगों द्वारा चुना जाता है। इस पर्पज के लिए जैसा मैंने बताया कि करंटली 545 सीट्स हैं, जिसमें से दो सीट्स एंग्लो इंडियन कम्युनिटी को प्रेसिडेंट ऑफ़ इंडिया नॉमिनेट करते हैं तो बची सिर्फ़ 543 सीट्स जिनके लिए वोटिंग होती है। तो इन सीट्स को हर एक स्टेट को अलग अलग एरिया में डिवाइड करके नंबर ऑफ़ सीट्स एलोकेट कर दी जाती हैं एंड हर एक स्टेट की लोकसभा सीट्स फिक्स्ड होती हैं, जो कि पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग डिवाइड की गई हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल 2014 जनरल इलेक्शन में दिल्ली में सात लोकसभा सीट्स थी एंड यूपी में सबसे ज़्यादा 80 सीट्स थी, क्यों यूपी की पॉपुलेशन सारी स्टेट में सबसे ज़्यादा है। अब इन सब सीट्स के अकॉर्डिंग हर एक एरिया से उस सीट के लिए कैंडिडेट्स खड़े होते हैं, जो कि अलग अलग पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं। वोटिंग होने के बाद जो भी पार्टी 50 परसेंट से ज़्यादा सीट्स जीत जाती है, उस पार्टी की सरकार बन जाती है। मतलब 543 सीट्स में से एक पार्टी को मेजोरिटी यानी बहुमत से जीतने के लिए 50 परसेंट से ज़्यादा सीट्स चाहिए होती हैं, जो कि होती है 272। फॉर एग्जांपल 2014 में बीजेपी ने लोकसभा में 282 सीट्स जीती थी एंड एनडीए से मिलकर टोटल 363 सीट्स, जिससे उनकी पार्टी जीत गई थी। उसके बाद जो विनिंग पार्टी का लीडर होता है वो प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट कर दिया जाता है। ये लोकसभा मेंबर्स जो मेजोरिटी में हैं वो वोटिंग करके प्राइम मिनिस्टर सिलेक्ट करते हैं। आने वाले लोकसभा इलेक्शंस अप्रैल एंड मई 2019 में होंगे। अब बात करते हैं अपर हाउस की यानी राज्यसभा की। राज्यसभा का इलेक्शन सिस्टम लोकसभा से बिल्कुल डिफरेंट होता है, क्योंकि जैसे लोकसभा के मेंबर्स को डायरेक्टली वोटिंग करके इलेक्ट किया जाता है, राज्यसभा के मेंबर्स को इनडायरेक्टली पब्लिक इलेक्ट करती है, जिसमें एमएलए वोट करके राज्यसभा के मेंबर्स को चूज़ करते हैं। राज्यसभा में 250 मेंबर्स होते हैं, जिसमें से 238 मेंबर्स को अलग अलग स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज के एमएलए इलेक्ट करते हैं और बाकी 12 मेंबर्स को प्रेसिडेंट ऑफ़ इंडिया अपॉइंट करते हैं। कंडीशन ये है कि इन 12 लोगों को आर्ट, साइंस, लिटरेचर या सोशल सर्विस में स्पेशल नॉलेज एंड एक्सपीरियंस होना चाहिए। For example Sachin Tendulkar and actress Rekha को 2012 में इसके अंडर नॉमिनेट किया गया था। हर एक स्टेट की राज्यसभा सीट्स फिक्स्ड होती हैं। एक स्टेट कितने राज्यसभा मेंबर्स भेज सकती है ये उसकी पॉपुलेशन पर डिपेंड करता है। हर राज्यसभा मेंबर छह साल तक के कार्यकाल में रहता है और इसमें वन थर्ड सीट्स के इलेक्शन हर दो साल में होते हैं। तो राज्यसभा के इलेक्शंस के लिए एमएलए यानी विधानसभा के मेंबर्स एसटीवी सिस्टम यानी सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम के ज़रिए राज्यसभा के मेंबर्स को चुनते हैं। ये एसटीवी सिस्टम थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है, अगर हम इसको अभी समझेंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए अभी के लिए हम इसे छोड़ देते हैं और हम चलते हैं अपने अगले पार्ट पर, जो है विधानसभा इलेक्शंस यानी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली। तो विधानसभा इलेक्शंस मतलब एक स्टेट में विधानसभा के मेंबर्स यानी एमएलएज को जनता वोटिंग करके इलेक्ट करती है। लोकसभा की तरह हर एक स्टेट की विधानसभा सीट्स भी फिक्स्ड होती हैं। अलग अलग पार्टीज़ के कैंडिडेट्स एक पर्टिकुलर स्टेट के अलग अलग एरियाज में इन एमएलएज की सीट्स के लिए चुनाव लड़ते हैं। इसके इलेक्शंस भी लोकसभा की तरह हर पाँच साल में होते हैं, बस डिफरेंस ये है कि इसमें अलग अलग स्टेट्स के इलेक्शंस अलग अलग टाइम पर होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अभी रिसेंटली सिर्फ़ छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, मिजोरम, राजस्थान एंड तेलंगाना के विधानसभा इलेक्शंस हुए थे। ऐसे ही अलग अलग टाइम पर हर एक स्टेट के पाँच साल के टाइम पीरियड के अंदर विधानसभा इलेक्शंस होते रहते हैं। तो सिंपली इलेक्शन के बाद जो भी पार्टी 50 परसेंट से ज्यादा सीट जीत जाती है उनकी पार्टी मेजोरिटी यानी बहुमत से जीत जाती है और उस स्टेट में उनकी सरकार बन जाती है और मेजोरिटी में इलेक्टेड एमएलए अपने लीडर को as a chief minister of the state choose करते हैं। यहाँ पे एक क्वेश्चन है कि अगर कोई भी पार्टी 50 परसेंट से ज्यादा वोट नहीं जीते तो क्या होगा?
क्या होगा भाई वैसे बताना चाहो तो, अगर कोई भी पार्टी ना जीते तो क्या होगा?
इसका एक एग्जाम्पल है 2013 में
इलेक्शन रद्द हो जाएँगे। अलायंस, वहाँ पे फिर हम गठबंधन की सरकार की कोशिश करते हैं कि दूसरी पार्टीज के साथ हमारा टाई अप हो पाए और फिर उस केस में हम सरकार बनाने की कोशिश करते हैं।
दिल्ली के विधानसभा इलेक्शंस, जिसमें टोटल 70 सीट्स हैं, जिसमें इलेक्शन के बाद बड़ी पार्टीज ने बीजेपी ने 31 सीट्स जीती थी, आम आदमी पार्टी ने 28 एंड कांग्रेस ने 8 सीट्स। पर जैसा यहाँ पे मेजोरिटी से जीतने के लिए 36 सीट्स चाहिए, तो इस वजह से बीजेपी बहुमत से सरकार नहीं बना पाई। तो यहाँ पे क्या होता है, पहली प्रेफरेंस होती है कि जिस पार्टी के पास सबसे ज्यादा सीट्स हैं वो किसी दूसरी पार्टी के साथ अलायंस यानी गठबंधन करके सरकार बना सकते हैं। बीजेपी को फर्स्ट प्रेफरेंस दी गई थी, पर वो किसी के साथ गठबंधन नहीं कर पाए। फिर आम आदमी पार्टी को सेकंड प्रेफरेंस मिली तो उन्होंने कांग्रेस के साथ अलायंस करके अपनी सरकार बना ली।
तो ये हुआ था दिल्ली में, अगर आपको ध्यान हो, आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस के साथ अलायंस किया था, तब बीजेपी ने बहुत ज्यादा अपोज किया, मीडिया ने बहुत अपोज किया कि आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस से टाई अप कर लिया। तब केजरीवाल जी ने कहा कि मैं अपना चीफ मिनिस्टर का पद छोड़ रहा हूँ, तो वो सीएम की तरह अपॉइंट हो गए थे। तो आई गेस बहुत रेयर ऐसा होता है कि किसी नेता ने अपना पद छोड़ दिया हो, तो उन्होंने कहा मैं अपना पद छोड़ रहा हूँ। फिर कोई ऑप्शन ही नहीं बचा क्योंकि कोई टाई अप नहीं हो रहा था। फिर दिल्ली में दोबारा से इलेक्शन हुए और अब की बार जब इलेक्शन हुए आम आदमी पार्टी क्लीन मेजोरिटी के साथ आई, फिर वो इजीली अपनी सरकार बना पाए, उन्हें गठबंधन पर रिलाई नहीं करना पड़ा।
तो अगर ऐसी सिचुएशन हो कि 50% से ज्यादा कोई पार्टी सीट्स ना जीते तो वो दूसरी पार्टी के साथ गठबंधन करके भी सरकार बना सकती है, जिसमें टर्म्स एंड कंडीशन डिफाइन हो जाती हैं।
चलिए, आई होप आपको एक क्लैरिटी मिल गई हो। This is the election process and this is how भी हमारे देश में लीगल सिस्टम वर्क। तो आपको एक छोटा सा हैंड आउट मिला होगा, उसमें भी ये बस बातें लिखी हुई हैं, वहाँ से और देख लेते हैं। फिर आप लोगों का ब्रेक, छुट्टी क्या अभी कहाँ से छुट्टी? चलिए, तो आपको जो हैंड आउट मिला होगा बच्चों, उसमें पेज नंबर एक फोर आ रहा होगा, जहाँ पर आपको हमारा स्ट्रक्चर दिख रहा होगा कि सरकार का स्ट्रक्चर कैसे काम करता है। तीन ऑर्गन्स हमारे देश में काम करते हैं। मैं एक बार रिपीट कर दूं, कोई लाइव स्टूडेंट जो कनेक्टेड है, आपके हैंड आउट Telegram चैनल से मिल जाएगा, C underscore law underscore Harsh Gupta. चलिए एनीवेज, तो बच्चों एक तो हमारे देश में आता है लेजिस्लेटिव ऑर्गन जो कानून बनाता है, that is it is the one that makes law. Centre level पर कानून बनाती है पार्लियामेंट, स्टेट लेवल पर कानून बनाती है स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली। दूसरा ऑर्गन आपका आ जाता है executive, that is the one that implements law. Centre level पर कानून इंप्लीमेंट करते हैं president plus council of minister, state level पर इंप्लीमेंट कर देते हैं governor plus council of minister. And finally अगर कानून को कभी इंटरप्रेट करना पड़े तो एक जुडिशियल ऑर्गन हमारे पास रहता है जहाँ पर आपके आ जाते हैं कोर्ट्स। तो इसीलिए बच्चों कोई भी कानून पढ़ने से पहले जानना बड़ा जरूरी है कि कानून हमारे देश में बना कैसे। तो this is how the structure of government works. अब तुम्हारे लिए आ रही है बच्चों दो चॉइसेस। कितने बच्चे कह रहे हैं सर ब्रेक दे दो, और कितने बच्चे कह रहे हैं सर पढ़ाओ अभी तो क्लास जल्दी छोड़ देना। नहीं, मैं तो तुम्हें चॉइस दे रहा हूं, मेरे को तो दोनों ओके हैं। कितने कह रहे हैं नहीं सर ब्रेक दे दो, जैसे हैंड आउट कंप्लीट हो जाएगा। और कितने बच्चे कह रहे हैं नहीं सर पढ़ा लो क्लास जल्दी छोड़ देना। डिवाइडेड है बच्चे, आज पहला दिन है ना तो मैं मेरे पे भरोसा नहीं हो पा रहा। चलो लास्ट टाइम मैं पूछ रहा हूँ कितने बच्चे कह रहे हैं सर पढ़ा दो अभी, बाद में जल्दी छोड़ देना। कितने कह रहे हैं नहीं नहीं सर ब्रेक दो, हमें ब्रेक चाहिए।
मानिक कह रहा सर कुछ भी जैसा आप सही समझो। चलो फिर तुम एक ब्रेक ले लो बाद में, वरना तुम मेरे को कहोगे। कोई नहीं कोई नहीं, छोटा सा ब्रेक दूंगा भाई, ज्यादा बड़ा तो नहीं। फोर थर्टी तक आप लोग ब्रेक लीजिए, मिलते हैं उसके बाद। अगर किसी के कोई डाउट्स है भाई, I am here, you can ask the doubts. Mithu कह रहे सर घर में ही हैं हम, पढ़ाओ जितना। हाँ तुम तो घर में हो नलायक, यहाँ तो बच्चे हैं, ये सुबह से आए हुए हैं यहाँ पे भाई, they deserve a break. हाँ बुक्स आपको नीचे से reception I guess yes books आ चुकी हैं, मिल जाएंगे। सिक्सटी टू दिया तो था। <laughs> हाँ, नीचे रिसेप्शन पे क्लास के बाद ले लेना बेटर है, अभी भीड़ लग जाएगी। विनय आपकी चैट दिख रही है मुझे, डोंट वरी। बीच में कई बार होता है आप मैसेज कर रहे होते हो तो मैं पढ़ा रहा हूँ, उस समय मैं शायद मिस कर जाऊँ मैसेज, तो आप दोबारा भेज दिया करिए। दिल्ली के इलेक्शंस का था, दिल्ली में इलेक्शन हुए थे क्योंकि सबने बहुत अपोज किया था कि आम आदमी पार्टी कह रही थी कि हम करप्ट नहीं हैं, हम किसी करप्ट के साथ हाथ भी नहीं मिलाएंगे। तो जब उन्होंने कांग्रेस के साथ हाथ मिलाया तो बीजेपी और मीडिया ने ये सवाल उठाया कि आप तो कह रहे थे आप करप्ट नहीं हो, आम आदमी हो, आप क्यों कांग्रेस के साथ मिल गए, आपसे एक्सपेक्टेड नहीं था। वो प्रेशर क्रिएट किया गया उन पर, दैट इज वाई उन्होंने कहा फिर मैं पद ही छोड़ रहा हूँ, दोबारा इलेक्शन कराओ। तो फिर दोबारा इलेक्शन हुए थे, तब वो जीत गई थी आम आदमी पार्टी। तो सबने इसको अप्रिशिएट किया कि उन्होंने अपनी पोस्ट छोड़ दी, तो पब्लिक ने और ज़्यादा सपोर्ट दिया। फिर तो वही सीएम रहते, पर इतनी क्लीन इमेज नहीं रह पाती ना, हर कोई इसी पे सवाल उठाता रहता है उनके लिए, तो उनके लिए काम करना मुश्किल हो जाता है। हम्म। तो हम एमएलए इलेक्ट करते हैं स्टेट में, फिर वो स्टेट्स अपने रिप्रेजेंटेटिव कहाँ भेजते हैं? हाँ, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली। फिर वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली राज्यसभा में एमपीज को भेजती है अपने रिप्रेजेंटेटिव। मानिक, MPs of Rajya Sabha elected by MLAs, yes you can say so. तो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली द्वारा एमपीज ऑफ राज्यसभा इलेक्ट होते हैं। मैं तो आई गेस आपके बुक्स डिस्पैच हो चुकी होंगी, वरना डोंट वरी मैं कल तक चैप्टर नंबर वन Telegram पर अपलोड कर दूंगा, उससे आपका काम फॉर द टाइमिंग चल जाएगा। शुरू में एक दो क्लास हमारी बिल्डिंग ब्लॉक्स रहती है, हम अपने बेसिक्स को कवर करेंगे। हाँ जी तो बोलो।
हाँ जी बच्चों, करें स्टार्ट? नहीं, बहुत हो गया आज के लिए। Thank you so much Ajay. छुट्टी कर दो, ये क्या बात है, दस मिनट के ब्रेक के बाद छुट्टी कर दो। चलो आज की क्लास के एंड तक तुम्हारी छुट्टी कर देंगे, ठीक, तुम्हारी छुट्टी हो जाएगी। हाँ जी बच्चों,
नहीं, पक्का छुट्टी हो जाएगी तुम्हारी।
नहीं चलो कुछ नहीं, जो सब आज के लिए जो अब हम सीखने वाले हैं, आज की क्लास में हमने जो भी सीखा है वो आपके पेपर में नहीं आएगा।
छुट्टी कर दो,
ठीक, ये क्या बात है, तक सीखा है जो अगले एक घंटे में हम सीखने वाले हैं, दिस विल नॉट बी एग्जाम, मतलब आज जो हमने टाइम डिवोट किया है इसमें से एक भी क्वेश्चन आपके पेपर में नहीं आएगा, तो इसको आपको रटना याद करना फ्रॉम द एग्जामिनेशन स्टैंडपॉइंट बिल्कुल भी नहीं करना।
आज की क्लास के बच्चों,
और ये सब चीजें हमारे लिए सीखनी बहुत जरूरी होती हैं, क्योंकि इनको सीखे बिना लॉ इंडिया में बनता कैसे और इसकी अथॉरिटी क्या है वो हम कभी भी समझ नहीं पाते।
पेपर में
मोरओवर पूरे सिलेबस में जब हम आगे बढ़ेंगे, फॉर एग्जांपल मैं आपको अगले एक घंटे सीखने वाले हैं, तो वहां पर मैं जगह जगह कहूंगा ये बात पार्लियामेंट ने लिखी है क्योंकि पार्लियामेंट ने ये एक्ट बनाया, इसमें से एक ये बात सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जीक्यूट करेगी, लॉ एग्जीक्यूशन की पावर एग्जामिनेशन स्टैंड।
आज रटना
तो मैं जब पूरे कानून में कभी पार्लियामेंट बोल रहा हूं, कभी सेंट्रल गवर्नमेंट बोल रहा हूं, क्योंकि इनको अगर आपको ये डिफरेंस क्लियर नहीं होगा, आप पूरे सिलेबस में लाइफ लॉन्ग पाओगे पेपर पार्लियामेंट पूरे सिलेबस में जब हम आगे बढ़ेंगे, फॉर एग्जांपल ये एक क्लास हम बिल्डिंग ब्लॉक्स बोलते हैं कि आपके जो पार्लियामेंट कवर हो जाए, क्योंकि और जिंदगी में आप कभी भी कोई भी कानून अगर सेंट्रल गवर्नमेंट आपको इन बेसिक्स में कभी रटना, ये बेसिक्स क्लियर होंगे फिर एग्जामिनेशन तो लॉ यू कैन पूरे कानून में कभी पार्लियामेंट लास्ट बार मेरे साथ रिपीट कर दीजिए कि इंडिया में कानून बनाने की अथॉरिटी किसके पास है?
कभी भी समझ नहीं पाते। एनी
Parliament. Parliament is the one that makes law, and कानून को एग्जीक्यूट करने की अथॉरिटी किसके पास है? सेंट्रल गवर्नमेंट। और कानून को इंटरप्रेट कौन करते हैं? कोर्ट्स, दैट इज जुडिशरी। और जी अगर आपसे कोई पूछे कानून क्या सिर्फ पार्लियामेंट बनाती है और किसी के पास भी अथॉरिटी होती है, तो किसके पास होती है? स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली। बस डिफरेंस क्या है, पार्लियामेंट जो कानून बनाएगी किसके लिए बनाएगी? पूरे इंडिया के लिए। और जो स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली कानून बनाएगी वो किसके लिए बनाएगी? स्टेट्स के लिए। और पार्लियामेंट आप इंडिया के लिए कानून बनाओगे और स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली आप स्टेट के लिए कानून बनाओगे। ये बात लिखी कहां पर है?
कॉन्स्टिट्यूशन, क्योंकि ये हर अथॉरिटी या हर एंटिटी अपनी अथॉरिटी कॉन्स्टिट्यूशन से ही डिराइव करती है। तो कॉन्स्टिट्यूशन में बात लिखी हुई है बच्चों, और कॉन्स्टिट्यूशन में बात कहां लिखी हुई है? कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 245। तो आपको जो हैंडआउट मिला होगा बच्चों, उसके सबसे पहले पेज पर आप आएंगे और वहां पर आपको मिलेगा एक आर्टिकल 245। अब सर ये आर्टिकल क्या है? तो बच्चों जैसे किसी एक्ट के अंदर हम जो पैराग्राफ्स बनाकर उन्हें नंबरिंग देते हैं उसे हम कह देते हैं सेक्शन। कॉन्स्टिट्यूशन में उसे सेक्शन ना बोल के उसे एक नाम दिया गया है आर्टिकल। तो कॉन्स्टिट्यूशन में जो नंबरिंग है उसे हम सेक्शन नहीं कहते, आर्टिकल बोलते हैं। तो लाइकवाइज कॉन्स्टिट्यूशन का एक आर्टिकल 245 है, देखते हैं वो क्या कहना चाह रहा है। तो भाई ये जो आर्टिकल 245 है इसमें ये पहला क्लॉज आ रहा है, देखते हैं क्या कह रहा है। तो कह रहे हैं जी subject to the provisions of this constitution parliament may make laws for the whole और any part of the territory of India. कि जी पार्लियामेंट हम आपको पावर दे रहे हैं कि अगर इंडिया या उसके किसी हिस्से के लिए कानून बनाने की बात आएगी तो वो कानून आप बनाओगे। पर बात यहां पर खत्म नहीं हुई, साथ में आगे क्या बोला गया? And the legislature of a state, that is state legislative assembly या legislature of a state may make laws for the whole और any part of the state. तो पार्लियामेंट आप इंडिया के लिए कानून बनाना एंड स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली आप स्टेट के लिए कानून बनाओगे। तो ये बात हमारे संविधान में हमने लिख दी कि जी इस तरीके से हमारे देश में लॉ बनाने की अथॉरिटी दी गई है पार्लियामेंट को एंड स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली। और बच्चों यहां पर अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं, आप टैक्स में क्या इनकम टैक्स पढ़ोगे? चलो पढ़ोगे। तो अगर मैं इनकम टैक्स की बात करूं तो क्या इनकम टैक्स भी एक एक्ट है? Yes, income tax act. Year याद हो किसी को? चलो गुड, 1961। तो काफी पुराना एक कानून है इनकम टैक्स एक्ट 1961। अगर मैं आपसे पूछूं कि जी हमारे देश में यह कानून किसने बनाया, तो आप क्या बोलोगे? किसने बनाया? पार्लियामेंट ने या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ने? पार्लियामेंट, क्योंकि ये क्या है? सेंट्रल एक्ट है, ये पूरे देश पर लगता है। तो हमारे देश में इनकम टैक्स बनाया है जी पार्लियामेंट ने, जिसके तहत पार्लियामेंट हमारे देश के लोगों पर इनकम टैक्स लगाती है, उनकी कमाई पर टैक्स वसूलती है ताकि उस पैसे से देश की डेवलपमेंट हो पाए। पर बच्चों कानून बनाने की अथॉरिटी सिर्फ पार्लियामेंट की है या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की भी है? लेट्स प्रिज्यूम बच्चों हम एग्जांपल ले लेते हैं, लेट्स से यूपी का। यूपी में किसकी सरकार चल रही है? योगी जी की। आज यहां पर योगी जी हैं और योगी जी चाहते हैं जी कि मैं भी आज एक इनकम टैक्स लेके आऊं जिसका नाम होगा UP income tax act, let's say 2022। और वो ये एक्ट लाना चाहते हैं जिसके तहत वो सिर्फ यूपी के लोगों पर इनकम टैक्स लगाना चाहते हैं। क्या वो ऐसा कर सकते हैं? वो कह रहे जी कानून बनाने की अथॉरिटी मेरी लेजिस्लेटिव असेंबली के पास भी है और मैं जो इनकम टैक्स बनाऊंगा वो सिर्फ यूपी के लोगों के लिए है, वो उससे बाहर नहीं लगेगा क्योंकि मुझे पता है मेरा दायरा सिर्फ और सिर्फ यूपी तक है, तो मेरा कानून सिर्फ यूपी के लोगों पर लगेगा। तो पार्लियामेंट जो वो इंडिया पे कानून बना रही है, मैं यूपी के लिए कानून बनाऊंगा। Can he do that?
अगर वो ऐसा करते बच्चों इसका इंपैक्ट क्या होगा? आज लेट सपोज आप कुछ पैसा कमा रहे हो लेट से हंड्रेड रुपीज, तो जो हमारी इंडियन पार्लियामेंट टैक्स लगाती है लगभग लगभग, वैसे तो आप सब सीखोगे, मैं कह देता हूं लेट से आपको थर्टी परसेंट टैक्स पे करना होता है, तो अगर आपने सौ रुपए कमाया तो आपकी पार्लियामेंट उसमें से कितना ले जाएगी? तीस। तो मोदी जी कहेंगे लाइए जी तीस रुपए दीजिए, मुझे देश चलाना है, तीस रुपए आपसे सेंटर ले लेगी। And let suppose Yogi ji UP में इनकम टैक्स लेकर आते हैं और वो कहते हैं जी मैं भी तीस रुपए लूंगा, तो आपके पास कितना बच जाएगा? चालीस। चलो तो जी अगर तीस तीस वो लेते हैं तो आपके पास बचा चालीस। बताओ ठीक है चलेगा? नॉट पॉसिबल. हर्षिल कह रहे सर पॉसिबल ही नहीं है, सवाल ही पैदा नहीं होता, सुनिधि भी मना कर रही है। तो बताइए जी, वो कह रहे हैं जी पार्लियामेंट ने भी इनकम टैक्स बनाया है जो पूरे के पूरे देश पर लग रहा है, और मैं भी इनकम टैक्स बनाना चाहता हूं सिर्फ यूपी के लिए। और जैसे ही योगी जी ने बात करी, केजरीवाल जी भी आगे आगे, खट्टर जी भी आगे आगे, हर स्टेट के मिनिस्टर आके कह रहे हैं अरे यार ये तो बढ़िया है, हम सबने क्यों नहीं सोचा, हम सब भी अपना एक इनकम टैक्स लगाते हैं। तो जी सवाल उठता है क्या ये स्टेट्स इनकम टैक्स बना सकते हैं? द आंसर इज नो, क्योंकि अगर हर चीज के ऊपर कानून बनाने की पावर दोनों को मिल जाएगी तो बड़ी दिक्कत आ जाएगी। तो इसीलिए पार्लियामेंट या सॉरी हमारे संविधान ने यह कहा तो सही कि पार्लियामेंट आप पूरे इंडिया के लिए कानून बनाना और स्टेट आप स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली या उस पर्टिकुलर स्टेट के लिए कानून बनाना, यह बात संविधान ने बोली तो सही, पर जैसी उन्होंने ये बात बोली उन्होंने इनकी पावर्स पर लगाई एक रिस्ट्रिक्शन, और उसके लिए संविधान में लिखा गया आर्टिकल 246। और आर्टिकल 246 में संविधान ने एक बात और बोली क्लॉज नंबर वन में, और क्या कहा यहां पर? Notwithstanding anything contained in clause 2 and 3, parliament has exclusive power to make laws with respect to any of the matters enumerated in list 1 in the seventh schedule, that is union list. That is संविधान ने कहा कि देखो पार्लियामेंट, मैं तुम्हें कानून बनाने की पावर दे तो रही हूं, पर तुम कानून सिर्फ उन मुद्दों पर बना पाओगे जो मुद्दे हमने इस संविधान के एंड में एक सेवन स्केड्यूल है। तो हमारा जब कॉन्स्टिट्यूशन एंड होता है बच्चों, वहां पर आपको बारह स्केड्यूल्स मिलते हैं, उसमें से एक सेवन स्केड्यूल है, उसमें आती है एक लिस्ट नंबर वन। तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कह रहा है कि देखो पार्लियामेंट, मैं तुम्हें पावर दे तो रही हूं, पर मैं जो तुम्हें पावर दे रही हूं, मैं कानून बनाने की पावर सिर्फ उन मैटर्स के लिए दे रही हूं जो मैटर बच्चों कौन सी लिस्ट में लिखे हुए हैं, यूनियन लिस्ट में। तो आप जो कानून बनाओगे सिर्फ और सिर्फ यूनियन लिस्ट वाले मैटर्स पर ही बना सकते हो। और बच्चों यूनियन लिस्ट में ऐसे लगभग 97 एंट्रीज आती हैं जिन पर पार्लियामेंट को कानून बनाने की पावर है। That is net net parliament को हमारे देश में कानून बनाने की पावर दी तो गई है, पर ऐसा नहीं है कि पार्लियामेंट का जिस मर्जी चीज पर मन करे कानून बनाने का, नॉट पॉसिबल. पार्लियामेंट आप जो कानून बनाओगे आप सिर्फ इन्हीं मुद्दों पर कोई कानून बना सकते हो, इनके अलावा नहीं। तो यूनियन लिस्ट वाले मैटर्स पर कानून बनाने की पावर पार्लियामेंट के पास है। तो योगी जी पूछ रहे जी मैं किस पे कानून बनाऊं, पावर तो पार्लियामेंट को आपने दे दी यूनियन लिस्ट में, तो मैं किन मुद्दों पर कानून बनाऊंगा, मेरी सरकार का क्या फायदा? तो संविधान ने कहा रुको, पढ़ो क्लॉज थ्री।
Subject to clause 1 and 2, the legislature of any state has exclusive power to make laws for such state or any part thereof with respect to any of the matters enumerated in list 2 in the seventh schedule, that is state list. That is ये आज अगर योगी जी आपको कानून बनाना है तो आप कौन से मुद्दों पर कानून बना सकते हो? जो मैटर्स कहां पर लिखे हैं? स्टेट लिस्ट में। तो दोनों के पास कानून बनाने की पावर तो है, पर किस किस टॉपिक पर कौन कानून बनाएगा वो टॉपिक बाइफर्केटेड है। यूनियन लिस्ट के मैटर्स पर पार्लियामेंट आप कानून बनाना, जहां पर 97 एंट्रीज है। स्टेट लिस्ट के मैटर पर स्टेट आप कानून बनाना, जहां पर आपकी रफली 66 एंट्रीज आ जाती हैं। और बच्चों इनकम टैक्स पे कानून बनाने वाली बात कौन सी लिस्ट में लिखी होगी? यूनियन लिस्ट। इसीलिए हमारे देश में सिर्फ एक ही इनकम टैक्स है। पर अगर इनकम टैक्स वाली बात हम स्टेट लिस्ट में लिख देते तो क्या हमारी सरकार इनकम टैक्स लगा पाती? नहीं, फिर हर स्टेट अपना इनकम टैक्स अलग बनाता। तो इसलिए आपको कोई भी कानून पढ़ने से पहले देखना जरूरी है कि उस कानून को बनाने की भी पावर है या नहीं। तो ध्यान रखना बच्चों, इनकम टैक्स की बात आपकी यूनियन लिस्ट में लिखी हुई है और इस लिस्ट में जो भी मैटर्स हैं वहां पर पार्लियामेंट कानून बनाएगी। और स्टेट की अगर बात आएगी तो उसके लिए भी एक लिस्ट आ जाती है आपकी स्टेट लिस्ट, वहां पर स्टेट आप कानून बनाओगे। अगर आपने बचपन में थोड़ा बहुत पॉलिटी पढ़ी थी तो आपने सुना होगा शायद एक और लिस्ट होती है, कौन सी? कॉन्करेंट। वहां पे भी कुछ मैटर्स लिखे हुए हैं, अराउंड 47 एंट्रीज है। कॉन्करेंट लिस्ट के मैटर्स पर कौन कानून बनाता है? दोनों। उन मैटर्स पर जी दोनों को पावर है कि पार्लियामेंट आप भी या स्टेट आप भी कानून बना सकते हो। पढ़ लो बच्चों पॉइंट नंबर सेकंड। Don't worry, our technical team will answer your queries. For the timing you can watch the class. हाँ जी, तो क्लॉज 2 ने क्या कहा जी? Notwithstanding anything contained in clause 3, parliament and subject to clause 1, the legislature of a state, that is parliament as well as state, also have power to make laws with respect to any of the matters enumerated in list 3 in the seventh schedule, that is concurrent list. तो ध्यान रखना, दोनों के पास पावर है पर उनकी पावर्स बाइफर्केटेड है। कुछ मैटर्स पर सिर्फ पार्लियामेंट कानून बनाती है, कुछ मैटर्स पर सिर्फ स्टेट कानून बनाती है, और कुछ मैटर्स ऐसे हैं जहां पर दोनों को यह पावर दी गई है और यह बात हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखी हुई है। तो ये दिखा भी देता हूं मैं आपको ये लिस्ट कैसी दिखती है और हमारे देश का संविधान कैसा दिखता है। तो अगर आपको कभी खुद से हमारी देश की सरकार संविधान के बारे में जानना हो तो आप गूगल पर लिखना इंडिया गवर्नमेंट, तो हमारी सरकार की भी एक अपनी वेबसाइट है india dot G O V dot in. यहां पे आपको अपने देश की सरकार पार्लियामेंट के बारे में जानने को मिल सकता है। तो अगर आपको कुछ भी जानना है, फॉर एग्जांपल आप यहां पर जाते हो माई गवर्नमेंट के टैब में, तो यहां से आप कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया डाउनलोड कर सकते हो। तो यहां से आपको कॉन्स्टिट्यूशन मिल जाएगा। आपको अगर संविधान पढ़ना है आप यहां पर आइए, आपको संविधान मिल जाएगा। बाकी मैं Telegram चैनल पर कॉन्स्टिट्यूशन अपलोड भी कर दूंगा, जस्ट फॉर your reference, आप कभी देखना चाहो यहां से आप देख पाओगे। तो आपका कॉन्स्टिट्यूशन अपलोडेड है, Urdu, Tamil, Hindi as well as English, सारे फॉर्मेट्स में अपलोडेड मिलता है। यहां से आपको संविधान मिल जाता है। लाइकवाइज इस वेबसाइट पर आपको गवर्नमेंट के बारे में जानने को मिल जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर आप गवर्नमेंट में जानना चाहते हैं जी इंडियन पार्लियामेंट, तो जैसे ही हमने इंडियन पार्लियामेंट क्लिक किया बच्चों, पार्लियामेंट में कौन कौन आ गया? प्रेसिडेंट और राज्यसभा और लोकसभा। तो यहाँ पर आ गए, तो प्रेसिडेंट पर आ जाएँगे तो आपको प्रेसिडेंट की प्रोफ़ाइल यहाँ पर मिल जाएगी। तो द्रौपदी मुर्मू जी, उनकी एक प्रोफ़ाइल आ गई। यहाँ पर अगर आप जानना चाहेंगे तो और भी आ रहे, वाइस प्रेसिडेंट कौन है, प्राइम मिनिस्टर कौन है, मोदी। अच्छा, जहाँ फ़ोटो नीचे वहाँ नहीं है, <laughs> चलो एनीवेज कोई नहीं। तो जी यहाँ पे मोदी जी आपके प्राइम मिनिस्टर आ गए, बाकी सब यहाँ पर लिखे हुए हैं। बाकी आपको और भी अगर जानना है तो माई गवर्नमेंट में जाइए, आपको ये भी पता चल जाएगा इंडियन पार्लियामेंट में कौन कौन आ रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप जानना चाहते हैं करंटली राज्यसभा में कौन कौन एमपी है, पूरी लिस्ट यहाँ पर दी हुई है। आप जानना चाहते हैं लोकसभा में कौन कौन एमपी है, everything is available on this website. तो सरकार से जुड़ी हुई सारी जानकारियाँ आपको यहाँ से मिल जाती है। तो कभी भी आपको जानना हो, दिस इज द वेबसाइट. यहाँ से मैं एक बार कॉन्स्टिट्यूशन डाउनलोड कर लेता हूँ और आपको कॉन्स्टिट्यूशन का ड्राफ्ट दिखा देता हूँ कि दिखने में हमारा संविधान कैसा लगता है। तो बच्चों ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का ड्राफ्ट है, पीडीएफ है। कॉन्स्टिट्यूशन जैसा मैंने बताया था टाइम टू टाइम अमेंड होता रहता है। तो ये वाला जो ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन का 26 नवंबर 2021 तक अपडेटेड है। आप और लेटेस्ट डाउनलोड करना चाहते हो वहाँ से डाउनलोड हो जाएगा। तो ये 26 नवंबर 2021 तक आपका अपलोडेड है। स्टार्टिंग में यहाँ कुछ प्रीफेस आ जाता है, फिर यहाँ पर इसका पूरा इंडेक्स आ गया कि इस संविधान में आपको क्या क्या देखने को मिलेगा। इसमें लिखा हुआ है जी इंडिया क्या होगा, कितने स्टेट्स होंगे, कितनी यूनियन टेरिटरीज होंगी, सिटीजनशिप कैसे मिलेगी, फंडामेंटल राइट्स क्या हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा, सारी बात बोल रहा हूँ।
ज़रूरी होती है।
ए टू जी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी।
तो अगर आपको डिफरेंस क्लियर।
छोटा सा संविधान है, बस ये इंडेक्स चल रहा है, ये 402 पेजेस का है, 395 यहाँ पर आर्टिकल्स आते हैं। फिर एट दी एंड आपको कुछ स्केड्यूल देखने को मिलते हैं। हमने जो भी रेफर किया वो था सेवन स्केड्यूल यूनियन लिस्ट। अगर मैं आपको एंट्री कॉन्स्टिट्यूशन से पढ़ा हूँ तो बच्चों जो आपने अभी लाइन पढ़ी वो यहाँ पर लिखी हुई है। तो जो आपने आर्टिकल 245 पढ़ा, आपने यही वाला आर्टिकल अभी पढ़ा है। फिर आपका ये आर्टिकल 246 आ गया। और अगर आपको लिस्ट एक बार दिखाऊं कि देखने में कैसी है, union list, state list, concurrent list. Just give me a second guys. Second schedule, third schedule. और आप कभी कंफ्यूज हो जाओ तो इंडिया में कितने स्टेट्स और कितनी यूनियन टेरिटरीज हैं, तो हमारे संविधान के फर्स्ट शेड्यूल में चले जाना, वहाँ पर दिया होता है। हाँ जी, ये बच्चों आ गई आपकी सेवन स्केड्यूल। सेवन स्केड्यूल में आपका list number one that is union list, और यहाँ पर वो सारे मैटर्स दिए हुए हैं जिन मैटर्स पर कानून बनाने की जो पावर है वो है पार्लियामेंट की। फॉर एग्जांपल हमारे देश का जो डिफेंस है, जो आर्मी है, उसके ऊपर पार्लियामेंट का कंट्रोल होगा। नेवल फोर्सेस पर पार्लियामेंट का कंट्रोल है। यूएनओ, यूनाइटेड नेशंस के साथ जो अफेयर्स है उन पर पार्लियामेंट का कंट्रोल है। वॉर एंड पीस, जो आपके लिए रेलिवेंट एंट्री है वो दिखा देता हूं मैं। टोटल एंट्रीज तो यहाँ पर 97 है, एक रेलिवेंट एंट्रीज आपके लिए आ जाती है यहाँ पर 82।
और क्या लिखा हुआ है बच्चों यहाँ पर? टैक्सेस ऑन इनकम। अगर आपको हमारे देश में इनकम टैक्स बनाना है या इनकम टैक्स पर कानून बनाना है बच्चों, तो वो कानून बनाने की पावर किसके पास है? पार्लियामेंट। 18, एंट्री नंबर 82 ऑफ यूनियन लिस्ट, तो वो कानून कौन बनाएगी? पार्लियामेंट। तो हमारे देश में हर स्टेट का अलग इनकम टैक्स होगा या पार्लियामेंट ही एक इनकम टैक्स बनाएगी? क्योंकि ये बात संविधान की यूनियन लिस्ट में लिखी हुई है। अब बच्चों अभी तक आपने इनकम टैक्स पढ़ा तो नहीं है, पर कितने बच्चों को पता है कि हमारे देश में एग्रीकल्चर इनकम पर टैक्स नहीं लगता? Agriculture is income, sorry, agriculture income is exempt from income tax. चलो 80% जनता को पता है। तो बच्चों क्या ये फायदा दिया हुआ है हमारी पार्लियामेंट ने हमारे देश के किसानों को? आंसर is no. क्योंकि अगर आप 82 पढ़ोगे, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? Taxes on income other than agriculture income. तो क्या मोदी जी आज चाहकर भी हमारे देश के किसानों पर इनकम टैक्स लगा सकते हैं? The answer is no, वो ऐसा कर ही नहीं सकते। ये पावर पार्लियामेंट की है ही नहीं। पार्लियामेंट के पास इस मैटर पर कानून बनाने की ही पावर नहीं है, क्योंकि यूनियन लिस्ट ने ये पावर पार्लियामेंट को दी ही नहीं। यूनियन लिस्ट में संविधान कह रहे हैं पार्लियामेंट इनकम टैक्स लगाओ, पर तुम एग्रीकल्चर इनकम पर इनकम टैक्स नहीं लगा सकते। अगर एग्रीकल्चर इनकम पर इनकम टैक्स लगाना होगा तो वो बात बच्चों लिख दी गई आपकी स्टेट लिस्ट में। तो आपकी list number two state list आ जाती है। तो एग्रीकल्चर इनकम पर इनकम टैक्स लगाने की पावर स्टेट्स के पास है। तो हर स्टेट अपने हिसाब से अपने स्टेट के किसानों पर इनकम टैक्स लगा सकता है, पार्लियामेंट चाहकर भी नहीं लगा सकती, इसलिए उन्हें एग्जेम्प्ट करना पड़ा। और बच्चों अगर पार्लियामेंट फिर भी एग्रीकल्चर इनकम पर टैक्स लगा दे तो, फॉर एग्जाम्पल आज पार्लियामेंट ने इनकम टैक्स में लिख दिया जी हम एग्रीकल्चर इनकम पर टैक्स लगा रहे हैं, तो तो बच्चों तुम सरकार को ही घसीट कर कोर्ट में लेकर जा सकते हो। और आप कोर्ट में कहोगे कि देखिए जज साहब, इस सरकार ने जो ये कानून बनाया है ना, ये कानून है एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल, ये हमारे संविधान के अगेंस्ट है और इस कानून को करिए स्क्रैप। तो जो बात मैं आपको समझाना चाह रहा हूं बच्चों, ये समझाना चाह रहा हूं, जो कानून आपको बना के दिया जाएगा आपको ब्लाइंडली उसे फॉलो नहीं करना। अगर आपको सारी बातें पता है आप उस कानून की अथॉरिटी को भी क्वेश्चन कर सकते हो, क्योंकि अगर वो कानून सही तरीके से पार्लियामेंट ने नहीं बनाया होगा, आप पार्लियामेंट को घसीट कर, यूनियन ऑफ इंडिया गवर्नमेंट को घसीट कर लेकर कोर्ट में जाओगे और उस कानून को किया जाएगा स्क्रैप। ऐसा कई बार हुआ है। आप Telegram चैनल पर अगर जाओगे तो आज की भी एक न्यूज है, एक बेनामी ट्रांजैक्शन लॉ है हमारे देश में, उसके कुछ सेक्शन को आज ही स्क्रैप करवाया गया था, मतलब जजमेंट कल की थी तो आज मैंने शेयर किया हुआ है, स्क्रैप किया गया था काफी सारे सेक्शन को क्योंकि वो एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल थे। तो ऐसा कई बार होता है। ऐसा एक बार हुआ था आपका महाराष्ट्र में, एक बार हुआ था महाराष्ट्र में, एक बार दो लड़कियों ने अपने Facebook के प्रोफाइल पे ना एक कमेंट अपलोड किया था। उन्होंने कहा था जी आपको आइडिया तो महाराष्ट्र में बाल ठाकरे होते थे, बाला साहब ठाकरे, तो उनकी एक बार डेथ हुई थी तो महाराष्ट्र बंद किया गया था। तो लड़कियों ने सिर्फ अपनी Facebook वॉल पर यह लिखा था कि जी बाला साहब ठाकरे की डेथ पर महाराष्ट्र बंद क्यों हो रहा है, इतने सारे हमारे फ्रीडम फाइटर्स मरे हैं, भगत सिंह वगैरह मरे, उनकी डेथ पर तो हम ऐसा नहीं करते। उन्होंने सिर्फ इतना लिखा था और उन्हें उठाकर जेल में डाल दिया गया था।
उन लड़कियों को जेल में भेजा गया था क्योंकि हमारे देश में एक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट था उस समय, और उसका एक सेक्शन कहता था कि अगर आपने किसी भी पर्सन को इस तरीके से पब्लिकली डिफेम किया है, किसी भी पॉलिटिकल लीडर को, तो आपके अगेंस्ट एक्शन लिया जा सकता है, और उन्हें उठाकर जेल में डाल दिया गया था। तब जाकर बच्चों कोर्ट में काफी सारे केसेस फाइल हुए और एक फैकल्टी ऑफ लॉ डीयू की 21 साल की लड़की ने कोर्ट में केस फाइल किया था और उन्होंने कहा जी ये जो सेक्शन पार्लियामेंट ने बनाया है ये सेक्शन गलत है, एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल है, बिकॉज ये सेक्शन हमारे फंडामेंटल राइट ऑफ स्पीच को टारगेट करता है कि हम अपनी अभिव्यक्ति की आजादी यहां पर खो रहे हैं, और उन्होंने बाद में वो सेक्शन वहां से डिलीट करवाया। तो आपको जो पढ़ाया जा रहा है वो कोई कृष्ण जी ने बनाकर कानून नहीं दिया है कि आपको ब्लाइंडली फॉलो करना है, कोई गीता नहीं है, आप उसकी भी अथॉरिटी क्वेश्चन कर सकते हो, हमेशा ध्यान रखना। तो किसी भी कानून को पढ़ने से पहले ये जान लेना कि वो कानून बनाने की अथॉरिटी भी पार्लियामेंट या स्टेट के पास थी या नहीं, क्योंकि अगर वो एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल है आप उसको ही स्क्रैप करवा पाओगे। तो ऐसा प्रैक्टिकली हुआ था, मैं आपको दिखा भी देता हूं। तो फैकल्टी ऑफ लॉ का ही केस था।
Though the Supreme Court uh, disposed of a bunch of petitions with regard to Section 66A, the original petitioner was Shreya Singhal. She's a 21-year-old petitioner in this particular case. She's had a family of lawyers and she's been fighting this case relentlessly for the last couple of years. We'll play out an interview uh, with Shreya Singhal, but then also bring you some reactions from those who've suffered as a result of the misuse of Section 66A.
An historic judgment in the Supreme Court.
तो ये सेक्शन, ये 21 साल की लड़की थी फैकल्टी ऑफ लॉ में, श्रेया सिंघल, इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल किया था और कहा था सरकार ने जो ये कानून बनाया है ये कानून ही गलत है, संविधान के अगेंस्ट है, तो सरकार का वो कानून हटाया गया, वो सेक्शन बाद में लॉ से डिलीट हुआ था। तो आप भी चाहो तो लॉ के सेक्शंस को डिलीट करवा सकते हो अगर वो एंटी कॉन्स्टिट्यूशन है obviously.
Today we are joined by the petitioner, law students, Ms. Shreya Singhal. So, uh, what made you to come to Supreme Court today is a victory day?
It is. Um, I came to the Supreme Court because the Supreme Court has, eh, whenever there's been a, uh, violation of the Constitution or of your fundamental rights, you can approach the Supreme Court. So I approached the Supreme Court because Section 66A back then in my eyes was grossly offensive, <laughs> using its own language, the section's own language. It was grossly offensive to our rights, our freedom of speech and expression. And today the Supreme Court has upheld that. They have protected the rights, our rights. So I'm, I'm ecstatic.
Your family is completely full of lawyers. So someone <laughs> suggested you, you should approach the Supreme Court?
Um, yes, I mean, they're all full of lawyers, but also, you know, I, I, I've, I was also, I'm also a law student. So through my studies also, I knew that you can approach the Supreme Court directly.
Yeah. But even before becoming a lawyer, I think you achieved what uh, others couldn't achieve.
<laughs> Yeah, yeah, seems to be. I have. I'm, I'm so, I'm, I'm just so grateful to my lawyers, Soli Sorabji, Ninad Lad, and Ranjita Rohatgi, who have really worked so hard. And of course, the Supreme Court, who's really, they've, and it's an extensive judgment. It is, it, it's just, it's, they've upheld the rights of the.
Anyways the point is proven कि आपको जो कानून दिया जा रहा है, ध्यान रखना बच्चों, कानून को पढ़ने से पहले आपको ये जानना है कि उसकी अथॉरिटी भी फ्लो करती है नहीं। तो एनीवेज आ, हमारे संविधान ने पार्लियामेंट और स्टेट को पावर दी है, पर उन्होंने कहा जी जो यूनियन लिस्ट के मैटर्स हैं उन पर पार्लियामेंट आप कानून बनाना, स्टेट लिस्ट के मैटर पर स्टेट कानून बनाती है। सर कोई एग्जांपल स्टेट लिस्ट के मैटर का? एक तो आपका एग्रीकल्चर इनकम का इनकम टैक्स हो गया, प्लस इतना बताना बच्चों हमारे देश में इंडियन पुलिस है या दिल्ली पुलिस, यूपी पुलिस अलग अलग होती है? अलग अलग क्यों होती है? क्योंकि पुलिस वाले मैटर पर कानून बनाने की बात कहां पर लिखी हुई है? स्टेट लिस्ट में। तो वो मैटर स्टेट लिस्ट का है, इसलिए वो स्टेट गवर्नमेंट द्वारा रेगुलेटेड है, तो इसलिए आपको हर स्टेट की पुलिस अलग देखने को मिलेगी, पर मिलिट्री आर्मी एक ही है, क्योंकि आर्मी वाला मैटर आपका यूनियन लिस्ट में लिखा हुआ है, तो इसलिए आपको देखना पड़ेगा कौन सा मैटर कहां पे आता है। एंड लाइकवाइज आपकी एक तीसरी लिस्ट आ जाती है जिसे हम कहते हैं कॉन्करेंट लिस्ट। उन दोनों सॉरी उसमें जो भी मैटर्स लिखे हुए हैं उन पर दोनों को कानून बनाने की पावर दी हुई है, तो ये आपकी कॉन्करेंट लिस्ट आ जाएगी। इसमें भी रफली 47 एंट्रीज हैं, तो इन वाले मैटर्स पर आपको दोनों में से कोई भी कानून बना पाएगा। यहां पर बच्चों आपके ट्रस्ट के केसेस, बैंक्रप्सी के केसेस, ये सारे पॉइंट्स आपको देखने को मिल जाते हैं। तो this is how the power has been bifurcated. Coming down to the handout, आ जाइए वापसी। तो ध्यान रखना आर्टिकल 245 ने कहा पार्लियामेंट आप इंडिया के लिए कानून बना लो, स्टेट की लेजिस्लेचर आप स्टेट के लिए कानून बना लो, पर उसके इमीडिएट बाद अगले आर्टिकल ने कहा पार्लियामेंट आप सिर्फ यूनियन लिस्ट वाले मैटर्स पर कानून बनाना, स्टेट आप सिर्फ स्टेट लिस्ट वाले मैटर्स पर कानून बनाना, और कॉन्करेंट लिस्ट वाले मैटर्स पर दोनों ही कानून बना सकते हैं। पर मुझे एक दिक्कत आई, जैसे ही हमने ये बात बोली तो इनकम टैक्स कौन से स्टेट में लगाना चाह रहे थे योगी जी? यूपी में। योगी जी ने आपसे एक सवाल पूछा, योगी जी कह रहे बेटा एक बात बताओ, आप तो लॉ पढ़ रहे हो। उन्होंने कहा जी आर्टिकल 246 कह रहा है कि मैं सिर्फ स्टेट लिस्ट वाले मैटर्स पर कानून बना सकता हूं, पर आर्टिकल 245 क्या कह रहा है कि मैं स्टेट के लिए कोई भी कानून बना सकता हूं। यहां पे लिखा ना कि आप कानून बना सकते हैं स्टेट के लिए, तो योगी जी कह रहे हैं जी आर्टिकल 245 मुझे मेरे स्टेट के लिए कानून बनाने की कोई भी पावर दे रहा है, और आर्टिकल 246 मुझे कह रहे हैं नहीं नहीं कानून सिर्फ स्टेट लिस्ट वाले मैटर्स पर बनाना। तो योगी जी आपसे ही पूछ रहे हैं बेटा मुझे ये बताओ कि मुझे आर्टिकल 246 क्यों पढ़ना है, मैं 245 पढ़ के कानून बना दूंगा। सॉरी 246 के स्टार्टिंग में क्या लिखा है, एक बार एक सेकंड माइक देना अक्षय भैया। Don't worry Mithu, the answer to your question is on the way. इधर इधर इधर, बहुत अच्छे हर्षल, हाँ जी बताइए।
सर 245 में तो ये लिखा है कि अगर स्टेट को मीन स्टेट जो है वो बना सकती है लॉ स्टेट लेजिस्लेचर, लेकिन सर 246 में ये भी गिवन है कि उन क्लॉजेस को भी हमारे को कंसीडर करना पड़ेगा, ये जो गिवन है सब्जेक्ट टू क्लॉजेस 1 एंड।
ठीक ठीक है, आप कह रहे हो जी यहां पर ये लिखा हुआ है subject to clause 1 and 2, तो सब्जेक्ट टू क्लॉज 1 एंड 2 का मतलब क्या हो गया?
कि जी स्टेट लिस्ट के मैटर्स पर जब आप कानून बना रहे हो आपको इन दोनों क्लॉजेस का ध्यान रखना पड़ेगा। पर योगी जी इन दो क्लॉज को ओवरराइड करना चाह रहे हैं या वो पूरे आर्टिकल को ओवरराइड करना चाह रहे हैं? वो तो क्या कह रहे हैं, मेरे को आर्टिकल 246 पढ़ना ही नहीं, मैं सिर्फ क्या पढ़ूँगा 245। गेटिंग माय पॉइंट? सवाल समझ में आपको? अब आंसर करें। कोई नहीं, कोई नहीं, अरे रुक जाओ रुक जाओ, हैंड रेस करके ऐसे नहीं, कोई जवाब देना चाहे माइक दे दो अक्षय भैया, जिसको मन करे दे दो माइक।
सर आर्टिकल 245 जो है उसके फर्स्ट में लिखा हुआ है subject to provisions of this constitution. इसका मतलब हमें इनको साथ में लेके पढ़ना पड़ेगा, ऐसे इंडिविजुअली नहीं पढ़ सकते।
बहुत अच्छे, तो जी जो आर्टिकल 245 है, बहुत अच्छे, आर्टिकल 245 में सिर्फ ये नहीं लिखा कि पार्लियामेंट आप इंडिया के लिए कानून बनाना और स्टेट आप स्टेट के लिए कानून बनाना। ये जो आर्टिकल है बच्चों, ये कुछ वर्ड्स के साथ स्टार्ट हुआ। क्या लिखा हुआ है यहां पर? Subject to the provisions of this constitution. मतलब आर्टिकल 245 क्या कह रहा है? वो कह रहे हैं देखो जी, मैं पार्लियामेंट को इंडिया के लिए कानून बनाने की पावर और स्टेट को स्टेट के लिए कानून बनाने की पावर दे तो रहा हूं, पर जब मैं ये पावर दे रहा हूं, ये पावर देते वक्त मैं इस संविधान के बाकी प्रोविजंस के अधीन हूं। मतलब मेरी अथॉरिटी उन सबसे बड़ी नहीं है। अगर मेरे अगेंस्ट कोई बात इस संविधान के किसी भी दूसरे आर्टिकल में लिखी होगी तो किसकी अथॉरिटी ज्यादा बड़ी होगी? उस दूसरे आर्टिकल की। क्योंकि क्या कह रहे हैं जी, आई एम सब्जेक्ट टू, हाथ जोड़ के कह रहे ठीक है मैं पावर दे तो रहा हूं पर मैं दूसरे प्रोविजंस के अधीन हूं। और बच्चों यहां पर ये जो सब्जेक्ट टू आया है ये किस आर्टिकल के लिए लिख दिया? आर्टिकल 246। इस बात का मतलब क्या हुआ कि कल को बाई चांस अगर 245 और 246 में क्लैश आ जाए, कौन सा आर्टिकल प्रिवेल करेगा? 246। क्योंकि 245 क्या कह रहा है जी, मैं बाकी प्रोविजंस के अधीन हूं, मैं उनके अधीन होकर एक बात बोल रहा हूं, अगर वो कुछ और कहना चाहें तो ठीक है। तो जैसे ही योगी जी हमें ये कहेंगे, हम उन्हें क्या आंसर देंगे? हम कहेंगे देखो योगी जी, आर्टिकल 245 में लिखा है कि वो 246 के अधीन है और 246 ने आपकी पावर पर लगा दी है रोक, इसलिए आप चाहकर भी यहां पर यूनियन लिस्ट वाले मैटर वाले इनकम टैक्स पर कानून नहीं बना सकते। तो ध्यान रखना, लॉ में बच्चों हर वर्ड का अपना रेलेवेंस होता है, वर्ड क्या कहूं बच्चों, हर कॉमे का भी अपना रेलेवेंस होता है। During my articleship I have seen cases जहां पर सिर्फ एक कॉमा की वजह से आठ दस हजार करोड़ की पेनल्टी का डिफरेंस आ गया था। तो लॉ में हर कॉमा का, हर फुल स्टॉप का, हर चीज का अपना रेलेवेंस है। तो ध्यान रखना, लॉ में आप वर्ड्स को इतना इजीली नहीं ले सकते, कोर्ट्स में पॉइंट्स, कॉमास, हर किसी के ऊपर केस लड़ा जाता है। तो इसलिए यहां पर मेंशन्ड है subject to the provisions of this constitution, कि मैं उस आर्टिकल के अधीन हूं। अब आता है बच्चों दूसरा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। सबसे पहले तो आप एक काम करना, आर्टिकल 245 के नीचे लिख लेना।
Article 245 is subject to Article 246. So Article 245 is subject to Article 246, that is in case of any clash. So Article 245 is subject to Article 246, that is in case of any clash, Article 246 will prevail. मोहित पूछ रहे हैं सर दिल्ली पुलिस को कौन कंट्रोल करता है? बताओ जी। Delhi police is controlled by centre, because जो दिल्ली है वो एक यूनियन टेरिटरी है और दिल्ली के लिए हमारे संविधान में कुछ स्पेशल आर्टिकल्स हैं। वहां पर कहा गया है कि दिल्ली सरकार आप काफी सारे टॉपिक्स पर कानून बना सकते हो, पर उनसे एक दो मुद्दे छीन रखे हैं, जैसे आपका एमसीडी आता है, जैसे आपका पुलिस आ रहा है, वो सब सेंटर द्वारा रेगुलेट होती है। तो अगर आपको दिल्ली में कहीं भी कचरा वचरा देखने को मिले, साफ सफाई ना मिले, तो उसमें दोष किसका है? केजरीवाल जी का नहीं, वो सेंटर का दोष है, क्योंकि एमसीडी भी दिल्ली में उनके द्वारा, बीजेपी द्वारा कंट्रोल्ड है। अभी एमसीडी में बीजेपी का राज है। तो Delhi it's a unique union territory I would say. और यूनियन टेरिटरीज भी जस्ट फॉर नॉलेज ध्यान रखना बच्चों, हमारे देश में दो तरीके की होती है। एक यूनियन टेरिटरी ऐसी होती है जो डायरेक्टली सेंटर द्वारा ही पूरी रेगुलेटेड है, उसका अपना कोई लेजिस्लेचर नहीं होता। और कुछ यूनियन टेरिटरीज ऐसी होती हैं जिनके अपनी असेंबली है, अपना लेजिस्लेचर है, जिसमें आपकी तीन यूनियन टेरिटरीज आती है, पुडुचेरी, दिल्ली एंड आपकी जे एंड के। तो ये तीन ऐसी यूनियन टेरिटरीज है जहां पर आपको स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली देखने को मिलती है, वहां इलेक्शंस होते हैं। बाकी यूनियन टेरिटरीज में इलेक्शन नहीं होते, वो डायरेक्टली सेंटर द्वारा रेगुलेटेड रहती है। चलिए एनीवेज, तो ये आपका मीनिंग आ गया बच्चों सब्जेक्ट टू का। तो ध्यान रखना लॉ में इन वर्ड्स का भी अपना रेलेवेंस होता है। Coming down to the next point, आते बच्चों अब आर्टिकल 246 पर। आर्टिकल 246 ने साफ साफ कह दिया कि जी पार्लियामेंट आप यूनियन लिस्ट के मैटर्स पर कानून बनाना, स्टेट आप स्टेट लिस्ट के मैटर्स पर कानून बनाना, और आप दोनों कॉन्करेंट लिस्ट के मैटर्स पर कानून बना सकते हो। अगर आप इस सवाल का जवाब दे पाए तो देखिएगा कि बाई चांस अगर संविधान में बच्चों कोई मैटर गलती से यूनियन लिस्ट में भी लिख दिया जाए और स्टेट लिस्ट में भी लिख दिया जाए तो उस पर कानून कौन बनाएगा? अगर गलती से कोई मैटर यूनियन लिस्ट में भी आ गया और स्टेट लिस्ट में भी आ गया तो कौन कानून बनाएगा? कितने बच्चे कह रहे पार्लियामेंट, कितने कह रहे सर दोनों ही बना सकते हैं उस केस में, कितने कह रहे स्टेट बनाएगी? कोई लॉजिक से आंसर देना चाहे कि अगर कोर्ट में ये सवाल उठ जाए कि जी अगर कोई मैटर यूनियन लिस्ट में भी है और स्टेट लिस्ट में भी है तो कौन कानून बनाएगा? कोई बच्चा आंसर देना चाहे? माइक देना अक्षय भैया फटाफट, हैंड रेज रखिएगा। अक्षय भैया अपनी मर्जी से दे दो किसी को भी माइक।
सर
चेक करो माइक पर। हाँ ठीक है।
सर क्लॉज वन में लिखा है कि notwithstanding anything in clauses two and three और क्लॉज थ्री में भी लिखा है कि subject to clause one and two.
तो बच्चा कह रहा है भाई कि सर क्लॉज वन में लिखा हुआ है notwithstanding anything contained in clause two and three, और क्लॉज थ्री में भी लिखा हुआ है subject to clause one and two. सबसे पहले तो बच्चों अगर मैं आपसे ये पूछूँ subject to clause one, in line का क्या मतलब है? क्लॉज थ्री क्या कह रहा है जी, मैं क्लॉज वन को ओवरराइड कर रहा हूं या मैं उसके अधीन हूं?
अधीन।
कि बाई चांस अगर क्लॉज वन और थ्री में क्लैश आया तो क्या तीन कह रहा है हाँ जी ठीक है क्लॉज वन की बात मानी जाएगी? The answer is yes, क्योंकि वो कह रहा है I am subject to clause one. तो क्लॉज तीन कह रहे हैं जी कल को अगर क्लैश आएगा आप मेरी बात छोड़ देना, आप क्लॉज वन की बात मान लेना। और क्लॉज वन में क्या लिखा हुआ है? Not with standing. इसका क्या मतलब होता है भाई?
ओवरराइडिंग इफेक्ट की um, अगर एनी, uh, कोई भी क्लैश होता है इस क्लॉज के साथ तो clause one will prevail over.
Good. तो जी क्लॉज वन क्या कह रहा है जी? Notwithstanding anything contained in clause three. वो कह रहा है जी कि मैं क्लॉज तीन की बात को नहीं मानूँगा, मतलब अगर क्लॉज तीन मेरे अगेंस्ट कुछ भी लिख देता है मुझे फर्क नहीं पड़ता, मेरी अथॉरिटी सबसे बड़ी, that I will not withstand whatever the clause three is saying. तो बच्चों ये जो not with standing है इसका भी अपना रेलेवेंस होता है, और ये not with standing वाले क्लॉज को बच्चों में एक नाम देते हैं, क्या नाम देते हैं लिखना please, non obstante clause, non obstante clause. और ये आपका मई 2022 का एक नंबर का एमसीक्यू का सवाल भी आया था कि not with standing वाले क्लॉज को क्या बोला जाता है, non obstante clause, O B S T A N T E. तो ध्यान रखना not with standing का मतलब मेरे को फर्क नहीं पड़ रहा, सामने वाला जो मर्जी बोलता रहे, मेरी अथॉरिटी सबसे बड़ी। और बहुत बारीक सा पॉइंट बोलूँगा बच्चों, क्लॉज वन क्या कह रहा है कि क्लॉज तीन क्या एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, या क्लॉज वन ये कह रहा है जी एग्जिस्ट तो वो भी करेगा पर अगर मेरे अगेंस्ट कुछ बोलेगा तो वो वाली बात प्रिवेल नहीं करेगी। दैट इज क्लॉज वन क्या कह रहा है कि जी क्लॉज तीन एग्जिस्ट ही नहीं करेगा संविधान में, या क्लॉज तीन एग्जिस्ट तो करेगा पर उसकी जो जो बात मेरी बात के अगेंस्ट होगी वो वाली बात नलीफाई हो जाएगी। तो ध्यान रखना सिर्फ वो वाली बात नलीफाई होगी, पूरा क्लॉज ऐसा नहीं हो रहा वाइप ऑफ हो गया, क्लॉज तो है, लॉ है, बस क्लॉज वन कह रहे हैं मेरे अगेंस्ट जो जो बोला जा रहा है वो वाली बात मैं नहीं मानूँगा। तो ये रेलिवेंस रहता है। तो ध्यान रखना बच्चों, क्लॉज वन एक नॉन ऑब्स्टेंटेट क्लॉज के साथ स्टार्ट हुआ है। वो कह रहे हैं जी मैं तीन की बात को नहीं मानता, और तीन ने भी इस चीज को रिकॉग्नाइज किया, हाँ जी हाँ जी मैं क्लॉज वन के अधीन हूं। और अगर ये टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आया तो मुझे आप बस इतना बता दो कि अगर क्लॉज वन और clause two that is union list और कॉन्करेंट लिस्ट में क्लैश आया तो किसकी अथॉरिटी ज्यादा बड़ी, यूनियन लिस्ट की या कॉन्करेंट लिस्ट की?
यूनियन की अथॉरिटी ज्यादा बड़ी क्यों है? क्योंकि फर्स्ट में भी क्या लिखा हुआ है, notwithstanding anything contained in clause 2, and 2 में भी क्या लिखा हुआ है, सब्जेक्ट टू क्लॉज 1। तो वो 1 क्या कह रहा है जी, मैं 2 की बात को भी नहीं मानता, दैट इज मेरे आगे ना तो क्लॉज 3 टिकेगा ना ही क्लॉज 2 टिकेगा। और क्लॉज 2 क्या कह रहा है जी, हाँ जी मैं सब्जेक्ट टू क्लॉज 1, मैं भी 1 के अधीन हूँ। And the last question is, by chance concurrent list और स्टेट लिस्ट में क्लैश आ गया तो, तो कौन सा प्रिवेल करेगा? कितने बच्चे कह रहे कॉन्करेंट, कितने कह रहे स्टेट, बाकी की क्या सलाह बनी? दोबारा से मैं क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूं, अगर कॉन्करेंट लिस्ट और स्टेट लिस्ट में क्लैश आया, किसकी अथॉरिटी ज्यादा बड़ी, कॉन्करेंट लिस्ट की या स्टेट लिस्ट की? कितने बच्चे कह रहे कॉन्करेंट, कितने कह रहे नहीं सर स्टेट लिस्ट की। चलिए बहुत अच्छा, आपको पूरा टॉपिक क्लियर है। कॉन्करेंट लिस्ट की अथॉरिटी ज्यादा बड़ी क्यों है? क्योंकि क्लॉज 2 क्या कह रहा है कि मैं 3 की बात को नहीं मानता, जो मर्जी बोलता रहे मेरे को फर्क नहीं पड़ता। और क्या 3 भी इस चीज को रिकॉग्नाइज कर रहा है? यस, उसने भी क्या कहा, सब्जेक्ट टू क्लॉज 2, हाँ जी मैं आपके अधीन हूं। तो लॉ में आपको इन वर्ड्स को प्रॉपर वेटेज प्रोवाइड करनी पड़ेगी। तो पिछले पेज पर छोटी सी नोटिंग आप और कर लेना। सब्जेक्ट टू का मतलब तो आपको पता चल गया, but if for example section 20 says notwithstanding, but if for example section 20 says notwithstanding anything contained in section 35, ओ चलो बेटा अभी तो बजने दो, आगे से क्लास में फोन बजा तो, तो क्या कर लोगे? <laughs> तो फिर आपको स्टेज पे आना पड़ेगा, ठीक, और अपने कोई कला का प्रदर्शन करना पड़ेगा, ठीक, तो अपना कोई टैलेंट, हिडन टैलेंट फिर यहाँ पर आकर सबको दिखाना पड़ेगा। तो फोन संभाल के, अगर फोन की आवाज आई ऐसे मैं पनिश कुछ नहीं करूँगा, स्टेज पे आकर आपको अपना कोई ना कोई टैलेंट शो करना पड़ेगा। The same goes with me as well, मेरा फोन बजा तो फिर मैं परफॉर्म करूँगा, ठीक। तो लॉ सबके लिए बराबर है यहाँ पर, तो फोन संभाल के, किसी का फोन बजा, पास में बहुत बच्चे परफॉर्म करके गए बैचेस में, तो मैं भी नहीं बख्शे जाओगे, तो फोन थोड़ा संभाल के। चलिए anyways, but if for example section 20 says notwithstanding anything contained in section 35, then in case of clash, comma, dash will prevail. Full screen कर देना भैया please. But if for example section 20 says notwithstanding anything contained in section 35, then in case of clash dash will prevail. ये डैश खुद से फिल कर लेना, लिख लो लिख लो, मैं नहीं लिखने वाला, लिखो खुद अपनी नॉलेज से।
अगर सेक्शन 20 कह रहा है notwithstanding anything contained in section 35 और दोनों में क्लैश आ जाए तो कौन सा प्रिवेल करेगा? कितनों ने 20 लिखा है, कितनों ने 35 लिखा है, कितने अभी तक इंतजार कर रहे हैं, सेफ खेल रहे हैं, होंगे होंगे। चलो एनीवेज वेरी गुड जी, कौन सा सेक्शन प्रिवेल कर जाएगा आपका? सेक्शन नंबर 20। तो ध्यान रखना लॉ में इन वर्ड्स के अपने बहुत सारे रेलेवेंस रहते हैं। सब्जेक्ट टू का मतलब ध्यान रखना, हाँ जी मैं आपके अधीन हूं, आपकी बात ज्यादा बड़ी, और नॉट विद स्टैंडिंग जी कि जी मेरे को फर्क नहीं पड़ता वो क्या बोल रहा है, जो मर्जी बोलता रहे। और अगर आपको ये बात अच्छे से समझ में आई है तो एक छोटे से सवाल का जवाब और दे दो। लेट सपोज कंपनीज एक्ट में एक सेक्शन 50 है और उसमें लिखा हुआ है notwithstanding anything contained in section number 30, तो बच्चों क्लैश के केस में कौन सा सेक्शन प्रिवेल करेगा? 50, क्योंकि वो कह रहे हैं जी मैं 30 की बात को नहीं मानता, पर जी 50 में लिखा हुआ है notwithstanding anything contained in this act, तो इसका मतलब क्या होगा कि जी अगर इस पूरे एक्ट का कोई भी सेक्शन सेक्शन 50 के अगेंस्ट कुछ भी बोलता है इसको फर्क नहीं पड़ता, यही सर्वाइव करेगा। और बाई चांस अगर सेक्शन 50 में लिखा है notwithstanding anything contained in any other law for the time being in force, तो, तो जी किसी भी कानून में जो मर्जी आप इसके अगेंस्ट लिख दो इसको फर्क नहीं पड़ता, अथॉरिटी किसकी सर्वाइव करेगी? 50। तो नॉटविथस्टैंडिंग नॉन ऑब्स्टेंटेड क्लॉज काफी टाइप के हो सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन द क्लॉजेस आप पता लगा लेंगे कि जी वो किस किस को ओवरराइट कर रहा है। एक बढ़िया सा सवाल पूछो, नहीं नहीं पूछो, जवाब अभी नहीं दे पाऊंगा, जवाब बाद में मिलेगा, तो देख लो। अगर तुम अपनी माइंड अप्लाई करके खुद आंसर करना चाहो ठीक है, वरना तुम्हें अपनी क्यूरोसिटी होल्ड करनी पड़ेगी। पूछें हो जाए? अरे तुम्हें इतनी जोर से बोलना चाहिए, एक बार लक्ष्मी के लोग सोचे क्या हो गया, तुम ठीक है यार पूछना है पूछ लो, हमें क्यों परेशान कर रहे हो, ठीक है देख लो। चलो सवाल सिंपल सा है। लेट सपोज बच्चों सेक्शन 50 ऑफ कंपनीज एक्ट में लिखा हुआ है कि notwithstanding anything contained in any other law, तो बच्चों अगर कभी भी क्लैश आया तो क्या प्रिवेल करेगा, कंपनीज एक्ट का सेक्शन 50 या दूसरा कानून? एंड लेट सपोज बच्चों इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन 30 में लिखा हुआ है notwithstanding anything contained in any other law, तो अगर इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन 30 और किसी दूसरे कानून में क्लैश आया कौन सा प्रिवेल कर जाएगा? और बच्चों इन दोनों सेक्शन में क्लैश आ गया। सवाल समझ में आया? सेक्शन 50 कह रहा है जी मेरे अगेंस्ट जो मर्जी कुछ भी बोलता रहे मैं नहीं मानता, और सेक्शन 30 ऑफ इनकम टैक्स क्या कह रहा है जी मेरे अगेंस्ट भी जो मर्जी जो मर्जी मैं नहीं मानता, दोनों ही कह रहे हैं मैं नहीं मानता, तो किसकी मान है?
सवाल सबको समझ में आ गया? किसी को सवाल ना समझ में आया तो बताओ, मैं क्वेश्चन रिपीट करूं। जवाब तो ढूंढ लेंगे, सवाल समझ में आना चाहिए पहले। चलो हाँ जी, क्या लगता है section 50 of Companies Act will prevail या section 30 of income tax will prevail? या will go for a toss? सिक्का निकालो। दोनों प्रिवेल कर जाएंगे, दोनों में क्लैश है भाई, कैसे प्रिवेल करेंगे? ये बच्चा पूरा डिप्लोमेटिक है, दोनों प्रिवेल कर लेंगे, कोई नहीं। कितने बच्चे कह रहे सर सेक्शन 50 प्रिवेल करेगा? कितने कह रहे 30 प्रिवेल करेगा? कह रहे बाद में ही सीखेंगे तब देखते हैं। चलो चलो, कुछ कुछ बच्चे लॉजिक लगा रहे, कोई लॉजिक से आंसर देना चाहे, लास्ट बार मैं पूछ रहा हूं वरना। हाँ जी, माइक है कि माइक तो ऐसे कैसे आंसर दूंगा? सामन कह रहा है court will prevail.
Hello hello.
हाँ जी,
सेक्शन 50 जब लिखा होगा तो सोच के ही लिखा होगा, वो बाद में बना है ना 2013 में, तो 1961 में था पहले वाला, तब नहीं पता होगा कि आगे क्या आ रहा है।
हंस तो रहे हो, हंस तो रहे हो, पर एक बार जोरदार तालियां बजा दो। भाई ने बात एकदम ठीक कही, बहुत बढ़िया जी, बहुत वेरी वेल। भाई ने क्या कहा सर, इनकम टैक्स एक्ट कब बना था? 1961 में। उसमें जब सेक्शन 30 लिखा गया तो 30 ने क्या कहा, मैं किसी की भी बात को नहीं मानता। उसके बाद कंपनीज एक्ट कब बना? 2013 में। उसमें जब सेक्शन 50 लिखा गया तो लॉ मेकर ने, पार्लियामेंट ने फिर से क्या लिख दिया, मैं किसी की बात को नहीं मानता। और जब पार्लियामेंट ने सेक्शन 50 में यह बात लिखी, क्या उन्हें पता था कि ऑलरेडी इनकम टैक्स के सेक्शन 30 में कुछ ऐसा लिखा हुआ है? यस। फिर भी क्या उन्होंने इस बात को वहां पे लिखा? यस। तो उनका इंटेंशन क्या है, वो किसको ज्यादा बड़ी पावर देना चाह रहे हैं? Section 50 of the Companies Act. That is clash के केस में बच्चों हम क्या देख लेंगे यहां पर कि जी कौन सा सेक्शन बाद में आया था। तो वही भाई ने कहा कि जी उन्होंने 50 में अगर ये बात लिखी तो सोच के लिखी होगी ना कि जब पहले वो ओवरराइड कर रहा है और अब पार्लियामेंट इससे ओवरराइड करा रही है तो पार्लियामेंट उस वाले पॉइंट को भी ओवरराइड करवाना चाह रही है। तो दिस इज हाउ हम लॉ में इंटरप्रिटेशन करने की कोशिश करते हैं। वेरी गुड कि आप डे वन पे इतनी बढ़िया इंटरप्रिटेशन कर पा रहे हो, वरना जनरली सवाल का जवाब हमें अपने बैच के आखिरी क्लास में मिलता था जब हम इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूज पढ़ते थे, पर आज आपने पहली बार में उसको क्रैक किया, वेरी गुड। तो चलिए भाई, दिस इज हाउ हम लॉ में छोटा छोटा इंटरप्रिटेशन करना सीखेंगे। तो लास्ट टाइम बता दीजिए, पार्लियामेंट कौन से मैटर्स पर कानून बनाएगी, स्टेट कौन से मैटर्स पर कानून बनाएगी, और दोनों कौन से मैटर पर कानून बनाएंगे? यूनियन लिस्ट और स्टेट लिस्ट में क्लैश आया, कौन सी प्रिवेल कर रही थी? यूनियन। यूनियन और कॉन्करेंट में क्लैश आया तो यूनियन, कॉन्करेंट और स्टेट में क्लैश आया तो, और अगर कोई मैटर कहीं पे लिखा ही ना हो तो कौन कानून बनाएगा? हाँ, have you studied law before?
आगे से इतना तो चलो। हाँ जी, तो अगर कोई मैटर तीनों लिस्ट में लिखा ही ना हो तो कौन कानून? सर ऐसा कैसे हो सकता है कोई मैटर लिखा ही ना हो कि जब संविधान बना था शायद देश में वो मैटर ही नहीं था। सर जैसे कि क्रिप्टो करेंसी, ठीक, क्रिप्टो जब आया तो पार्लियामेंट या संविधान बनाने वाले ने क्या सोच लिया होगा उन्नीस सौ सैंतालीस या पचास में कि जी क्रिप्टो की बात भी लिख दो? नहीं, उस समय तक वो चीजें एग्जिस्ट नहीं करती थी, इंटरनेट एग्जिस्ट नहीं करता था। तो बहुत सारे मैटर्स ऐसे हो सकते हैं जो जब संविधान बना था तब एग्जिस्ट ही नहीं करते थे, तो इसलिए उसको कहीं लिखा ही नहीं गया। तो अगर कोई मैटर हम कहीं भी लिखना भूल जाए, आपके दिल की आवाज और बेसिक लॉजिक क्या कहता है, उस पर पावर किसको मिलनी चाहिए? पार्लियामेंट को। जी अगर कोई मैटर कहीं भी ना हो तो वहां पर किसको पावर मिलनी चाहिए? ऑब्वियसली पार्लियामेंट को। और आपके दिल की आवाज ही संविधान बनाने वाले ने भी सुनी और उसने ये बात लिख दी फाइनली कहां पर आपके आर्टिकल 248। और वहां पर क्या बोला गया जी कि जी जितने भी रेजिडरी मैटर्स हैं, that is जो मैटर किसी भी लिस्ट में कवर नहीं है, उन पर कानून बनाने की ऑटोमेटिक पावर किसको मिल जाएगी? Parliament. That is parliament has the exclusive power to make any law with respect to any matter not enumerated in concurrent list या स्टेट लिस्ट। तो अगर कोई मैटर कॉन्करेंट या स्टेट लिस्ट में नहीं है, ऑटोमेटिकली पार्लियामेंट के पास पावर आ जाएगी। और इस सेम बात को फिर से रिपीट किया गया यूनियन लिस्ट की लास्ट एंट्री नंबर में। तो बच्चों जो यूनियन लिस्ट है उसकी लास्ट एंट्री नंबर 97 में क्या लिखा हुआ है? जो भी मैटर लिस्ट टू या लिस्ट थ्री में नहीं है, क्या वो ऑटोमेटिकली यूनियन लिस्ट में है? यस। इसलिए बच्चों यहां से पार्लियामेंट को सारे रेजिडरी मैटर्स पर कानून बनाने की पावर मिलती है और यहीं से बच्चों हमारी पार्लियामेंट को पावर मिली है कंपनीज एक्ट 2013 बनाने की, क्योंकि कंपनीज एक्ट बनाने की कोई भी स्पेसिफिक एंट्री यूनियन लिस्ट में नहीं है, तो हम एंट्री नंबर 97 रेड विद थोड़ा सा एंट्री नंबर 43 इनको कंबाइन करके बोलते हैं कि जी हमारी पार्लियामेंट ने हमारे देश में कंपनीज एक्ट बनाया, इसलिए आपको पूरे इंडिया में एक कंपनीज एक्ट देखने को मिलेगा या हर स्टेट का अलग-अलग, क्योंकि ये बात लिखी कहां पे हुई है? यूनियन लिस्ट में। तो ध्यान रखना, आज अगर केजरीवाल जी या योगी जी अपने स्टेट में अलग कंपनीज एक्ट बना देते, क्या वो होल्ड करेगा? नहीं। अगले दिन हम कोर्ट में जाएंगे, कहेंगे जी एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल है, पावर ही नहीं, कहां से बना दी, हटाओ इनको, तो हम पर सवाल उठाएंगे, तो पावर है वो हमारे पास, ध्यान रखना। तो इसलिए यहीं से कंपनीज एक्ट 2013 बनाने की पावर पार्लियामेंट है। And that is the answer to the question कि इंडिया में सिर्फ एक ही कंपनीज एक्ट क्यों है। जब आप जीएसटी पढ़ोगे आप सीखोगे जीएसटी बहुत सारे हैं, जीएसटी सेंटर का भी है, स्टेट का भी है, ठीक, सेंट्रल जीएसटी भी है, स्टेट जीएसटी भी है, क्योंकि वहां पे पावर्स बाइफरकेटेड है। पर जब हम कंपनीज एक्ट की बात करेंगे, कंपनीज एक्ट हमारे देश में सिर्फ एक ही है, क्योंकि वो बात सिर्फ और सिर्फ आपकी यूनियन लिस्ट में लिखी गई है, तो ये रेजिडरी पावर पार्लियामेंट को मिली। और एक लास्ट छोटा सा डाउट आया था कि सर कॉन्करेंट लिस्ट के जो मैटर्स थे उन पर कानून कौन बनाता है? Parliament as well as state. पर अगर दोनों के बनाए हुए कानूनों में क्लैश आ जाए तो किसका कानून प्रिवेल करना चाहिए? Again parliament. ये बात भी कॉन्स्टिट्यूशन के एक आर्टिकल आता है 254, वहां पर मेंशन है, वो मैंने यहां पर नहीं दिया हुआ पर लिखा हुआ है जी कॉन्करेंट लिस्ट के मैटर्स पर दोनों ने कानून बना दिया तो पार्लियामेंट का कानून वहां पर प्रिवेल कर जाता है। तो ध्यान रखना कि जी रेजिडरी मैटर्स पर कानून बनाने की पावर पार्लियामेंट के पास है, and that is how Companies Act 2013 came into the picture.
तो आइए बच्चों please page number five of the handout पर कि जी कोई भी लॉ पढ़ने से पहले सबसे पहले हमेशा आपको क्या पढ़ना चाहिए? संविधान। क्योंकि अगर मैं सीधा कंपनीज एक्ट पढ़ाने लगता और बाई चांस तुम पूछ लेते सर ये कंपनीज एक्ट पार्लियामेंट ने क्यों बना दिया, क्या पावर है या नहीं है, दूसरा स्टेट क्यों नहीं बना पा रहा, तो उसका आंसर ये है जी संविधान ने कहा हुआ है companies act is a residuary matter, सिर्फ पार्लियामेंट ही कानून बना पाएगी। तो बीट एनी लॉ, चाहे आप इनकम टैक्स पढ़ लो, जीएसटी पढ़ लो, जो मर्जी कानून होगा उसके लिए आपको पहले संविधान पढ़ना पड़ेगा। और जब तुम जीएसटी पढ़ोगे तुम सीखोगे जीएसटी लाने की पावर संविधान में नहीं थी, तो जब जीएसटी आया था पूरा का पूरा संविधान ही अमेंड किया गया था, एक आर्टिकल 246 ए करके यहां पर इंसर्ट किया गया था, तो तब पूरा संविधान अमेंड हुआ था। GST was not an easy thing, उसको लाने में बहुत दिक्कतें हुई थी, पूरा कॉन्स्टिट्यूशन बदलना पड़ा था। तो इसलिए कोई भी लॉ पढ़ने से पहले जो आपका फंडामेंटल लॉ है वो आप पढ़ लेना, that is constitution of India. इसकी सबसे सुप्रीम मोस्ट अथॉरिटी है, इससे बढ़कर कोई नहीं है जी। And all the legislations find their authority in the constitution. अब आपने संविधान से वेट कर लिया कि जी कंपनीज एक्ट हाँ पार्लियामेंट ही बना सकती है, तो अब अगर आपको कंपनी के बारे में जानना है फिर आप आ जाइए उस लॉ पर। और बच्चों जो लॉ होता है ना वो भी होता है दो टाइप का, it can be a parent law और it can be delegated law. और यहां से एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन निकल के आता है, एक और सवाल कि सर एक वर्ड तो आप बोल रहे हो लॉ, एक वर्ड आप बोल रहे हो एक्ट, क्या ये दोनों सेम है, क्या इनमें भी कुछ डिफरेंस है? हर्षिल कह रहे सर 246 ए न्यूज में देखा था, चलो वेरी गुड। हाँ जी, क्या लॉ और एक्ट एक ही बात है या कुछ अंतर है? क्या अंतर है? वो तो बिल बनता है ना, लॉ एक्ट थोड़ी ना बनता है, बिल एक्ट बनता है। लॉ सर बड़ी टर्म है, एक्ट छोटी टर्म है, एक्ट बड़ा टर्म है, लॉ छोटी टर्म है, लॉ बड़ी टर्म है, या दोनों सेम ही टर्म है? हर्षिल भी कह रहे sir law is a wider term. तो जो हमने सीखा कि पार्लियामेंट कानून बनाएगी, पार्लियामेंट क्या बना रही है, लॉ बना रही है या एक्ट बना रही है? कंफ्यूज सा कर दिया। हाँ जी, कोई नहीं, बी सीटेड। चलिए ध्यान रखना, जैसा आप में से कई लोगों ने कहा जो लॉ है बच्चों वो होती है एक वाइडर टर्म। हमारे देश में लॉ बनाने की पावर किसके पास है? पार्लियामेंट। और उस पावर को एक्सरसाइज करते हुए पार्लियामेंट बिल को पास करके क्या बना देती है? एक्ट। किसी भी एक्ट में, जैसे कंपनीज एक्ट 2013 में जितनी भी बातें लिखी हैं वो सारी बातें किसने लिखी हैं? पार्लियामेंट ने, क्योंकि पार्लियामेंट ने वो कानून बनाया है। पर बच्चों कानून के अंदर ना कुछ ऐसी बातें होती हैं जो पार्लियामेंट कहती है ये बड़ी छोटी बात है, ये मैं नहीं बता रही। मैं बेकार में लॉ बनाने की पावर तो मेरे पास है, पर हर पावर अगर मैं एक्सरसाइज करूंगी बड़ी दिक्कत हो जाएगी। इसलिए पार्लियामेंट उस एक्ट के कुछ सेक्शंस में कुछ पावर्स को क्या कर देती है, डेलीगेट। और पार्लियामेंट उस एक्ट में लिख देती है जी ये वाली बात मैं नहीं बता रही, ये वाली बात बताने की पावर मैं कर रही हूं डेलीगेट। और वो पावर पार्लियामेंट जनरली किसको डेलीगेट कर देती है, सेंट्रल गवर्नमेंट को, या उसके सेबी को कर दे, या उसके आरबीआई एक्ट में आरबीआई को कर दे। तो अलग-अलग अथॉरिटीज को वो पावर डेलीगेट की जाती है। और वो पावर का इस्तेमाल करते हुए अगर सेंट्रल गवर्नमेंट कोई रूल बना दे, कोई रेगुलेशन बना दे, कोई नोटिफिकेशन बना दे, कोई सर्कुलर बना दे, तो क्या वो भी लॉ का हिस्सा माना जाएगा? यस। पर क्या वो एक्ट है? नहीं। तो ध्यान रखना, लॉ के अंदर आपका एक तो पेरेंट लॉ आता है जिसको हम क्या कह देते हैं, एक्ट, और एक आपका आता है डेलीगेटेड लॉ। डेलीगेटेड क्यों बोला? क्योंकि उसकी डेलीगेशन एक्ट द्वारा हुई है। एक्ट में पार्लियामेंट ने किसी और को कोई पावर डेलीगेट कर दी जिसके तहत आप रूल्स, रेगुलेशन, नोटिफिकेशन, सर्कुलर ये सब बनाते हो। अब सर रूल्स क्या होते हैं, नोटिफिकेशन, सर्कुलर क्या होते हैं, जब टाइम आएगा ये भी आपको समझाऊंगा, don't worry. पर हाँ, उन्हें हम कह देते हैं डेलीगेटेड लेजिस्लेशन। तो हम क्या पढ़ने वाले हैं बच्चों, कंपनीज एक्ट या कंपनीज लॉ? कंपनीज लॉ। हम जो पढ़ेंगे हम सिर्फ एक्ट नहीं पढ़ेंगे, इसके अंदर कुछ रूल्स भी होंगे, कुछ नोटिफिकेशंस भी होंगी, कुछ सर्कुलर्स भी होंगे जिनको हम रेफर करते हुए पढ़ेंगे। तो हम पूरा लॉ पढ़ रहे हैं जिसमें एक्ट भी आ रहा है और सारे रूल्स भी आ रहे हैं। और बच्चों क्या कभी-कभी लॉ को इंटरप्रेट करने में दिक्कत आती है, हम कोर्ट्स के पास जाते हैं और क्या कुछ अच्छे-अच्छे केस लॉज भी हमें पढ़ने पड़ सकते हैं? यस। तो इसलिए लॉ पढ़ने का एक और सोर्स होता है बच्चों, केस लॉज, कि उस लॉ के तहत कोई लैंडमार्क जजमेंट्स अगर आए होंगे, जैसे कि सलमान वर्सेस सलमान, पढ़ा होगा, पढ़ा था सलमान वर्सेस सलमान? सलमान था कुछ और था? अच्छा मेरे को पढ़े हुए टाइम हो गया थोड़ा सा इसलिए। अच्छा सैलोमन था, okay. Lee versus Lee farming, Ri Kandoli tea estate limited, Mrs Bachcha F Guzdar, थे कुछ केसेस। चलो कुछ कुछ केस लॉज आपने फाउंडेशन में पढ़े होंगे, कुछ कुछ इंटर में हम सीखेंगे, ये भी पढ़े होंगे तुमने, royal British bank versus Turquand, ठीक पढ़ा था ये? चलो एशबरी हुई, railway carriage versus iron company limited versus Ritchie, पढ़ा था? थे, थे कुछ, चलो कुछ कुछ थे, कुछ कुछ थे। चलो तो कुछ कुछ केस लॉज यहां भी आएंगे, फाउंडेशन वाले भी आएंगे, एक दो नए भी आएंगे। तो कई बार हम केस लॉज की भी हेल्प से लॉ को फ्रेम करने में हेल्प करते हैं। तो these are all the sources of law. And इसी तरीके से बच्चों हमारे देश में कंपनीज एक्ट 2013 बन करके आया। तो आज का लास्ट पॉइंट फाइनली कि जर्नी ऑफ कंपनीज एक्ट क्या रही। तो बच्चों कंपनीज एक्ट 2013 से पहले हमारे देश में कौन सा कंपनीज एक्ट था? 1956। तो इससे पहले जी 1956 का एक कानून था, उसको हटा करके ये नया कानून आया 2013 वाला, that is हमने 1956 वाले को किया रिपील। और अगर मैं आपसे पूछूं ये कंपनीज एक्ट हमारे देश में किसने बनाया, तो क्या जवाब देंगे आप? किसने बनाया है? पार्लियामेंट ने, गवर्नमेंट ने, किसी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ने, किसने बनाया? क्या पार्लियामेंट के पास पावर है बनाने की? कहां से आई है पावर, कहां लिखी है? यूनियन लिस्ट में लिखी है? कोई स्पेसिफिक एंट्री तो है नहीं।
तो जी रेजिडरी एंट्री में ये बात लिखी हुई है, ठीक। तो रेजिडरी एंट्री की पावर का इस्तेमाल करते हुए पार्लियामेंट ने बना दिया कंपनीज एक्ट 2013। पर बच्चों जब पार्लियामेंट ने ये एक्ट पास करने की सोची होगी कि जी चलो 1956 वाला हटाकर 13 वाला ले आते हैं, तो वो सीधा एक्ट को लाकर उसे पास करा देते होंगे या पहले बिल बनाएंगे, सारी डिस्कशंस होंगी, फिर वो बिल पास होंगे। यस, और वो बिल कौन लिखता होगा बच्चों? नेता लोग लिखते होंगे। नहीं, उसी के लिए उन्होंने आईएएस को हायर कर रखा है, स्टाफ है सारा, कई बार वो दूसरी कंसल्टेंसी फर्म्स की भी हेल्प लेते हैं और उनके द्वारा वो बिल को ड्राफ्ट करवाते हैं। तो आपके मन में सवाल आता है यार नेता बैठ के सब लिखता है? नहीं, वो तो सर जी अपना काम करते हैं पास करने का, और नेता को क्या चाहिए? मंत्रालय, कि जी मुझे बस किसी तरीके से मिनिस्ट्री मिल जाए। सर नेता मिनिस्ट्री के पीछे इतना क्यों लगता है? ये अच्छा पैसा जो आएगा वो किसके पास जाएगा? मिनिस्ट्रीज के पास जाएगा खर्चे के लिए, ठीक। इसलिए नेता चाहिए जी मेरे को मंत्रालय मिल जाए बस किसी तरह, ताकि पैसा आएगा तो बीच में शायद छोटा मोटा कट हमारा बन सकेगा। एनीवेज, तो जी लाइकवाइज जब कंपनीज एक्ट 2013 उन्हें बनाना था तो सबसे पहले बच्चों कंपनीज एक्ट आया होगा या कंपनीज बिल बना था? बिल। तो कंपनीज एक्ट की एक जर्नी आपको दी गई है बच्चों। यहां पर सबसे पहले कंपनीज बिल 2008 किया गया था इंट्रोड्यूस। और बच्चों ये 2008 वाला बिल किसने इंट्रोड्यूस किया होगा उस समय? बीजेपी ने, कांग्रेस ने? कांग्रेस ने। कांग्रेस गवर्नमेंट ही ध्यान रखना, उन्होंने एक बिल बनाया कंपनीज बिल 2008। उसके बाद क्या हुआ बच्चों, ये 2008 वाला बिल स्क्रैप हो गया। इसके बाद एक नया बिल आया कंपनीज बिल 2009, और इसे लोकसभा में पहली बार पेश किया गया और लोकसभा से कहा गया जी देखिए ये इतना बढ़िया जबरदस्त बिल हमने बनाया जिससे पूरा कंपनी लॉ रिवैम्प हो जाएगा। पर लोकसभा ने क्या कहा, रुक जाओ जी, हम इस बिल को कर रहे हैं रेफर किसको? SCF. What is SCF? Standing committee for finance. ये लिखना चाहो लिख लो, वैसे ये आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है, आज की क्लास में हमने जो भी पढ़ा है आपके पेपर में एक भी सवाल नहीं आएगा। स्टैंडिंग कमेटी फॉर फाइनेंस। तो बच्चों हमारे पार्लियामेंट में ना कुछ स्पेसिफिक कमेटीज होते हैं जहां पर एक्सपर्ट्स हायर होते हैं, और जब लोकसभा या राज्यसभा में कोई बिल पेश होता है और उन्हें वो बिल पसंद नहीं आता तो वो कई बार कमेटीज को रेफर करते हैं और बिल को रिवैम्प करने के लिए बोलते हैं। तो जी कई बार ये काम जेन्युइनली होता है कि बिल में एक्चुअली कुछ कमियां थी, और कई बार मजे लेने के लिए होता है। फॉर एग्जाम्पल बीजेपी क्या चाह रही है, इस बिल को ना लेट करे जाओ, क्योंकि जब कल को हमारी सरकार बन जाएगी ना हम इस बिल को पास कराएंगे और पूरा क्रेडिट ले लेंगे। जैसे जीएसटी ओरिजिनली आइडिया था किसका? कांग्रेस का, पी चिदम्बरम का, पर वो पास किसने करवाया? बीजेपी ने। तो आज के 50 साल के बाद कोई पूछे जी बीजेपी सॉरी जीएसटी हमारे देश में किस सरकार ने लागू कराया, आंसर क्या आएगा? बीजेपी। तो इसलिए सरकारें कई बार ऑपोजिशन कई बार उसको डीले करवाती है ताकि उनके टाइमलाइन में टेन्योर में वो पास हो and they can take the credit of that. तो लाइकवाइज कंपनीज बिल 2009 आया पर उसे कमेटी के पास रेफर किया। अच्छा जी, उसके बाद स्टैंडिंग कमेटी फॉर फाइनेंस ने अपनी रिपोर्ट लोकसभा के आगे सबमिट करी और बच्चों एक नया बिल कंपनीज बिल 2011 फिर लोकसभा के आगे पेश हुआ। पर फिर क्या हुआ बच्चों, फिर से मजे लिए गए।
इस बिल को वापसी जनवरी 2012 में किसको रेफर कर दिया गया? स्टैंडिंग कमेटी फॉर फाइनेंस कि जी आप दोबारा से इसमें चेंजेस करो, मजा नहीं आ रहा। जी कमेटी ने फिर से अपनी रिपोर्ट सबमिट करी लोकसभा के पास। एंड फाइनली बच्चों जो अमेंडमेंट्स उस बिल में थी कैबिनेट ने, that is council of ministers ने करी अप्रूव। एंड फाइनली लोकसभा में ये वाला बिल पास हो गया 18 दिसंबर 2012 को। तो जो कंपनीज बिल 2012 था फाइनली लोकसभा ने पास कर दिया और यहीं पर ये एक्ट बन गया। अभी कुछ चाहिए? एक्ट बन गया, अभी भी कुछ चाहिए? राज्यसभा का अप्रूवल और कुछ प्रेसिडेंट के साइन। तो जी फाइनली फिर राज्यसभा ने इस पर अप्रूवल दिया 8 अगस्त 2013 को और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने इस पर साइन किए 29 अगस्त 2013 को। और इस दिन बच्चों ये क्या बन गया? कंपनीज एक्ट 2013। तो ध्यान रखना 29 अगस्त 2013 वो दिन था जब प्रेसिडेंट द्वारा साइन किए गए। एंड फाइनली बच्चों इसका सेक्शन 1 नोटिफाई किया गया 30 अगस्त 2013। अब आपने अगर फाउंडेशन में थोड़ा बहुत पढ़ा हो तो प्लीज मुझे ये बताना कंपनीज एक्ट का लास्ट सेक्शन नंबर कौन सा था? 470। तो बच्चों जिस दिन प्रेसिडेंट ने साइन किए थे कंपनीज एक्ट के सारे सेक्शन उसी दिन फोर्स में आ गए थे या नया कंपनीज एक्ट धीरे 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 फोर्स में आया? धीरे धीरे फोर्स में आया था। सबको पता है बात? चलो नहीं भी पता तो ध्यान रखना, जो कंपनीज एक्ट था उसके सारे सेक्शन एक साथ नहीं लाए गए थे, स्लोली एंड स्टेडली फोर्स में लाए गए। उसका लॉजिक क्या रहा होगा? गुड। तो जी जो कंपनीज हैं उन्हें लॉ समझने में दिक्कत ना आए, थोड़ा सा टाइम मिल पाए, इसलिए हम धीरे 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 करके लॉ लेकर आए, क्योंकि कंपनीज एक बहुत बड़ा लेजिस्लेशन था। पिछले कानून में लगभग साढ़े छह सौ सेक्शन थे, उन्हें चेंज करते हुए नया कानून बना, तो लोगों को समझने के लिए समय चाहिए, तो ग्रेजुअली वो नोटिफाई हुआ। तो लाइकवाइज जैसे आपका सेक्शन नंबर 1 30 अगस्त को नोटिफाई हुआ, फिर कुछ सेक्शन इस दिन नोटिफाई हुए, फिर कुछ सेक्शन इस दिन नोटिफाई हुए, एंड सो ऑन, धीरे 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 करके कंपनीज एक्ट 2013 आपका फोर्स में आ गया था। तो सर क्या आज के दिन में कंपनीज एक्ट 2013 पूरा का पूरा फोर्स में आ चुका है या अभी भी कुछ सेक्शन नोटिफाई होने बाकी हैं? आ गया सारा का सारा? इसका मतलब पुराने वाला पूरी तरीके से खत्म हो चुका है, रिपील हो चुका है, या अभी भी थोड़े कुछ प्रोविजन पुराने वाले के पेंडिंग है? चलिए ध्यान रखना भाई, पुराना लॉ अब पूरी तरीके से रिपील हो चुका है और नया कंपनीज एक्ट आपका पूरी तरीके से नोटिफाई हो गया था और ये होने में लगभग 30 जनवरी 2019, लगभग आपका 6 साल का समय लग गया था नए कंपनीज एक्ट को पूरी तरीके से नोटिफाई होने में। तो इस दिन फाइनली आपका कंपनीज एक्ट का लास्ट सेक्शन नोटिफाई हुआ था और पुराने वाला रिपील हुआ था, तो इट टुक टाइम। तो फाइनली जाकर 2019 में I would say आपका पुराने वाला कंपनीज एक्ट हटा था और नया वाला कंपनीज एक्ट फोर्स में आया था। पर बच्चों बिल एक्ट किस दिन बनता है? बिल एक्ट किस दिन बनता है? जिस दिन प्रेसिडेंट करते हैं। कंपनीज एक्ट 2013 पर प्रेसिडेंट ने साइन किस दिन किए? जिस दिन प्रेसिडेंट ने साइन किए होंगे, क्या कंपनीज एक्ट 100% कंप्लीट रेडी था या नहीं था?
लॉ रेडी था या नहीं था? लॉ तो रेडी था, जिस दिन साइन किया उस दिन सारे 470 सेक्शन उसमें थे, बस सेक्शन नोटिफाई धीरे धीरे हुए, ये ध्यान रखना, ठीक। तो सवाल ही उठता है जी, जब वो बिल से एक्ट 29 अगस्त को ही बन गया तो कायदे से क्या फोर्स में भी 29 अगस्त को ही आ जाना चाहिए था? दैट इज, अगर मैं आपसे ये पूछूँ, एक तो होती है कानून बनने की डेट और एक होती है कानून की एनफोर्समेंट की डेट। तो बनने की डेट तो आप वो कह रहे हो जिस दिन प्रेसिडेंट ने साइन किया, तो क्या एनफोर्समेंट की डेट वो नहीं होगी? दैट इज, हमारे देश में कंपनीज एक्ट है पर उसकी बातें हम पर लागू नहीं है, ऐसा कैसे हो गया? ऑफिशियल गैजेट में प्रेसिडेंट के साइन पर नोटिफाई हो जाता है, उस दिन हो गया था, ऐसा कैसे? क्योंकि जी कॉन्स्टिट्यूशन के ना स्टार्टिंग में लिखा हुआ है कि ये लागू इस दिन होगा। हाँ जी, कहाँ पे आता है सवाल? समझ में आया? अच्छा सबको क्वेश्चन क्या पूछना चाह रहा हूँ कि जब प्रेसिडेंट ने 29 अगस्त को साइन करके इसको एक्ट बना दिया तो कायदे से उसी दिन हमारे देश में सारे 470 सेक्शन अप्लाई हो जाने चाहिए थे। फिर ये धीरे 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 फोर्स में क्या? हाँ जी वैसे ही बोलो, माइक का वेट मत करना। फाइनेंशियल ईयर के बीच में थे इस वजह से वो तो सेक्शन धीरे धीरे जो नोटिफाई हुए, क्या हर फाइनेंशियल ईयर की स्टार्टिंग में हुए? नहीं, रैंडमली किसी भी दिन हो गए थे, हो गया था, पूरा एक्ट साइन हो गया था, पूरा एक्ट नोटिफाई होता है एक साथ। गवर्नमेंट तो सिर्फ कानून चलाती है, कानून बनाने में तो उसका कोई रोल ही नहीं है। प्रेसिडेंट ने साइन कर दिया, पार्लियामेंट ने बना दिया, तो एमसी बीच में कैसे आ जाएगी? वो तो लॉ चलाएगी, कानून पार्लियामेंट ने बना के दे दिया, अब उस कानून के हिसाब से आप कंपनी इनकॉर्पोरेट कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, कंप्लायंसेस कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, पेनल्टी लगाना, ये सारा काम कौन करेगी? Central government, ministry of corporate affairs, ठीक है, ये सारा काम वो करेंगे, पर कानून लागू कब से हो रहा है ये सीजी कैसे बता देगा सेंट्रल गवर्नमेंट? चलिए जी, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। चलिए नेक्स्ट क्लास हमारी परसों होगी, आप इस सवाल का जवाब हो सके तो ढूंढ के लाना, कुछ एक बच्चे आंसर कर रहे हैं, well and good, but next class में इसका आंसर बिल्कुल मिलेगा आपको। और नेक्स्ट क्लास ध्यान रखना बच्चों, अब हमारी नेक्स्ट क्लास है सीधा परसों, ठीक, day after tomorrow will be meeting. और नेक्स्ट क्लास में हम इसी सवाल का जवाब से स्टार्ट करेंगे कि जी क्यों कंपनीज एक्ट धीरे धीरे फोर्स में आया, उसका लीगल बैकिंग कहाँ से निकल कर आती है। एक सेकंड बस प्लीज। लाइव स्टूडेंट्स अगर आपके कोई डाउट है तो पूछ लीजिए। Swati, your logic is correct, yes Nidhi you are right. बाकी नेक्स्ट क्लास में हम इसका आंसर बिल्कुल डिस्कस करेंगे।
अगर लाइव स्टूडेंट्स किसी का कोई डाउट है पूछ लीजिए। बाकी आज की क्लास में जो पढ़ा है मैं बार बार कह रहा हूं, कुछ भी आपके पेपर में नहीं आएगा। आज की क्लास बहुत बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स की क्लास थी। नेक्स्ट क्लास से हम पढ़ाई स्टार्ट करेंगे और प्लीज नेक्स्ट क्लास में अपनी बुक जरूर कैरी करना, नेक्स्ट क्लास में बुक की जरूरत पड़ेगी। चैप्टर वन आई शेयर, तो जिसके पास बुक नहीं होगी वो फॉर द टाइमिंग उसकी पीडीएफ से काम चला सकता है। मानिक वो तो लॉजिक हो गया कि जी नया लॉ हम धीरे धीरे समझ पाए, लॉजिक तो समझ में आ गया हमें, पर लीगल बैकिंग क्या है इसकी कि लॉ में ये बात कैसे निकल कर आ रही है। Yes Sawan, your logic is correct. एक समझो मिथुन, डब्ल्यू एफ का मतलब होता है विद इफेक्ट फ्रॉम नालायक, with effect from this date, with effect from that date. Irsha, next class में ही आपको बेटर आंसर मिलेगा, क्योंकि कायदे से प्रेसिडेंट ने साइन किया तब फोर्स में आ जाना चाहिए था, फिर क्यों नहीं आया सीखेंगे। चलेगा, इस कोई डाउट मेरी स्क्रीन पर नहीं है लाइव स्टूडेंट्स, फिर भी कोई डाउट अगर आपका रह जाएगा तो आप नेक्स्ट क्लास में पूछ लेना। Take care, bye bye.